आज हम लोग foreign exchange risk management का revision करेंगे CA final case student and CMA final case student के लिए relevant है कुछ साल पहले जब हमने foreign exchange का revision video डाला था तो approximately आपका 5 hour something minute यानि कि हम कह सकते approximately 6 hour गया था जिसमें हम लोगोंने 4 hour लगा के हमने concept revision किया था and 2 hours लगा के जितने भी questions है उसके जो unique points होगर है उसके भी हमने discussion किया था और आप लोगोंने बहुत पसंद किया था और थोड़ा पुराना हो जाने की वैसे अब मुझे लगा कि नहीं time आगे जब मुझे update कर देना चाहिए वैसे SFM में ज्यादा कोई changes आता नहीं है तो वो video आज के लिए relevant था लेकिन उसमें कुछ changes आया है जिससे कुछ एक new concept और एक new concept और कुछ new questions और एक late cancellation की जो concept है उसमें कुछ modification हुई है तो हम कुछिस करते हैं कि उन सारे चीजों को cover करें और time हम लोग ज़्यादा ना लगाया यारनी कि जो पुराना revision वीडियो था उससे कम time में हम revision करें यह मेरा objective है अब देखते हैं वो objective अचीव हो पाते है या नहीं हो पाते है पढ़ने क स्टाइल अभी भी सेम रहेगा हम concept का revision करेंगे हम अपने summary PDF से और PDF आपको description box में मिल जाएगा question की जो solutions होगा वो handwritten solution का भी आपको PDF आपको description box में मिल जाएगे और जिस question में discussion करेंगे उसका भी मिल जाएगा यानि कि पढ़ने का style सेम रहेगा जिस तरीके से हमने पहले किया तो first first part में हम लोग concept का revision करते हैं आईए शुरू करते हम लोग यह देखिए यह PDF जो notes है यह आपको मिल जाएंगे आपको description box में check कर लीजेगा अगर desktop यूज कर रहे हो या आप mobile यूज कर रहे हो यह जितने भी है इसमें hyperlink लगे हुए हर एक topic पे अगर आपको quick revision करना इस प topic के आपको jump हो जाएगा तो यह तरीके से आप इसको use कर सकते हो PDF को सबसे पहला topic है हमारा regulator of foreign currency दो regulator इंडिया में RVI, FEDAI जो छोटे-छोटे transactions होगा रहे है सारे FEDAI regulate करते हैं और जो हमने बोला था भी कुछ की late cancellation में कुछ amendment भी आई है जो की amendment तो पुराना हो गया लेकिन revision point of इससे अभी देखा जाए तो वो हमने revision video में नहीं cover किया हुआ था क्योंकि उससे पहले revision video डला हुआ था तो उसकी जो amendment भी किया है ना वो FEDAI ने किया हुआ है तो आप देखते हो कि FEDAI का जो rule है उसमें change होआ है जो आपको पढ़ना है ठीक है देख लेंगे मांकि इसमें ज ज़्यादा कुछ करने के इसमें ज़रत नहीं है और एक जो फ्रेक्शनल यूनिट है वह आपको याद होनी चाहिए दो-तिन currency का जैसे जो स्विजालेंड की यूके की currency का जो फ्रेक्शनल यूनिट है वो penny है और जो यूरोप की यूरो है एंड क्या कहते है डॉलर है यूर इसमेरी डिजाइन किया था उस टाइम का रेट है उसको अपडेट नहीं कर पाया थे रेट ओगराच चेंज नहीं कर पाया तो रेट से कोई फर्क नहीं पड़ता है क्योंकि वैसे भी हम यह मोटा मोटा आइडिया लेते यह है stronger से weaker currency का लिस्ट है अगर एक बार अगर recap करो आप लोग तो याद होगा आपको वर्ल्ड के सबसे strongest currency जो है कुएत का दिनार है उसके बाद UK का pound है जिसका ISO code है GBP ISO code जो होता है वो यूनिक code होता है थ्री डेटर का लेड़ अबरिवेशन होता है officially जितने भी exchange rate code होता है ISO code से होते है याद रखिएगा officially जितने भी exchange rate code होता के देता है क्योंकि आपको पता है दो currency का symbol भी जो है वो सेम हो सकता है एक बार फटा-फट कर ले UK का pound उसके बाद Europe का euro okay उसमें भी euro zone के 17 country उगर यूज करते हैं तो जैसे जर्मन में देखना question आपको जो मिलेंगे उसमें जर्मन के लिए 2-2 currency मिल जाएगा कभी deuce mark लिखके देदेगा कभी आपको euro लिखके देदेगा फ्रांस के लिए 2 question के अंदर 2 currency मिल जाएगा कभी question के अंदर फ्रांस वाले question आएगा कभी French frank मिल जाएगा कभी आपको euro मिल जाएगा तो ये चीज है क्योंकि यूरोप की जो ये European union है संगठन है उसमें जो कुछ country जो रहा है तो 17 countries जो है वो तो euro को as a national currency वो यूज करता है लेकिन उसका अपना local currency भी है तो इसलिए questions में जो होते हैं दो-दो currency आपको मिल सकता है एक ही country के लिए तो वो आपको पता होना चाहिए तो क्या कहते हैं pound का UK का हो गया pound उसके बाद आपका आजाता है यूरोप का euro फिर उसके बा CHоСार के वहां करेंसि के काGR कैनल करेंसि स्ट्रॉंगर कोती 맛 करेंसि की वहां जैसकर और करेंसि के लिए तो exchange rate, exchange rate कैसे decide होता है purchasing power से purchasing power parity क्या कहता है कि अगर कोई एक product है, उस product को अगर इंडिया में कोई 490 में खरीद पाता है और US में अगर $7 में खरीदा है, तो equivalent term में ये दोनों equal होगा ये purchasing power कहता है, यानि कि purchasing power कहता है इसको purchase करने का capability जो होते है, दो country में दो currency का जो होता है वो आपका same होता है, तो इस तरीके से आपका exchange rate डिराइब होते है लेकिन इसमें purchasing power theory ने क्या करा है, उसने जो transportation cost होगा जैसे made in US वाले समान अगर इंडिया में ले क्या होगा, तो transportation cost होगा वो आपका involve हो जाएंगी, transportation cost को हटाना है और जो taxes differences होते है, क्योंकि आप देखते हो, जो country के लिए कोई समान बनाया जाता है और जो export के लिए समान बनाया जाता है, उसमें tax का treatment हो बदल जाता है तो कहते हैं वो taxation का difference हटा दीजे, transportation cost हटा दीजे, तो दो country में एक ही goods का समान सेम रहेगा यह purchasing power कहता है और इसी तरीके से exchange rate जो होता है हमारा decide होता है जो purchasing power depends upon the various factors, purchasing power क्योंकि कुछ लोगों के दिमाग में यह आता है इंडिया के लोग 490 क्यों pay कर पाता है, dollar 7 क्यों pay कर पाता है तो वो depend करता है कि कौन सी country में currency कितना circulate हो रहा है जिस country में ज़्यादा currency circulate होगा, वो currency weak होता है उसकी purchase करने की power यानि कि weak हो जाता है, तो quantity उसको ज़्यादा देना पड़ता है जिस country में currency ज़्यादा circulate होता है, वो currency आपका stronger currency होता है appreciation, depression की बात करोगे तो आपको पता होगा, जब dollar appreciate होता है तो dollar की price बढ़ता है, जब dollar depreciate करता है, तो dollar का price घड़ता है यानि कि जो currency appreciate, depreciate करते है, उसके price में impact आता है same currency में कोई impact नहीं आता है, तो यही हमने बोलने की कोसिस कहा है कि देखे, यह dollar जो है, अगर 70 से 72.5 पे जाता है, तो dollar हमारा appreciate हो रहा है same time पे एक currency जब appreciate होता है, दूसरे currency depreciate होता है, लेकिन यहाँ पे आप यह कह सकते हो कि यहाँ पे rupee currency जो है, depreciate हो रहा है, क्योंकि rupee की quantity बढ़ रहा है लेकिन मैं आप से यह पूछूँगा कि rupee कितना depreciate हो रहा है, तो आप इस बात को नहीं बता पाऊगों क्योंकि rupee कितना depreciate हो रहा है, तो rupee का जो depreciation, depreciation होगा, उसके price पे आएगा क्योंकि कभी भी dollar dollar में सस्ता ने होता है, सबजी सबजी में सस्ता ने होता है सबजी सस्ता होता है something रुपी में dollar something सस्ता होता है something रुपी में इसल quality इस बात को ध्यान दखना कि जो currency premium discount पर जाते है उसके जो price होते है वो बड़ता घड़ता है इसलिए जब रूपी महंगा सस्ता बोलना होगा अगर आपको तो रूपी का पहले प्राइस निकालना पड़ेगा रूपी का प्राइस कैसे निकालोगा रूपी वन इक्वल टू डॉलर संथिंग करके तब सोचना पड़ेगा ऐसे डेप्रेसेशन की बात किया जाए तो अग जब सस्ता होगा रूपी तो अमाउंट कम होगा आपका उसके प्राइस यानि की इनकरेंसी का रिजन बियाइंड डेप्रेसेशन बहुत सारे होते एक रिजन है आपका इंटरेसेट का दूसरा रिजन है आपका इंफलेशन का तीसरा है निउस अफ दी इकनमी का अगर इनफलेशन जो बड़ा होता है वो कलके डेट पर डेप्रेसेट करता है इनफलेशन अगर छोटा होता है तो उस करेंसी जो होते हो एप्रेसेट करता है क्यों करता है अगें पर्चेजिंग पावर पैरिटी थेरियम पढ़ेंगे वहां तक वेट करिए अगर जो कंट्री के news होते हैं उसके basis पे भी currency depreciate, depreciate होता है जैसे होता कि अगर country के लिए अच्छे news है तो बाहर के investor इंडिया में पैसे लगाने आते हैं तो जो ले के आते हैं वो dollar ले के आते हैं और फिर dollar को बेच के यहाँ पे invest करते हैं निकि share खरीदे हैं तो अब आप सोचिए जब वो dollar बेचेगा तो dollar का supply बढ़ेगा और dollar का अगर supply बढ़ेगा तो dollar जो होगा वो depreciate करेगा और यहाँ पे share खरीदे जाएंगे तो stock market जो होगा बढ़ेगा तो इसलिए मैं बारवर कहता हूँ stock market के साथ जो होता है dollar का जो होता है वो inverse relation चलता है और यहाँ से आप इसी जो को देख सकते हो अगर हम risk analysis करें तो देखें risk में हमने एक चीज आपको ध्यान दखना है कि हम risk management पर रहे हैं foreign exchange का risk को हम manage कर रहे हैं तो आप सोच यह risk हमारा कैसे manage होगा तो risk manage करने के लिए पहले risk तो पता हो कि क्या होगा जैसे किसी को बूला जाता है कि सर यह बहुत ज़्यादा risk है यह बहुत ज़्यादा risk है तो risk बोलते ही आपके दिमाग में एक चीज आता है क्या दिमाग में आता होगा कि possibility to make loss हम कितना loss कर सकते है उसकी क्या possibility है वो हमारे को क्या बताता है risk तो आप मुझे बताए यहाँ पे foreign currency के साथ risk कब अराईज होगा जब आपके transaction के बीच में foreign currency का involvement होगा यानि कि एक सबसे पहली बात risk तब अराईज होगे जब foreign currency के transaction में आपको foreign currency involved होगा अब transaction कौन कोन सी हो सकता है import, export का हो सकता है बाहर से loan लेना deposit लेना हो सकता है या कोई equipment purchase करना हो सकता है तो transaction कैसा भी हो सकता है हर तरीके के transaction हमारे question में मिलेगे जब कोई दो party दो country के बीच के party के बीच में कोई transaction किया जाता है तो वहाँ पे invoice की बात आती है कि हम invoice किस currency में बनाएंगे क्योंकि payment receipt आपका invoice currency में होता है याद रखिएगा तो मैंने आपको क्या बताया कि देखिए हमने यहाँ पे तीन situation को deal किया है कि जैसे मान लिजिए option one है option one के अंदर दो के बीच में transaction होता है Mr. India और Mr. USA के बीच में जब transaction होगा तो यह invoice किस currency में बनाएंगे ध्यान से देखिए मैंने बोला कि invoice dollar में है ती एक चीज याद रखिएगा कोई भी country की government जो होते हैं वो आपको foreign currency hold करने के लिलाव नहीं करता है Mr. USA के जैब में dollar है और dollar pay करना है अपने pocket से pay करेगा उसको खरीदना बेचना नहीं है तो loss किस बात का risk किस बात का मैंने क्या बोला है risk तब आएगा जब आपको foreign currency खरीदना बेचना पड़ेगा तो जब आपको payment करना है dollar और dollar ही आपके pocket में तो को risk आया क्या नहीं आया तो एक बस आपको एक बात आपको पूरे इस concept में ध्यान रखनी है कि जब तक foreign currency का involvement ना हो जाए payment receipt में यानि कि खरीदने बेचने के लिए तब तक risk नहीं generate होता है जैसे कि Mr. India को risk तब आएगा जब foreign currency खरीदना बेचना पड़ेगा तो देखो invoice currency अगर dollar होगा तो Mr. India को क्या होगा risk आएगा और इसको risk किस बात का होगा कि जब वो dollar receive करेगा तो उसको dollar बेचना पड़ेगा क्योंकि government allow नहीं करता है dollar hold करने देने के लिए तो जब ये dollar बेचने जाएगा तो इनको इस बात का risk के कहीं ऐसा नहोजा है कि dollar सस्ता होजाहे क्योंकि dollar जब सस्ता होगा तापको पता है कि rupee की quantity कम हो जाएगा और rupee जो है ये receive कर है तो कम quantity receive कर रहा है इस बात का इनको क्या होगा risk होगा तो बस एक चीज़ conclude कीजिए risk कभ आया जब involvement हुई डॉलर की तो रिस्क किसके पास आया इंडिया के पास अगला यही situation अगर आप जब देखते हो situation 2 से option 2 तो हमने सब कुछ same रखा है बस आपको क्या कर दिया है invoice बना दिया मैंने रूपी currency मैं सोचिएगा जब Mr. India के pocket में रूपी आएगा तो उसको conversion नहीं करा है मतल तो वो question आपको किसके point of view से solve करना है Mr. USA क point of view से solve करना है तो सबसे पहला काम क्या करना है आपको invoice currency डूणना है और तब decide करना है कि रिस्क के पास होगा इस तरीके से आप decide कर सकते हो जैसे option 3 के हम बात करें तो option 3 में हमने क्या बोला कि देखो हमेशा क्या चाहता होगा Mr. India च चाहता होगा dollar में invoice बने क्योंकि same currency में अपने home currency में invoice बन जाएगा तो खरीदना बेचना नहीं पड़ेगा तो risk उसका नहीं आएगा तो कितना safe रहेगा कितना नींद की क्या कहते है आराम की चैन आराम की नींद लेंगे वो क्योंकि risk ही नहीं तो अब देखिए Mr. India चाहता हो जाए तो third currency से भी कभी कभी आपको invoice बनाये जाएंगे तो जैसे हमने case में बोला कि third currency euro में invoice बन गया तो यहाँ पे payment receipt जब euro होगी न तो इनके लिए भी foreign currency है इनके लिए foreign currency है यानि कि Mr. India के लिए भी foreign currency Mr. USA के लिए foreign currency इसका मतलब दोनों को risk hedge करना पड़ दोनों के लिए risk आ गया यानि कि दोनों को loss हो सकता है तो यही चीज मैंने यहाँ पे conclude किया है कि जब भी कभी आप अगर देखना चाहोगे तो सबसे पहला काम क्या करना है आपको invoice currency को ढूंडना है ठीक है invoice currency जो होगा वो हमेशा foreign currency होगा यही मैंने conclude किया है और तब देखना कि किस party के लि पढ़ते हैं exchange rate quotation की बात करते हैं exchange rate की जो quotation होती है market में वो दो तरह का होता है एक one way quote होता है एक two way quote होता है one way quote का मतलब क्या हो गया कि खरीदने का और बेचने का rate भी same होना चाहिए याद रखिएगा one way quote सिर्फ theoretical quote हो सकता है जैसे आज जाओगे आप अगर किसी भी financial website पे च बेचने का rate भी है लेकिन यही same चीज़ अगर किसी bank में जाओगे तो bank के देखो हम तो business कर रहे हैं अगर हम dollar खरीदेंगे भी उसी rate पे और बेचेंगे भी उसी rate पे तो हम कमाएंगे क्या है इसलिए businessman क्या करते है खरीदने का rate और बेचने का rate क्या करते है और लोग बदल देता है एक चीज़ हमेसा याद रखेगा rate कौन कोट करता है businessman जो business करता है अभी यहां पर currency conversion करने वाले काम कौन करता है bank करता है इसका मतलब क्या हो गया bank खरीदेगा और bank बेचेगा bank हमेसा चोटे rate पे खरीदेगा bank हमेसा बड़े rate पे बेचेगा market की common parlance है कि bid rate पहले लि बेचने का rate लेकिन यह खरीदना बेचना businessman का होगा और दोनों के बीच के जो difference उसको spread बोला जाता है अगर dollar bank खरीदता है 80 पे dollar bank बेचता है 81 पे जोनों के difference है इसको हम बोलते है spread और कभी-कभी spread का percentage निकाला जाता है तो अगर यह percentage अगर आपको निकालना हुआ तो उसके ल दोनों अगर same rate हो जाए तो one rate one way quote है और यह सिर्फ एक theoretical quote है जो आपको कौन quote करके देता है RBI उसके अलावा कोई नहीं देगा आपको किसी भी bank में जाओगे आपको two way quote मिलेगा two way quote में क्या होगा खरीदने का rate अलग और बेचने का rate आपका अलग मैंने बता दिया आपको प same time पर जब एक party खरीद रहा होता है जैसे आपने बोला कि यह bid rate है अगरी करता हूं यह bid rate है लेकिन आपको पता है same time पर जब एक party खरीद रहा होता है दूसरा party बेच रहा होता है जैसे यहाँ पर दो party एक bank है और Mr. India है आपको पता है जब bank इसको खरीद रहा है इसका मतलब Mr. India क्या कर रहा है बेच रहा है तो क्या मैं बोल सेथा हूँ यह bid rate पे customer जो होता है बेचता है customer जो होता है इसी rate पे इसी rate पे उस currency को बेचता है किस currency को मैं इसको बोलूँगा base currency इसको बोलूँगा price currency आने वाले टाइम पर याद रखिए base currency जिसका price है और यह price currency जिस currency में price है जैसे कि one apple is equal to rupee something तो apple आ गया हमारे लिए जिससी का price quote किया जा रहे है और उसका price किसमे है रूपी में तो वही पर डॉलर को खरीदा जाएगा dollar को खरीदा जाएगा dollar को बेचा जाएगा okay जैसे अगर यहाँ पर लिखा गया rupee one यानि कि यहाँ पर base currencies रूपी और price currencies dollar हम केते base currency खरीदा जाएगा इतने में base currency बेचा जाएगा इतने में लेकिन वो कौन खरीदेगा कौन बेचेगा bank customer क्या करता है bid rate पे बेचता है और ask rate प customer का loss होता है यहाँ पर देखे अगर rupee को code किया गया है rupee को जब base currency दिया जाएगा तो price है dollar यह खास करके कहा होता है US में होता है US में जाओगे तो इस तरीके का rate मिलेगा इंडिया में जाओगे इस तरीके का rate मिलेगा और जब हम लोग question solve करते तो हमारे question में कहीं का भी rate द price rupee में मिलेगा चाहे किसी भी सामान का price हो या चाहे किसी भी currency का price हो rupee में मिलेगा तो यह है इंडिया का quote जब US में जाओगे तो US में जितने भी price होगी वो सारे price आपको dollar में मिलेगी और किसीज को quote किया जाएगा other currency को okay यहां तक भी clear होगा कुछ selection अब bid rate and ask rate की बात हो रही कि हम कैसे select करेंगे conversion करने के लिए तो आपको सबसे पहला बात क्या करना है जब भी conversion करना है तो दो तरह का transaction होगा या तो receiveable होगा या foreign repayable होगा एक और भी बात जैसे हमने यहां पे बोला payable है dollar hundred आपके information के लिए यह हमेशा foreign currency होगा अभी एक मिनट पहले हमने बहुत बोला था आपको यह foreign currency हो सकता है मतलब अगर यह dollar में payable होना तो यह कभी भी Mr. USA नहीं हो सकता है यह Mr. USA के अलाबा कोई नहीं होई सकता है आपको Mr. USA नहीं हो सकता क्योंकि अगर यह Mr. USA होता तो dollar payment कर देगा नहीं इसको conversion कराने की जरुरती समझ में आई तो हम क्या कहते हैं जब भी कभी currency को convert करना और bid rate और ask rate ढूंडना होना तो आपको सबसे पहले यह देखना है कि यह क्या कर रहा है अब यह payment कर रहा है तो देखो payment कर रहा है तो यह dollar खरीदेगा तो आप बोलोगे sir dollar खरीदेगा कौन Mr. India तो खरीदता है वो ask प तो आप क्या बोलोगे ठीक है ask rate apply होगा हाँ ask rate apply होगा लेकिन dollar खरीदने का rate होना चाहिए जैसे हमने यहाँ पे दिया था कि यह जो rate था dollar खरीदने बेचने का यह rate होगा तो यह हमने बोलाई कि देखो अगर Indian bank ने rate quote किया है तो सही बोल रहे हो कि ask rate पे conversion होगी लेकिन अग रूपी sell करूँगा इतने पर अब क्या करूँ मैं बोलो के sir मुझे तो dollar खरीदना था मुझे तो dollar खरीदने गए आप गये bank में bank को बोल रहे है मुझे dollar खरीदना है bank क्या कहता है देख भाई मैं dollar खरीदता बेचता नहीं हूँ हमारे तो यहां क्या खरीदा बेचा जा रह आप same time पर Mr. India क्या करता है यहां पर रूपी बेच रहा है तो अगर यह रूपी का discount rate अगर रूपी का exchange rate होगा न तो रूपी बेचेगा बेचेगा किस पर बताइए bid rate पे customer sell करता है bid पे buy करता है ask पे bank buy करता है bid पे और क्या कहते हैं sell करते है ask पे तो अब गर यहां पर दे currency का दे दिया जाए तो याद रखिएगा Mr. India को बोलना पड़ेगा कि मैं रूपी बेच रहा हूँ तो इसको bid rate प्लाई होगा यानि कि bid ask rate प्लाई होगा यह bid rate प्लाई होगा depends upon the rate quoted by bank based currency कौन सी है यह ध्यान देना है अगर यहां पर सेम तरीका अप्लाई करोगा तो यह dollar आ bank ने रूपी का rate अगर code किया है तो bank Mr. India क्या कर रहा है खरीद रहा है तो खरीद रहा है तो concert अप्लाई होगा आसकर इस तरीके साब selection करोगे एक आपने concert पढ़ा होगा PIP Price Interest Point जो है यह होता है smallest quantity है एक किसी exchange rate का आपको यह भी पता होगा exchange rate दो तरीके से code किया जा सकता है decimal के बाद 2-digit या decimal के बाद 4-digit जब एक bank दूसरे bank के साथ जब वो deal करता है तो वहाँ यूज होता है क्या केते interbank rate यानिकि एक bank जब दूसरे bank के साथ deal करता है तो तो आप याद रखिएगा जब आपका 2-digit में exchange rate होगा न तो सबसे छोटा value होगा 0.001 तो ही डिजित में exchange rate है तो आप मुझे बताएए इसके अगला rate क्या हो सकता है 0.27 तो सबसे छोटा value केतना होगा आपका 2-digit में 0.01 इसी को बोला जाता है 1 pip और 4-digit के exchange rate के लिए इसको बोला जाता है 1 pip बैंक deals with customer 2-digit, बैंक deals with another bank ये तो अलड़ी हमने बता दिया था अब आते है rounding off की concept, rounding off आपको आपको अलड़ी पहले से बचपन से पता है लेकिन rounding off ये जो मैंने example दिया है in multiple off, आप चाहो तो इसको लिख सकते है in multiple off 0.0025 का, कभी भी जब rounding off किया जाता है तो 0.0025 के rounding off करने का मतलब क्या है कि देखो या तो आपका जो rate होगा 0.000 होगा, या rate जो होगा 0.0025 होगा क्योंकि इसके अलाबा बीच का कोई भी rate नहीं होगा या आपका 0.0050 होगा, या 0.0075 होगा, मतलब 0.0075 होगा या फिर अगें पहुँच जाएगा 0.0000 पे, तो क्या होता है देखो question में जब बोलता है कि आप rounding up करोगे, यानि कि ये लोगे या ये लोगे, तो हम क्या कहते है, दोनों के बीच का value, mid value रख लेते हैं, बन जाएगा 12.5, अगर 12.5 के इधर है, तो इसमें rounding up करेंगे 12.5 के उपर है, तो इसमें rounding up करेंगे, simple, वैसे अगर कभी आपको 0.005 के rounding up करने को बोले, तो इसके बीच में fall करेगा 2.5, 2.5 से छोटा जाएगा 0.00 में, 2.5 से उपर जाएगा 0.005 में, ठीक है, इस तरीके से rounding up करते हैं, interpretation of exchange rate quote in income compressed form, बहुत बार देखते हो, आप 2 mobile number को जब एक साथ quote करते हो, तो कैसे करते हो, जैसे मेरा यह official number हो गया, 415410, इस case में और last में लेख दिया 11, तो आप क्या कहते हो, यह rate जो होता है, यह बदल गया, यानि कि आपका banki का starting का 8 digit same है, last के जो 2 digit है, यह हमारा बस बदल रहा है, exactly उसी तरीके से exchange rate भी quote किया जाता है, तो अगर ऐसा quote मिले, तो हम इसमें क्या कहते है, देखे, कि जो last के 2 digit है, यह 45 की जगा 50 हो जाएगा, बांकी सब सेम रहेगा, तो पहला bid rate और बाद वाले ask rate, bid rate होगा 45 और ask rate में क्या हो जाएगा, इस 45 की जगा 50 करके आप ask rate बना सकते हो, एक बार CM Institute ने क्या करा है, इस तर पहला rate हमारा bid rate होता है, बात का rate ask rate होता है, ask rate छोटा नहीं होना चीए, तो इसलिए CM Institute ने जो इसको interpretation लिया है, उससे एक digit पहले वाले value को क्या कर दिया है, याद रखिए कि इसमें ज्यादा दिमाग मत लगाना, logic मत ढूंडना, क्योंकि वो गलत है, वो हो सकता है, नींद म दो बार RTP में question आया है, जिसमें इस तरीके का exchange rate quote करके दे दिया है, तो मतलब क्या है इसका, कि plus और minus यह है, तो आपको बता दो, कि bid rate आपका छोटा होता है, ask rate बड़ा होता है, तो क्या करना है, bid rate में से यह आपको minus कर देना है, और ask rate में यही same चीज plus कर देना है, तो यह इक्वल टू रूपी 80, ऐसे quote करना चाहिए, pound 1 इक्वल टू N170, इस तरीके से उनको rate quote करना चाहिए, यानि कि इसको बताना चाहिए, कि base currency कौन सी और price currency कौन सी है, किसका price आप बता रहे हो, यह बताना चाहिए, लेकिन कभी-कभी क्या होता है, वो इस तरीके से नहीं कि देता है, वो क्या करता है, आपको क्या करते है, पेर में rate डाल देते है, वो क्या बोलते पता है, देखो जी, रूपी slash dollar जो है यह हमारा 80 आता है, तो कहते क्या मतलब है, इसको समझ यह, कभी क्या करेगा, आपको USD, अब लिख, INR लिख देगा, आपको 80, इस तरीके से ल क्या हो जाता है, confusion हो जाता है, बोल सर, confusion क्यों होगा, dollar one का rupee 80 होगा, याद रखे, dollar और rupee में तो आपको confusion नहीं होता है, लेकिन कोई ऐसा currency का exchange rate दे दिया जाए, जिसका strength आपको नहीं पता है, कि कौन सी stronger है, कौन सी weaker है, तो उस case में आपको मुसीबत आ जाएंगे, का stronger to weaker की तरफ का list आपको पता होना चाहिए, pound, euro, chf, dollar, यानि कि Swiss franc, dollar, Canadian dollar, Australian dollar, Malaysian ringgit, Chinese yuan, Japanese yen, Nepalese rupee, ये आपका sequence था, महेंगे, stronger to weaker की तरफ, अगर वो पता होगा, तो काम चल जाएगा, लेकिन होता कि आएदे में आपको बता दो, जो 4 currency है, pound, euro, chf, dollar, इनकी strength जो होती है, time to time up-down होते रहते हैं, जैसे आज आज आपको दिख रहा है, pound stronger है, euro से, pound stronger है, dollar से, लेकिन आज से 15 year पीछे चले जाएए, तो euro आपको stronger मिलता, अच्छा, तो इस तरीके के case में, जब आपको ये pair में जब exchange rate दिया जाता है, तो हमारे को थोड़ा सा confusion हो जाता है, तो उस case में अब हम लोग क्या करें, तो यही मैं बताने की कोशिस किया हो कि देखे, इसका दो interpretation बनता है, interpretation one, interpretation two, आपको अगर ये ISO code में लिखके दिया है, exchange rate, अगर exchange rate ISO code में pair दे रखा है, तो आप पहला currency को base currency मानना, और यही आपका normally जो हो चलता भी है, जैसे यहाँ पर जाएए, मैं INR, यानि कि पहला currency हमारे लिए base currency हो गया, पहला currency, base currency मतलब per unit में कौन है, dollar, और मगर अगर यही पर यह लिखके दूम है, यह देखेगा, मैं लिखके देता हूँ, INR slash USD, देखे, rate आपका क्या बन गया, आपको समझ आ जाएगा, यह देखे, इसका मतलब क्या है, first currency is base currency, INR इस base currency, देखो, rate क्या गया, 013, लेकिन इस सीजो को institute follow नहीं करता है, इस सीजो को institute नहीं follow करता है, तो यह institute की गलतियां है, आप अपने आपको परहसान मत करिए, कोसिस कीजिए कि इसी दलदल में, इसी confusion के माहौल से ही आपको qualify करना है, तो अब इस confusion के माहौल से हम लोग कैस से बाहर निकले, देखे, सही माइने में यह exchange rate officially quote करता है, यही होना भी चाहिए, यानि कि आपको base currency dollar होना चाहिए, लेकिन theoretically किस तरीके का quote किया जाता है, देखे, कभी आपने देखा होगा rupees 10 slash kg, इसका मतलब होता है, रूपी पर kg, पर kg मतलब 1 kg का यह rate है, तो इसी concept के basis पे कभी इस तरीके का लिखा गया, तो इसको क्या बोला पर है, rupees per dollar, अब तो दिक्कत हो गई न, देखो आप, अब वही कह रहे हो कि per dollar, मतलब base currency यह हो गई, देखो आप, अब कैसे confusion आ गया, तो यह institute को सोचना चाहिए, कि भाई, ऐसे क्यों कर रहे हो तुम, इस तरीके से क्यो base currency बना के rate देते हो, ऐसे कैसे पता चलेगा, तो कहते हैं कोई बात नहीं, सब लोग इसी तरीके से पढ़के qualify किया, आपको भी ऐसे ही पढ़के qualify करना पड़ेगा, तो यही मैंने बोलाए कि देखो, अगर symbol के साथ कभी exchange rate code करके दे, तो आपका देखो, यह कौन सी currency, base currency हो, हमने dollar को डाला है, अब तो confusion हो गया, चलो dollar और rupee के case में तो confusion नहीं होगा, लेकिन कैसा exchange rate हो सकता है, जिसमें आपको अगर strength ना पता हो, तो दिक्कत आ जाएगी, तो इसी को मैंने, आपको क्या बोला है, कि देखे, इस तरीके के condition में आप क्या करना, एक तो सबसे पहले, ज यहाँ पर strength wise आपको exchange rate जो बनता है, वही लेना है, यानि कि कौनसी currency को base बनाना है, वह strength decide करेगा हमारा, लेकिन, तो उसमें क्या होगा, यही मैंने बोला है, कि एक ही interpretation हर एक question में लेना है, मान लिजे, एक question में आपने क्या आजूम किया, कि हमारा यह theoretical quote है, theoretical quote कौनसी वाले ह हो गया, symbol वाले, यह theoretical quote हो गया, और second currency is base currency, यह अगर आपने interpretation ले लिया, एक exchange rate में, तो उस question में अगर 5 exchange rate है, तो सब में same interpretation लेना है, मान लिजे, को एक ऐसा question मिला, जिसमें इसने ISO code के साथ दिया था, और इसमें क्या हुआ कि first currency हमारे ले base currency बन गया, तो आप क्या करोगे, उसमें जितने भी exchange rate दिया गया है, उस question के अंदर हमें same interpretation लोगे, तो क्या हो जाएगा, एक भी exchange rate अगर आपके पकड़ में आ गया, तो बाकी सब तो अपने आप आप आ जाएगा, क्योंकि same interpretation लेना है आपको, अब क्या होता है कभी कभी, हमारे जो 5 exchange rate दे रखा हैं, उसमे dollar और rupee का rate नहीं मिला, तो अब क्या करें, तो हमने बोला है कि देखें, जिस currency के strength up down होता है, उसको ignore कर दो, euro, dollar, pound, CHF, इस चारों के बीच में strength up down होते रहते हैं, और जो आपके पास exam में question आता है, वो 20 year पुराना question भी copy paste होता है, तो उस case में क्या होगा, गलत strength के साथ आप question solve करने पड़ेंगे, क्योंकि आपको आज का strength पता है, आज से 20 year का पहले का strength थोरण पता कर रखेंगे हो, तो इसलिए मैं आपको बोलता हूँ कि देखें, strength आप ignore कर देना है, इन सब के बीच में, इनके बीच में strength ignore कर देना, और उपर का interpretation ले लेना है, मतलब क्या हुआ, ISO code में है, तो first currency based currency, symbol में है, second currency based currency, लेकिन, अगर कोई exchange rate अगर pound और रूपी के बीच में है, तो आपको पता है, हमेशा से pound stronger है, रूपी weaker है, अब यहाँ पे कोई उपर के interpretation मत लेना, हमेशा strength, देखो, dollar और रूपी के बीच में exchange rate है, आपको पता है, dollar हमेशा है strong, यहाँ से 50 साल पहले भी dollar strong था, और रूपी weak था, और आज भी यही है, तो जहाँ पे, जिस currency का strength time to time up-down नहीं होता है, उस case में आप strength को ही base बनाना, तो यही मैंने बोला है कि देखिए, आप किसको strength बनाना, use strength wise correct exchange rate, stronger currency, low quantity, weaker currency, ज्यादा quantity, by ignoring the above interpretation, यह भूल जाओ, ISO code में दिया है, यह symbol में दिया है, सब भूल जाओ, आप क्या करिए, interpret करके आए, अब आता है हमारा क्या बताए, direct quote, indirect quote, ऐसा exchange rate, जिसका price home currency में हो, ओ होता है हमारा direct quote, यानि कि इंडिया में जितने भी exchange rate quote किया जाएगा, उसके price रूपी में होगा, यह देखो, this is the price, यह है, इंडिया का direct quote, अ अगर इसी में, अगर इस तरीके से rate लिखा जाता, pound one equal to in something, यानि कि चलो 170, आप बोलते सर कि यह exchange rate क्या direct quote है या नहीं है, हाँ यह direct quote है, लेकिन मुझे बताए, price कहां पर यह home currency है, क्योंकि हर एक country में price जो होते हैं, यह जापान का direct quote है, तो indirect quote कैसा होगा, देखो, अगर home currency को base currency डाल दिया जाए, तो indirect quote यह बस theoretical rate है, यह theoretical है, practical कहीं नहीं होता है, जैसे, रूपी वन डाल दिया है, इंडिया में, भाई, ऐसे थोरण होता है, रूपी वन इंडिया में quote करेगा, नहीं quote करेगा इंडिया में रूपी, तो क्या मतलब है इसका, तो वहीं कहा रहें कि ह 100 unit के term में quote किया जाता है, तो यह इंडिया का indirect quote बन जाता है, simple, आगे बढ़िये, तो यानि कि हम ऐसे समझ जाए कि base currency अगर home currency हो गया, तो उस currency उस quote को indirect quote बोलेंगे, और indirect quote सिर्फ theoretical है, किसी भी country में मिलेगा नहीं आपको, okay, conversion of direct quote into indirect, कितना आसाने बताईए, पहले क्या था dollar one का rate था, अब आपको rupee one का rate बनाना है, तो क्या करोगे, reciprocal कर दीजे उसका, तो यही चीज हो गया, आपका indirect, तो हम बोल रहें कि one divided by direct जो होता है, वो indirect बन जाते है, कितना simple है, लेकिन two a quote में क्या करना होता है, two a quote में, जो एक currency का bid rate होता है, वो दूसरे currency का ask rate बनता है, ब तो हम rupee खरीद रहे होते हैं और dollar बेच रहे होते हैं, तो मुझे dollar बेचना है, यह बोलना है अगर, तो आप सोचिए, जिस time में dollar बेच रहा हूँ और rupee खरीद रहा हूँ, तो equivalent amount तो same होना चीज है, मैं बोलू कि dollar बेच रहा हूँ, या मैं बोल रहा हूँ कि rupee खरीद रह यानि कि इसका ask rate जो होगा वो इसके bid rate के साथ आपका match होगा और match होगा तभी तो इस तरीके के condition में जो होगी न ये वाला तभी तो इस तरीके के condition में equivalent amount same होगा जैसे dollar का rate है तो ask और rupee का rate है तो bid तो यही ask जब bid में जाएगा तभी तो conversion किया हुआ amount same आएगा क्योंकि रास् technique यूज करेंगे और यह technique यूज करेंगे तो equivalent amount नहीं बदलना चाहिए इसलिए हम कहरें कि एक currency का जो bid rate होता है वो दूसरे currency का किसमें जाता है ask rate में इस तरीके से आपको conversion करना है वही logic यहाँ आप explain करने की courses किया है अगला concept है हमारा exchange and OTC बहुत आसान अगर one-to-one deal करते है उस transaction को over the counter transaction बोलते हैं मतलग आपको dollar खरीदना बेचना है आप गए bank में तो यह OTC transaction हो गया और अगर आप dollar खरीदने बेचने NSC में चले गए तो यह exchange का transaction हो गया exchange में क्या होता है जो भी price decide होते है न dollar का बोली लगा के यानि कि बेचने वाले भी बोली लगा रहा होता है मै मैं इतना में बेचना चाता हो, खरीदने वाले भी बोली लगा रहा होता है में इतना में खरीदना चाता हूं तो NSC, BSC में जो भी dollar खरीदा बेचा जाता है वो बोली लगा के publicly price negotiate किया जाता है तो यह यह मैंने बोला है कि यहाँ पर publicly आपको price negotiate किया जाएगा बहुत सारे के बीच में लेकिन आप जब वही चीज आप OTC में जाते हो जब बैंक में एक transaction करते हो तो वहाँ दो लोग मिल के price decide करते हैं तो यह major है OTC और exchange का difference, spot transaction पर अगर हम पहुंचे तो देखें अगेन वही बात कि यह OTC में हो रहा है यह OTC में जाओगे तो immediate settlement होगी, immediate settlement होगी अगर यह spot transaction कहां पर है OTC में है तो लेकिन अगर यही spot transaction अगर exchange में है जहां पर publicly बोली लगा के price decide किया जाता है तो वहाँ पर आपके settlement जो होती हो T plus two days पर होता है मतलब आज आप dollar खरीदोगे तो dollar आज नहीं मिलेगा two days के बाद मिलेगा तो आप देखिएगा बहुत सारे ऐसे questions मिलेंगे जिसके अंदर बोलेंगे कि rate यहां पर है delivery हमारा दो दिन बाद हो रही है तो आपको समझ आ जाना चाहिए कि two days बाद delivery की बाद क्यों करता है क्योंकि exchange में जो होता है T plus two का settlement चलता है अब आप बोलोगे कि sir मुझे feel करना है T plus two को आप feel नहीं कर पाओगे क्योंकि exchange में retailer allowed नहीं है spot segment में यानि कि वहाँ पे कौन participate करता है बड़े बड़े जो investor जो बड़े बड़े पार्टी है जिसको बार बार currency खरीदना बेचना पड़ता है वही participate कर सकता है यानि कि dollar के T plus two के delivery को आप कभी भी feel नहीं कर पाओगे क्योंकि spot market में आपको क्या कहते है allow नहीं किया गया है बोलते हो कि आप feel करना चाहूं तो तो फिर आप एक काम करिए capital market यानि कि exchange में जाएए और किसी company का share खरीद लीजे आप देखें आपका जो share का delivery मिलेगा वो मिलेगा आपको दो दिन के बाद तो वहाँ से feel कर लीजे T plus two को कैसे होता है अब आता है forward transaction और future transaction फिर अगेन वही बात हम लोग क्या कहते है आज हम transaction करते है यानि कि आज एक सर्त लगाते है ध्यान से सुनिएगा यह जो हैने एक derivative contract है फॉर्वर好吧 contract और future contract जो एक derivative contract है derivative क्या होता है contract यानि कि एक सर्त होता है जो आज लगाया जाता है और उस सर्थ का execution future date पे होता है यानि कि हम लोग simply क्या करते है बताइए आज एक contract paper पे sign करते है rate आज fix करते है ध्यान से सुनिएगा rate हम लोग कब fix करते हैं आज fix करते हैं लेकिन उस rate जो fix किया गया है उसके basis पे जो currency का जो delivery होता है लेना और देना वो कब किया जाता है future के date पे तो इस तरीके के जो transaction होता है उसको forward transaction या future transaction बोला जाता है अच्छा future transaction वो है जो इस तरीके का contract अगर ये contract कहां किया जाए ये अगर NSE में किया जाएगा तो इसको बोला जाएगा future और ये contract अगर bank में किया जाएगा कि चाहे वो OTC में किया जाए चाहे वो Exchange में किया जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है दोनों का जो concept होता है वो same होता है कि आज हम rate टाय करते हैं यहाँ पे जाके same rate पे dollar की delivery होती है जैसे मान लिजिए आज अगर आपने 80 का rate अगर टाय कर लिया तो यहाँ पे 85 हो तब भी आप आपको 80 पे ही dollar की delivery मिलेगे लेकिन एक और भी चीज है कि OTC में क्या होता है delivery होता है अभी हमने बोला आपको लेकिन यह जो future contract है यह जो exchange में किया जाता है यहाँ delivery नहीं होता यह rule है NSC में अगर आज आप rate टाय करने जाते हो और अगर आज आपने एक rate टाय कर लिया तो उस case में मुझे तो dollar चाहिए थी तो कहते है देखो अगर आपको dollar के delivery चाहिए तो जाईए bank के पास और वहाँ से आप dollar का delivery लो हमारे पास तो settlement जो होती हो differential amount सही होता है इसका मतलब future की settlement की जो तरीका हो गया वो थोड़ा सा बदल गया तो जो बदल गया इसलिए हम इसको कहां प forward contract की जो हम बात कर रहे थे इसको थोड़ा सब जानिएगा क्या आने वाले time के delivery की rate आज अगर तै कर लिया तो क्या हमने एक transaction को हेज कर दिया आप बोलो कि हाँ हेज कर दिया तो क्या मैं ये बोलू कि हेजिंग का एक technique है forward contract हाँ ये हमारा ये जो है हेज करने का एक technique है ठीक ह वैसे बता दू कहां पर था future contract इंडिया यानि कि इंडिया में जो आपको forward contract ये future contract जो maximum मिलते है नो one year के लिए मतलब क्या हो गया कि आप एक साल आगे का rate आज तै कर सकते हो एक साल आगे का rate आज तै कर सकते हो कहां पर इंडिया में आप जैसे exchange में जाते हो NSE में जाके एक second के लिए हम यहाँ पर पहुंच जाए तो यहाँ पर आपको दिख जाएगा यह देखे मैं currency derivative पर पहुंच चुका हूं और अब यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूं कोई भी transaction हम लोग अगर check कर लेती है यहां से आपको clear हो जाएगा कि देखे कितने दिन के आगे का हमें transaction मिल रहा है हम कहते देखे यह आपका currency future है आपको दिख रहा होगा यह currency future है किस IUSDIN अड़ो अभी बताया था कि officially जो code किया जाता है ISO code के साथ और first currency जो होता है base currency यानि कि $1 का हम लोग rate देख रहें देखो आगे कब तक का rate मिल रहा होगा आप देखे 29th of August 2000 29th of August 2023 आज हम September 2022 में हम simply यह कह सकते 1 year आगे का rate हमें मिल रहा है आपको पता है यह जो आगे का rate मिलता है क्या same rate मिलता है हमें क्या बिलकूल नहीं तो यह देखे मैं जैसे 29th August पे गया और मैंने बोला कि बताये filter कर दीजे तो देखे यहाँ पे आपको last price जो दिख रहे है ना last price आपको reference rate यहाँ दिख रहा होगा कि वो reference rate यह जो reference rate है यह RBI का आज का है इसको बोले जाते है spot rate यह 79.39 का है लेकिन यही जो rate आपको यह दिखा जा रहा था यह था आपका future rate तो एक चीज़ क्या आपने notice किया यहाँ पे कि आपका एक साल बाद का rate जो होगा rate आज मिल रहा है यह rate आज का है आज ताए कि यह दुनिया इधर से उदर हो जाए आपको इसी पर delivery होगी लेकिन delivery होगा bank में यही rate अगर bank code करके देता तो delivery होता लेकिन exchange में आपको delivery नहीं होगा तो exchange की transaction कैसे किया जाता है वो मैं आपको derivative में बताऊंगा ओके आगे बढ़ते है premium discount की हम बात करते premium discount क्या होता है बता सकते हो कितना percent महंगा हो रहा है कितना percent सस्ता हो रहा है देखो मैंने दो price रखा है एक चीजों का price है 70 एक price है 72.5 मैं पोलू की कितना महंगा हो रहा है तो महंगा होता है यहां से देखो 2 rupees 80 पैसे महंगा हो रहा है कितने पे 70 पे तो percentage increase जो है नहीं आगे 4 अब देखो अगर कोई price यहां से यहां गिरता है तो आप क्या कहते हो देखो 2.80 पैसे ही down गिया है percent decrease वही है लेकिन जब percentage calculate करते हो न तो देखो base बदल जाता है जब आप upside down movement निकाल रहे थे तो base जा रहा था आपका 70 लेकिन जब downside का movement निकाल रहे हो तो base हो जाता है इतना इसका मतलब same exchange rate के अंदर percentage appreciation and percentage depreciation बदल जाता है due to the different base यही मैंने यहां पर बताने की कोशिस किया है कि percentage increase और percentage decrease same नहीं होता है different base की वज़े से यही same चीज आता है हमारे currency के साथ भी ठीक है currency के साथ भी आता है कि जैसे 2 exchange rate दिया गया है यहां पर एक currency appreciate करता है दूसरे currency depreciate करता है लेकिन जितना percent का appreciation होता है और जितना percent का depreciation होता है वो same नहीं होता है लेकिन उसके बावजुद भी institute आज के date पे recent past में पिछले 2 साल में 3-4 question के अंदर यही assumption ले लिया कि जितना percent depreciation हो रहा है उतना ही percent depreciation हो रहा है जो कि सही नहीं होता है अगर कोई बोले कि calculation करके देख तो सब तो already हमने बहुत सारे example में देख रखे हैं आपको अगर यहां से dollar का appreciation निकालना है तो सीधा निकाल लोगे 2.80 rupees का appreciation on 70 लेकिन अगर वो यह जानना चाहोगे कि इसमें rupee कितना से depreciate कर रहा है अगर यह निकालना चाहोगे तो आपको पहले इस rate को rupee का rate बनाना यानि कि base currency आपको rupee currency लेना होगा यानि कि rupee 1 का पहले rate निकालना पड़ेगा देन आप लोग इसमें क्या कर सकते हो premium discount निकालके आप चेक कर सकते हो कि manager बोला हो सही है या नहीं है अब उतना हम लोग आपको already पता है already इतना analysis कर चुके हो सिर्फ हम अगर अभी यहां पे formula प premium discount निकालना है तो spot rate minus forward rate divided by forward rate करना premium discount हम लोग normally annually निकालते हैं इसलिए इसका भी adjustment हमेशा करते हुए चलना यह जो है यह है आपका base currency का premium discount premium discount किस पे है on base currency आप चाहो तो फुरा से लिख सकते हो यह language फुरा से अगर लगे की confusing है तो आप यह लिख सकते हो on base currency आप premium discount अगर base currency का निकाल रहे हो जिसके साथ one attach है तो यह आप formula यूज करो और यह formula यूज करना अगर आप किस currency पे निकाल रहे हो price currency पे निकाल रहे हो तो आप ये formula आप use कर सकते हो और बस याद रखना है कि एक currency का premium जो होता है दूसरे के discount पे equal नहीं होता है अब question में क्या होता है बताए कि आपको ये premium discount दे दिया जाता है और आपको rate निकालना होता है तो आपको starting में ही बोला था इसका price जो होते नहीं ये होता है तो इसको बढ़ाना है 5% से यही मैंने बोला है आपको इसकी quantity को बढ़ा दीजिएगा अगर euro सस्ता हो रहा है euro अगर discount पे जा रहा है तो आपको पता है ये जब सस्ता होता है तो इसकी price कम होते ये quantity घटा दीजिएगा 5% से अब यान से सुनिए अगर एन जाएगा premium पे तो आपको पता है एन जब premium पे जाएगा तो एन की जो price होती है नए euro जान सुनिएगा जब आपको एन जो है यहाँ पे क्या हो रहा है एन जब महंगा होगा तो उसकी quantity बढ़ेगी किसकी euro की यानि कि आपको ऐसे सोचना पड़ेगा कि एन 1 equal to पहले कितना euro है तो यह है 1 divided by 125 अब मैं बोल रहा हूँ कि एन सस्ता हो रहा है तो इसको 5% घटाना पड़ेगा एन महंगा हो रहा है तो इसको 5% आपको बढ़ाना पड़ेगा तो यही मैं बोल रहा हूँ कि अगर एन premium पे जा रहा है तो euro को बढ़ाना एन discount पे जा रहा है तो euro को घटाना इस तरीके से आप exchange rate क्या कर सकते हो calculate कर सकते हो एक आता है loss gain का concept ठीक है इस पे आपको बहुत सारे questions नजर आता है तो हमने यहाँ पे एक example लिया है कि देखे Mr. India ने जो है import किया है किस से Mr. USA से USA से कुछ सामान इंपोर्ट किया है एक dollar का सामान जो है उतने इंपोर्ट किया है तो क्या payment करना पड़ेगा हाँ मान लेजे उधार मिल गया उसको six month का अब क्या होता है सोचिए six month बाद pay करना है तो हम import तो record करेंगे अब जब import को record करेंगे तो spot rate पे करेंगे हमने क्या जूम किया कि spot rate 64 का है तो आज आपने बोला कि हमाने liability create कर दिया कि हमें 64 payable बनता है लेकिन अब होगा क्या payment होगा 6 महीने बाद 6 महीने बाद exchange rate आपको लगता है कि fluctuation हो सकता है हुआ क्या अब आप अपने ability के business पे आपने forecast किया और आपने क्या देखा कि अरे हमें लग रहा है कि dollar की rate न 68 जाने वाला है पे जा सकता है ठीक है तो क्या expected loss दिख रहा है क्योंकि आज आप कह रहे हो कि 64 rate चल रहा है लेकिन अगर यह महंगा हो जाएगा तो dollar आपको महंगा खरीदना पड़ेगा तो क्या मैं यह बोलू कि मैं expect कर रहा हूँ कि four dollar का मुझे loss होने वाला है आप बोलोगे हां तो यही हमारा expected loss four dollar का लेकिन याद रखिएगा यह जो expected loss gain होती है इसकी कोई recording नहीं होती है एक feeling होती है क्योंकि आपको जो loss gain होगा वही आप books में record करोगे तो यह सीज क्या होता ह कि बहुत बार बार past में student ने पूछा query कि sir इसका accounting treatment क्या होता इसलिए मैंने बार बार लिखा है यहां पे कि not to be recorded in books not to be recorded in books क्योंकि इसकी journal entry नहीं डालोगे books में आप books में journal entry सिर्फ वो डलता है जो आपका actual payment होगी जिस time और तुस time देखेंगे कि कितना payment कितना आपको rate पे dollar risk reduce हो जाए उस action को hedging बोला जाता है corrective action to reduce corrective action to reduce risk is known as hedging तो आप मुझे बताइए अभी आपने पढ़ा forward contract या future contract आज हम rate tie कर लेते हैं और future में कुछ भी हो वही rate apply होगा तो bank ने हमें दिया 65 का rate माल लिजे bank में अब level है हमने क्या बोला था कि आपका जो future का rate होता है या forward rate ज policy website पे future का rate बड़ा दिख रहा था अच्छा यहां पर मैंने और इंडिया में क्या होता है जितना दूर जाओगे ना expiry जितना दूर रखोगे आपको rate उतना बड़ा मिलेगा जैसे आज का rate 79 दिख रहा था आपको RBI का reference rate अगर आप एक महीने बाद का forward contract करोगे तो rate जादा मिलेगा one year का थोड़ा और जादा मिलेगा मतलब क्या हो गया जितना दूर का आप rate ढूंडोगे उतना जादा मिलेगा due to the time value इंडिया में क्या है dollar महंगा होता है इसलिए आपको rate आपको जादा मिलेगा लेकिन जब US में जाओगे न तो US में आपको forward rate सस्ता मिलेग due to the discount of rupees अब यह premium discount कैसे जब आप interested थेरी पड़ोगे तो आपको थोड़ा सा clear हो जाएगा थोड़ा सा आगे बड़े bank ने हमें 65 का rate दिया तो हम क्या सोच रहे हैं कि अगर bank से में commitment कर लूं तो six month बाद तो मुझे dollar मिल ही जाएगा कुछ भी हो जाए 65 पे क्योंकि मैंने क्या बोला delivery मिल जाएगा 65 में forward में delivery होती है तो हम क्या सोच रहे हैं अच्छा bank के साथ अगर forward contract कर लूं तो मेरे लिए ये rate अपलाई होगा ये तो अपलाई नहीं होगा तो हम लोग कितना बचा लेंगे 3 रुपे बचा सकते हैं मतलब जो मैं expect कर रहा हूँ मुझे जो 4 रुपी 1 रुपी actual loss due to forward contract चाहे market में कोई भी rate हो जाए कोई फर्क पड़ता नहीं है तो forward contract आपके कितने का loss होगा बताइए 1 रुपी का तो आपने expected loss को कितने से reduce कर दिया जो आपका expected loss था ना 4 रुपी का उसको आपने 1 रुपी के loss पर गिरा दिया मतलब आपने हिज कर दिया 3 रु outflow है 58 के expected outflow को हम लोगोंने 65 पर reduce कर दिया तो यह hedging का amount हमारा 3 रुपी आ गया ख्याद रखिएगा अगेन यह hedging का amount जो एक expectation है अब फील कर रहे हो अरे हमने अपने आपको hedge कर लिया 3 रुपे से ओके अब क्या होता है कभी कभी question में क्या करते है आपको बोलते ही कि देखो मेरे को dollar मिल जाएगा अब आपको क्या कहता है पता है आपने forward contract कर लिया commitment कर लिया और six month बीत भी गिया और market में rate हो गया 70 का अब आप क्या किया अरे मजा आ गया क्यों मजा आ गया commitment किया इसलिए मैं dollar खरीद पा रहा हूं 65 पे commitment नहीं किया होता तो 70 पे करना पड़ता इसका मतलब commitment करके मैंने 5 रुपीज बचा लिया again वो feeling है again वो feeling है आप खुस हो रहे होंगे कि पैसे का ना जाना भी आना होता है लेकिन मैं बोलोगा कि books में record कर दो तो यह आप record नहीं कर पाऊगे कि पैसे का ना जाना आना जरूर होता है एक feeling के लिए लेकिन books में recording नहीं होता है इसका मतलब अगर six month बाद का rate 70 पे पहुँच जाए तो आप five rupees gain कर चुके हो उसी तरीके से अगर six month बाद 63 हो जाए तो आपका two rupees का loss होगा एक चीज क्या धान रखिएगा बच्चे लोग सबसे ज़्यादा जो mistake करता हो क्या करता है आपने देखा होगा forward contract की वज़े से एक commitment करने की वज़े से आपको एक रुपे का loss हो रहा है यह actual है यह actual है यह तो books में record करना ही पड़ेगा आपको फोटीफाइब 64 पे वल था और 65 पे कर रहे हो यानि कि यह जो आपने लिखा है यह भी forward contract का loss gain है और अब भी जो निकाल रहे थे वो भी forward contract का loss gain है तो आपको बस ध जान क्या रखने है question की language पूछा जाता है calculate loss oblig gain due to the forward contract यहां तक तो ठीक है क्या इसके आगे if and but और लगा है क्या क्या क्यते देखो forward contract से loss gain बताओ अगर 6 महिने बाद यह होता है अगर 6 मंत बाद का कुछ चीज दे दिया मतलब वो आपको indirect hint दे रहा है कि हमने सर्त लगाया औ forward को compare कीजिए ठीक है और अगर कुछ नहीं बोला जाता है if but नहीं लगाया जाता है तो forward contract के कितना loss gain हुआ जितना हमने spot में paywall दिखाया था और यह तो उस case में आपको यह answer देना है बस यहीं साबधानी रखनी है और इससे ज़्याद आपका कुछ नहीं है यह कुछ एक shortcut है अगर वो महंगा हो जाए तो आपको loss होगा तिमपल जो pay करना है जो pay करना है आपको जो pay करना है अगर वो सस्ता हो जाए तो आपको क्या होगा gain होगा जो receive होने वाला है अगर वो महंगा हो जाए जो चीज मेरे पास आएगा वो महंगा हो जाएगा जो चीज आएगा वो मह कुछ-कुछ questions में क्या कहते हैं आपको कि देखो जी आपने यूएस से लोन लिया है और इंट्रेस रेट है लाइवोर प्लस 2% या लिवोर प्लस 2% दोनों तरीके से प्रणसीर करते लो यानि कि लाइवोर प्लस 2% या यह रेट तो दिया ही नहीं तुमने तुमने क्या कर दिया लिवोर लिवोर लिखके दे दिया मुझे कहते हैं यह मैंने benchmark दे दिया अब आप डिसाइड कर लो क्या loan rate होगा अमारा क्या होता है कि variable rate ना हमेशा किसी एक benchmark से link होता है तब ही तो वैरी करेगा ना आप आप करेंगे भी करेंगा वरी कैसे करेंगा जिसे मैं कहता हूं कि अच्छा जी चलो आप अगर इतना marks ले आती हो तो मैं आपको चलो कुछ भी ले ले लेते हैं कि चलो 100 calculator का जितना equivalent amount बनेगा न वो मैं आपको pay करूँगा ठीक है चलो 100 calculator का equivalent amount आपको pay करूँगा अब मैंने ये अगर नहीं decide कि कौन सी calculator तो आपको पता है market में 100 rupees का भी calculator आता है 500 का भी आता है 1000 का भी आता है मैंने सीधा बोला कि आप अगर बहुत अच्छे marks ले आऊंगे तो मैं आपको 100 calculator के equivalent amount आपको pay कर दूँगा ये अगर मैंने आपको बोला है तो पहले मुझे ये भी तो बताना पड़ेगा कि कौन सी calculator इसका मतलब वो जो होता है उसको benchmark बोला जाता है तो हमेशा variable rate कभी भी निकाला जाएगा तो benchmark होगा और आपके information के लिए कि जो variable rate होता है वो money market के instrument से link होता है और money market क्या है ऐसा market जहां पे less than one year के life वाले security trade किया जाता है आप लोग security valuation इसको पढ़ते वे commercial paper, treasury भी ये सब जो होता है ये money market का security है तो money market में क्या होता है जब ये security trade होता है तो इसका price fluctuate होते रहते तो इसका interest rate भी जो क्या होता है वो real time fluctuate होता है तो हम कहते हैं कि देखो हमने एक benchmark decide कर दिया Mibor London Interbank of a rate एक और भी बात ये Interbank क्यों लिखा जाता है क्योंकि money market में जो participant होते है वो एक bank दूसरे bank के साथ participate करता है financial institution दूसरे financial institution के साथ participate करता है हमारे जैसे retailer money market में नहीं जा पाता है इसलिए जब भी ये money market का जो भी reference rate दिया जाएगा न उसमें interbank लगा दिया जाता है तो London Interbank of a rate मैं क्या कहना चाहरा हूँ पता London के market में London के money market में जो एक bank दूसरे bank के साथ जो deal करता है जिस rate पे वो rate हम लोग pick करेंगे और वो जितना होगा वो आपके लिए loan date अपलाई होगा simple चलिए आगे बढ़ते हैं इसमें एक चीज़ क्या होता है जैसे आपको questions होगर आप मिलते हैं कहते हैं 6 महीने का हमने loan ले लिया और आपको जो interest rate दे देता है वहाँ पे लिख दिया जाता है जो आप mistake करते हैं उसी जो को मैं आपको यहाँ पे focus करा रहा हूँ 6 month का libor 6 month का libor plus 1% यहाँ पे दे दिया गया मतलब क्या पता है अब आपके दिमाग में क्या आएगा और बाद में क्या कहता है कि देखो जी 6 month का libor यह चल रहा है हमारा यानि कि London के money market में यह rate चल रहा है 3% तो आप क्या सोच रहोगे पता है अच्छा यह तो 6 month का libor 3% तो हमारा 6 month का loan date हो गया कि इतना 4% का add कर दिया तो गलत सोच रहे हैं आप इसी चीजों को ध्यान रखेगा और ऐसा mistake में wholesale quantity में आप लोग को करते हुए देखा हूँ क्या होता है जैसे bank में जाते हो fix deposit करना तो देखना आपको 3 month के deposit के लिए 4% का rate देगा और एक साल के deposit के लिए 6% का rate देगा आप मुझे बताइए 3 month के लिए 4% तो यह 3 month क्या था यह 4% के rate period था क्या नहीं 3 month deposit के लिए 4% rate है but that rate is annual rate तो यही चीज़ याद रखेगा money market में जितने भी rate दिया जाता है वो सारे आपका annual होता है this rate is also annual rate तो फिर यह क्यों लगाया लिवोर के साथ तो कहते देखो London के market में आपको पता है कि 3 month वाले भी security trade हो रहा होगा 1 year वाले security भी trade हो रहा होगा 6 month वाले भी security trade हो रहा होगा और period अगर बदलता है तो rate बदलता है जैसे deposit का period बदलोगे तो rate बदलेगा वैसे ही money market में security की period बदलता है तो rate बदलता है तो वो क्या कह रहा है आपको कि देखो मैंने money market से London के money market से ऐसे security का rate दे रहा हो जो 6 month period का है लेकिन rate is still per annum यह चीज़ ध्यान रखेगा यह mistake नहीं करना है यही note मैंने यहाँ पे लिख्या आपको दे रखा है contribution to sale ratio बहुत आसांग क्या होता है sale में से अगर variable cost minus कर देते हैं तो यह आजाता है हमारा contribution और contribution to sale ratio तो contribution divided by sale अब क्या होता है एक से ज़्यादा product आपको दे दिया जाता है A, B, मानलेज यह दो product दे दिया गया और दोनों का आपको क्या करते है contribution और sale आपको मालूम हो मानलेज आपको sale है इसका 10,000 का और इसका sale है आपका 50,000 का है ना और इसका contribution भी आपको मालूम है मानलेज इसका contribution है 20% इसका contribution है 30% तो आपको मैं पूछू कि अच्छा बताइए जी contribution to sell ratio यानि कि contribution to sell हमारा 20% है मतलब हमारा contribution आ रहा होगा 2000 का और उसमें contribution आ रहा होगा 15,000 का ओके contribution to sell ratio दे दिया हम आपको पूछते हैं कि बताइए combined में कितना contribution to sell ratio जनरेट करें तो इसके लिए आप सीधा simple average नहीं करना चाहिए आपको कुछ लोग क्या करते हैं सीधा कहते 25% तो गलत हो जाएगा क्योंकि देखो इसकी sale quantity volume कम है इसकी sales जो है क्या है यहाँ पे ज़्यादा है sale amount की बात करें यहाँ sale कम है यहाँ sale ज़्यादा है तो देखो ज़्यादा वाले amount पे ज़्यादा contribution जनरेट कर रहे हो आप तो आप सीधा weighted average नहीं करना चाहिए था वो तब होगा जब दोनों का sale same होना चाहिए था तो इस condition में हम लोग average contribution to sale ratio कैसे निकालते हैं हम क्या कहते हैं आपको देखो total sale आपका 60,000 है हाँ total contribution का amount ले लो और वो percentage निकाल दो आपका average आ जाएगा एक question आपके पास है ऐसा contribution to sale ratio जो अभी 3-4 वार आ रखा है तो उसमें आप यही मैंने बोला है कि total contribution ले लेना और total sale ले लेना वो average आ जाएगा ज्यादा दिमाग मत लगाना रेफर करना है किसी को question number 2 आप रेफर कर सकते हो expected value आपके information के लिए statistics में कोई भी चीजों का average अगर probability को as a weight बना के calculate किया जाता है तो वहाँ पे expected बोला जाता है आपको क्या करेगा question के अंदर 3-4 exchange rate दे देगा कि देखिए after 6 month हमारे currency का exchange rate 80 भी हो सकता है 90 भी हो सकता है 70 भी हो सकता है और सब का probability दे दिया जाता है तो अब मैं क्या बोलू कि आने वाले time पे कौन सी exchange rate होगा 80 होगा 90 होगा 70 होगा माल जिसकी होने की chances probability 50% दे दिया इसकी chances 20% दे दिया और इसकी chances 30% दे दिया और हमें decision लेना है जैसे expect करोगे आप अभी आपने निकाला था ने expected loss question में कहते है calculate expected loss तो हम कहते है अब मैं क्या expect करूँ ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है ये भी हो सकता है तो कहते है देखो जब probability के साथ कभी कोई value दिया जाए तो आपको हमेशा decision लेना है average करके तो वही मैंने बोला है इसको average कर दीजे this is known as expected rate ठीक है अब आते है swap point swap point या इसी को forward point जिन भी बोलते हैं इसी को forward point भी बोलते हैं forward premium discount भी बोलते हैं ये क्या होता है forward rate और spot rate के बीच का difference होता है मतलब क्या हुआ कि आप मन ये कि ये हमारा spot rate है dollar one का dollar one का ये है रूपी 80 80.25 मान लिजे और spot आने वाले दिन का जो forward rate है हमने कुछ forward rate ले लिया ये जो है forward rate dollar one का रूपी 80.50 आप क्या कह रहे होगे कि सर ये जो है न ये जो हमारा .25 जो है ये क्या है premium पे है इसी को swap point भी बोला जाएगा तो बोलोगे कि point word क्यों use किया गया क्योंकि इसी को हमना pip में indicate कर देंगे pip में quote कर देंगे तो pip क्या है price interest point तो point तो कहते देखो forward rate का difference और spot rate forward and spot rate के बीच का difference अगर pip के term में आपको quote कर दिया जाए तो ये बन जाएगा आपका swap point तो क्या है swap point forward rate and spot rate के बीच का difference है और कुछ नहीं है यही मैंने बोला यहां पे देखे कि जो swap point है वो है difference between forward rate and spot rate अब क्या होता है ये तो हमने single rate दिया अब क्या होगा double rate आएगे तो double rate आएगा तो यानि कि bid और ask आएगा मान लिजे ये आगया हमारा 50 और ये rate जो आता है वो 80 point एक चीज़ याद रखिएगा 81 नहीं होना चाहिए 25 यानि कि 81.75 से जादा होना चाहिए बोलो कि ऐसा क्यों क्योंकि देखे जब आपके spot rate में spread है 25 पैसे का तो forward rate में आपकी जो spread है वो उससे बड़ा ही होना चाहिए किस से spot rate से आपका जो spread है वो बड़ा ही होना चाहिए क्योंकि इसका simple logic है आज के date पे अगर business man 25 पैसे से अगर वो कमा रहा है आज के date पे अगर वो business man 25 पैसे अगर वो कमा रहा है तो आने वाले time पे ज़्यादा कमाएगा क्योंकि future में time value की impact के business पे currency का worth कम हो जाता है जब कम हो जाएगा तो आने वाले time पे तो ज़्यादा ही कमाना चाहिए तो इसलिए इसका जो spread होना चाहिए न अभी के केस में ने 0.25 दिया है लेकिन आपको इसको spread ज़्यादा रखना चाहिए अगर ज़्यादा रखोगे तो यह बन जाएगा मान लिजे 75 तो पता है आप कहां पहुँच गए आप तो इस केस में देखे forward rate और spotted का बीच का difference आपका यह कितना बन गया सरी 75 से ज़्यादा होना चाहिए ना 75 से ज़्यादा होना चाहिए तो मान लिजे आपका 80 आजाता है अगर तो देखे यहाँ पे कितने का difference आगया 30 आपको पता है यह जो आपने अभी निकाला है ना इसी चीजों को यह premium है यह premium है इतना महंगा और यह premium है इसी premium को अगर आपको pip time में बोल दिया जाए तो कितना pip है इसी चीजों को बोला जाता है किया swap point अच्छा यह हो गया swap point यह बोला है कि अगर increasing order में कोई swap point मिलता है increasing order में तो वो premium को बताता है यह देख रहां increasing order में यह premium है क्योंकि आपको जब forward rate बढ़ा होगा तब ही ये आपका इस तरीके का situation नजर आएगा positive में अब आप मुझे बताइए forward rate अगर ये छोटा हो जाए कौनसी forward rate अगर ये forward rate को मैं अगर छोटा कर दूँ इसका मतलब difference आपका negative आजाएगा मान लिजे मैंने 0-0 कर दिया तो ये आपका जाएगा क्या पता है minus 0.25 और अब आप देखे इसमें इसमें आपको अभी बताया मैंने क्या कि forward rate का spread ज्यादा होना चाहिए तो forward rate का अगर आप spread ज्यादा रखते हो ना यहाँ पे तो ये मान लिजे अभी भी वही रखते हैं हम लोग 30 point की तो यह देखे 30 point का spread रखोगे तो यह 0.30 जाएगा तो आपको पता है अब यह situation जो है यह बदल जाएगा आपका यह अब इतना नहीं रह पाएगा अब आ जाएगा the forward contract अब देखे यह value बड़ा है इससे क्योंकि negative value छोटा होना अच्छा होता है अब क्या होगा वो कहते हैं कि देखो जी हम तो pip में indicate करके देना है तो भाई differences कितना pip है 25 piece and 20 pip तो आप मुझे बताएगे यह सीधा बोल देगा negative यहटा देगा और बोलता है कि देखो कितना है difference spot and forward का बोलते है कि देखो इतने pip का difference है अब याद रखिएगा यह decrease होता हुआ जाएगा एक ही case में जब यह negative होगा अगर यह negative नहीं होगा तो यह value decrease नहीं होगा तो इसलिए हम बोलते है क्या पता है कि decreasing order का swap point जो होते है इस bank does not quote यह मैं क्या कहना चार अभी बाद में बताता हूँ यहाँ पे कुछ dispute है dispute कहें बता दू एक बार इंटिटूट में इस तरीके से question पूछा है एक तो सबसे पहले something euro cent आपको बता दू जैसे हमने यहाँ पे pip में लिया था न तो swap point कभी कभी आपको पैसे में भी दे दिय जाता है तो यह कह रहा है कि देखो यह हमारा swap point है बोलोगे कैसे तो forward premium लिखा है वही forward premium discount को है तो swap point बोला है हमने question में क्या लिखके दिया है premium है हमारा इतना cent का यह तो पता चल गया कि यह fractional unit में है तो इतना cent है तो कितना euro बनेगा euro का cent है यह dollar का cent नहीं इसलिए लिखके दिया euro का cent है तो ठीक है इसको हम लोग euro में calculate कर लेंगे कैसे calculate करेंगो तो पता है main मुद्दे की बात यह है कि यह decrease कर रहा है और यहां है premium अब हम लोग कैसे adjustment करें क्या इसको discount अजूम करो यह इसको premium अजूम करो institute ने यही same चीजों को दो बार पूछा गया है मैंने यह reference दिया हुआ कि देखो इतने बार institute ने इस line के साथ question पूछा है लेकिन क्या किया है एक बार institute ने premium अजूम करके यह add कि क्योंकि आपको पता है premium अजूम करोगे तो forward rate बड़ा होगा और discount rate अजूम करोगे तो forward rate छोटा होगा तो छोटा होगा तो यह minus करना पड़ेगा forward rate करने के लिए अगर discount अजूम करोगे तो और अगर premium अजूम करोगे तो यह add करना पड़ेगा institute ने एक बार premium अजूम करके add किया है और एक बार जो है discount अजूम करके minus किया है मैंने आपको अपना opinion दिया है कि देखो इस condition में आपको discount लेके अजूम करना चाहिए discount ये मेरा opinion है और आप चाहो तो एक line का note लिख किया जाना कि हम चाहे तो premium भी अजूम कर सकते ये आपके पास choice है अब आते broken period swap point पे क्या होता है कि bank जो होते है आपको swap point forward rate code करके नहीं देता है क्योंकि होता है क्या है देखे किसी इनसान को जरुरत होगा 80 days बादर payment करना होगा या receive करना होगा foreign currency मैं bank में जाता हूँ कोई पूछता है 80 days का forward rate दो कोई कहता है 90 days का forward rate दो कोई कहता है 95 days का forward rate दो तो bank कहता है देखो हम तो परिसान हो जाएंगे अगर ऐसे किसी भी requirement के साथ हमारे पास आ सकता है और हमने बोला था कि forward rate maximum कितने दिन का मिलता है 365 days का तो bank को क्या करना पड़ेगा 365 rate को quote करके अपने notice board पे लगाने पड़ेंगे और अब क्या होगा ध्यान से सुनिएगा कल spot rate बदल जाएगा forward rate भी बदलेगा क्योंकि forward rate आज quote किया जाता है represent करता है वो future को तो आपको पता है अगर calculator आज 500 का है तो कल का rate तो 500 नहीं होगा तो क्या होगा time value को adjustment करो तो 500 से जादा ही होना चाहिए तो यहीं चलता है इंडिया में इंडिया में आज अगर dollar अगर 80 का दिखता है तो आपको 6 महिने बाद 81 का दिखेगा और आज ही एक साल बाद के लिए 82 का दिखेगा क्योंकि यहा time value positive चलता है इंडिया में क्योंकि इंडिया का interest rate बड़ा है US का interest rate छोटा है इस पर हम बहस करेंगे interest rate risk management में यह बड़ा छोटा premium discount की अच्छा वापस आईएगा अब बैंक क्या कहता है कि देखिए हमारे लिए बड़ी मुश्किल है हर एक दिन का exchange rate कोट करना हर दिन 365 rate कोट करने पड़ेंगे हर एक दिन के लिए तो बैंक क्या करता है मन्तली बेसिस पर swap point कोट कर देता है आपको और spot rate दे देता है और आपको पता है swap point क्या है premium discount और कुछ नहीं है यानि कि time value है यह अगर two month का अगर आपको swap point दिया है न तो यह nothing but time value मतलब आज के और कल के rate में difference है और आज के और कल के rate में difference होता है वो time value का difference होता है simple सी बात है तो अब क्या करता है आपको bank कहते कि देखो मैं swap point देता हूं time value तो same ही रहेगा जिसे माल लिजे आज अगर 80 का rate है और future का 81 का rate है तो हम कह सकते है वन रूपीज time value है अच्छा तो जब कल का rate अगर 80 से बढ़के 82 पे चला जाएगा तो हमारा future का rate 83 पे चला जाएगा simple क्या हो गया एक महीं रूपे का time value वहाँ export pad हो जाएगा तो इसलिए bank लोग क्या करते हैं आपको कहते कि swap point में दे देता हूं बार बार अपने export rate बदलता रहेगा आपका forward rate मिलता रहेगा अब मेरे साथ दिक्कत क्या है मुझे जो चाहिए forward rate वो कब का चाहिए मुझे forward rate चाहिए 80 days का अब bank swap point हमें 80 days का देगा नहीं तो हम कहते हम calculate कर लेंगे कैसे calculate करेंगे यही मैंने बताया कि देखो 60 days का swap point दे दिया आपको 90 days का भी देदेगा क्योंकि month basis पे वो code करता है तो यही मैंने बोलाए कि देखे bank जो होता है हमें forward rate code नहीं करता है वो code करता है swap point with spot rate spot rate देता है और swap point हमें normally bank वाले monthly code कर देता है यही मैंने बोला है दो महिने का swap point अब लेवल है 3 month का swap point अब लेवल है आपको 80 days का forward rate calculate करने के लिए 80 days का swap point चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे unitary method यूज़ कर देंगे कि देखो जी 60 से 80 के 60 और 90 के बीच में 60 days का swap point हमें मालूम है 90 days का swap point मालूम है तो हम लोग क्या करते है 60 से 90 के बीच में कितने का time value चल रहा है तो 60 days के बाद 30 days का कितना time value वो ले ले लेते हैं और हमें तो चाहिए था 60 days के बाद कितने दिन का only 20 days का तो 30 days के इतना आगे 20 days का unitary method करके निकाल दो और अब आप क्या करना देखो 60 days के जो time value हो जो आपका है न time value उसमें 20 दिन का time value अड़ कर दो after 60 days है तो 60 days में आप क्या करो यह 20 दिन बाले अड़ कर दीजे यह और यह देखो आपका पहुंच गया 80 days का swap point और जब 80 days का swap point आ जाएगा तो 80 days का forward rate भी आ जाएगा इस तरीके से broken period के swap point जो है न आपको adjustment करना पड़ेगा अब अगला concept अमारता आता है money market and capital market के ठीक है money market and capital market तो क्या है यह बताईए ऐसा market जहाँ पे less than one year की security trade होता है वो है money market और ऐसा market जहाँ पे long term security trade होता है equity preference or that is the capital market खत्म कुछ ही नहीं अब क्या होता है आपने अभी forward contract को sorry आपने अभी future के payment receipt को hedge गिया forward contract यूज करके अच्छा 6 महिने बाद हमारे पास dollar आने वाला है हमें एक काम करते हैं bank में जाते हैं आज ही 6 महिने बाद का rate टाय कर लेते हैं हो गया है जी तो वो आपका एक technique हुआ risk को hedge करने का अब हम क्या कर रहे हैं एक दूसरा technique generate कर रहे हैं जिसमें हम लोग कहते हैं कि 6 मंत बाद की जो amount आने वाले हैं उसको hedge करेंगे लेकिन हम forward rate यूज नहीं करेंगे तो हम क्या करेंगे फिर forward rate यूज नहीं करोगे तो कैसे possible है payment तो आएगा 6 मंत बाद तो जब 6 मंत बाद के जो receipt होगी उसको 6 मंत बाद ही convert कराओगे तो अब अगर कुछ नहीं करोगे आज तो risk आ जाएगा और अगर आज आपने contract कर लिया forward तो फिर आपका तो hedge होई गया हम कहते हैं नहीं हम forward contract भी नहीं करेंगे और हम conversion भी 6 महिने बाद नहीं करेंगे ऐसा एक technique रूंटे है जिसको बोला गया money market hedge यानि कि money market को use करके हम transaction को hedge करते हैं तो इस transaction में हम लोग क्या करते हैं बहुत आसान सा हमने एक concept बताया कि देखो जो six month बाद payment आने वाला है न उसके present value आज loan ले लेते हैं इसकी present value हम लोग क्या करते हैं आज loan ले लेते हैं देखो आपको receive होने वाला था hundred dollar six month बाद उसकी present value आप क्या करो आज loan ले लो बोलो कि loan क्यों ले रहे इसलिए loan ले रहे क्योंकि जब ये payment आएगा न हमारे पास तो हम उस payment को क्योंकि आपको पता है dollar आएगा अगर Mr. India में तो वो hold नहीं कर पाएगा तो बट government यह नहीं कर सकते यह बोला है किसी को payment नहीं कर सकते हैं तो हम क्या करेंगे जब यह हमारे पास आएगा न तो हम इसको as it is इससे हम loan का repayment कर देखो loan का repayment 100 अगर करना है त इसलिए इतना loan low इतना loan low ताकि वो after six month one dollar hundred dollar हो जाए और यहां से जैसे ही payment आएगा इसको हम repayment कर देंगे तो क्या होगा बताएए currency का conversion नहीं हुआ six month बाद का तो जो currency conversion risk था वो आपका risk नहीं हो पाया तो इसका मतलब हमने money market को use करके उस risk को क्या करा हमने खतम कर दिया तो bank use कर लेते हैं हां question में कभी-कभी आपको bank दे देगा कि bank से loan ले लेंगे लेकिन होता क्या है six month का loan normally bank में नहीं मिलता है इसलिए हम लोग money market को use करके हम loan लेते हैं और इसलिए इस technique को money market hedge बोलते हैं अब आपने क्या किया बताएए present value आपने loan ले लिया अब यह amount आज ही convert करा लेना है spot rate पे अब सोचो conversion spot rate पे हो गया कोई risk नहीं है इसी risk को तो आपने बचाना चाहिए था क्योंकि future में तो conversion नहीं हुआ ना तो future में अगर conversion नहीं हुआ तो risk हमारा hedge हो गया अब क्या होता है यह amount आज inflow हो जाता है अब क्या होगा अब इस hedging के technique को आपको comparison करना होगा इस hedging के technique को आपको comparison करना होगा दूसरे technique थाना हमारे पास कि आज जाओ bank में और rate एक टाय कर लो तो जब मैं बैंक में जाके अगर future के लिए rate टाय करूँगा तो forward contract में तो यह inflow जो होता ना यह inflow जो होगा वो तो six month बाद होगा लेकिन इसमें तो आज ही inflow होगया तो दो नो comparable नहीं होगा आज का inflow छे महीने बाद के inflow से comparable नहीं होगा इसलिए money market hedge में हम लोग क्या करते हैं इस amount को हम लोग deposit कर देते हैं तो अब क्या होगा देखो अब यह deposit जिस time पर उड्रा होगा उस time पर हमारा क्या हो जाएगा जितना amount यह उड्रा किया जाएगा यही उड् छे महीने बीट गए उसको अब repay करना पड़ेगा तो छे महीने बाद यहां से भी आ रहा होगा repayment हो जाएगा अब दखिएगा इस पूरे technique के अंदर कहीं पे भी आपका risk involved नहीं है क्योंकि यह आया यह गया कोई cash flow है यह आया यह गया कोई cash flow है यह आया यह गया कोई cash flow है अब देखो गया पूरे process के अंदर सिर्फ यह आपका inflow बनता है this is the inflow under money market है इसको आप लोग क्या करते हो compare करते हो forward contract के साथ और फिर decision लेते हो क्या हम इसको ऐसे बोले जब आने वाला होता है तो हम आज ही उसके पीवी ले ले लेते हैं spot पे convert करा लेते हैं अपने country में deposit करा लेते हैं उड्रवल amount जो होते है money market का inflow हो जाता है जो जो logic हो गरा था वो सारे already यहाँ पे लिखा हो इसको देख सकते हो exactly payable amount के लिए same काम करेंगे payment करना है न तो हम लाके convert करा के payment नहीं करेंगे क्योंकि अगर future में convert कराएंगे तो risk आ जाएगा और वो तो काम हम already करते हैं यह forward contact के अंदर यहाँ क्या करते हैं जितना हमें pay करना है न उसका PV आज bank में deposit कर देते हैं जो pay करना है तो आज यहाँ डाल दो और यह क्या होगा ग्रो करके interest के साथ dollar hundred बनेगा फिर आप यह dollar hundred यहाँ से उड्रा करके सामने वाले को pay कर देना तो 6 मेने बाद का payment भी हो गया currency conversion भी नहीं होगा तो risk भी नहीं रहा तो हम लोग क्या करते हैं उसका PV deposit करना है अब इस deposit के लिए कितना amount आपको pay करना पड़ेगा क्योंकि खरीद के लाओगे तो आपको forward contract के साथ compare करके decision लेना होता है there is the money market hedge यानि कि अभी तक हमने 2 hedging का technique तो पढ़ लिया तीसरा है effect of conversion of same currency at same time both side इसमें मैंने क्या बोलना चाहा है कि होता क्या है कभी कभी हम export भी करते है import भी करते हैं तो हमारे पास पैसे आना भी होता है जाना भी होता है मान लिजिए six month बाद मेरे पास one lakh dollar आने वाला है और six month बाद मुझे 80,000 dollar देना भी है तो अब आपको question में दोनों transaction दे दिया जाएगा आप क्या करोगे आप ये जो dollar hundred one lakh जो आने वाला है उसको जाके बेज दोगे और जो 80,000 dollar pay करना था उसको खरीद लोगे ऐसा काम क्यूं कर रहे हो अभी आपने two a quote apply किया है customer को महंगा खरीदना होता है और customer सस्ता बेजता है क्यूंकि customer खरीदता है ask rate पे और customer बेजता है bid rate पे bid rate होता है छोटा यानि कि ये जो जितना ज़्यादा conversion कराओगे न करेंसी का उतना ज़्यादा आपको loss होगा तो आप मुझे बताए ये one lakh dollar आ 80,000 dollar आपको pay करना था दोनों क्यों conversion कराया नहीं करना चाहिए था क्योंकि आपने सस्ता बेचा और महंगा खरीदा आपको loss हो गया आपको करना क्या चाहिए था जो one lakh dollar आ रहे हैं उसी से आप ओ 80,000 को pay कर दो और जो balance रह गया 20,000 सिर्फ 20,000 को convert कराओ यही सब चीजों को हम कि अगर मान लिजे मुझे exchange का loss होता है तो exchange का loss होगा तो P&L में debit करेंगे मान लिजे मुझे 1000 का loss होता है तो मैं 1000 P&L में debit करूँगा तो 1000 से मेरा income कम हो जाएगा जब 1000 से मेरा income कम हो जाएगा तो हम क्या करेंगे बताइए हम उसके respect में 30% का tax कम pay करेंगे तो अगर कोई ऐस खर्चा जो profit and loss account में debit होता है तो उसकी बज़े से हमारे tax कम payment होता है क्योंकि income कम हो जाता है due to that खर्चा तो अब हम क्या बोले कि अगर कोई exchange loss है तो वो तो profit and loss में allow होता है तो कि वो debit करते हैं हम लोग तो exchange loss अगर 1000 का होगा तो आपका net loss only 700 का होगा क्योंकि उसमें 300 का tax saving हो जाएगा तो मैं यहीं बोल रहा हूँ कि अगर कभी आपको net of tax expenses निकालना है tax के साथ net expenses निकालना है तो जितना expenses को 1-3 करना 1-3 का मतलब 1-0.30 70% कर दीजिए अगर आप 1000 का loss है तो आपका loss only 70% और अगर कोई interest income है कोई तो जगर आपका 1000 का income है तो आपका income only 700 क्योंकि 1000 कम आओगे government कहता है भाई मेरा हिस्सा दो तो मैंने government का हिस्सा दे दिया तो मेरा 70% क्योंकि 1-3 जब भी लिखा जाता है तो decimal के साथ होता है 1-3 का मतलब 70% और tax का मतलब government का portion इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं वहाँ पर adjustment करते हैं अब आता है हमारा cross rate cross rate क्या होता है देखिए बहुत बार क्या होता है हम जाते हैं जिस currency को खरीदने जिस currency का exchange rate चाहिए उस currency का exchange rate नहीं मिलता है तो हम दो different different rate के जो bank का जो rate होता है अलग-अलग currency का उसको equivalent में convert करके एक नया rate निकालते है जिसको cross rate बोला जाता है यही बोला है exchange rate calculated from two or more other exchange rate और दो से ज़्यादा के exchange rate से calculate किया गया exchange rate को लो क्या बोलते हैं आपे cross rate we calculate cross rate when desired currencies exchange rate are not quoted by bank जैसे हमने अपने example में क्या लिया है कि Mr. India ने import किया था उसको payment करना था नेप्लीज रूपीज तो bank में जाएगा नेप्लीज रूपीज खरीद ने बट इसके जेब में तो रूपी है अब होता क्या है bank इनको ये currency का rate नहीं देता है तो ये Mr. India क्या करता है दो different different bank में जाता है उनको ये दो रोट मिल जाता है एक जगह रूपी का डॉलर के साथ और एक बाट डॉलर करने प्लीज रूपीज के साथ अब हो क्या करता है इन दोनों rate को use करके एक rate निकालते हैं उसको बोला जाता है cross rate कहीं prevail नहीं करता है cross rate is only national calculation ये सिर्फ एक calculation है equivalent amount निकालने का ये rate किसी market में prevail नहीं करता है ये जिस दिन भूल जाओगे आगे के question के अंदर concept के अंदर बहुत सारा दिक्कत आएगा cross rate सिर्फ एक calculation है क्यों तो कि आप मुझे बताइएगा आपने ये rate निकाला सोचो bank ने आपको एक rate ये दिया एक rate ये दिया आपने सोचा अच्छा a equal to b b equal to c तो फटा फट कर लेते हैं कि अरे इतने की equal to इतना तो आपने क्या किया रूपीज 65 is equal to नेपलीज रूपीज 104 कर लिया और यहां से एक rate निकल के आगया ये rate कोई quote करके देगा क्या नहीं देगा लेकिन आपका equivalent amount जरूर आ जाएगा अब जब conversion कराना होगा तो transaction कैसे complete होगा बताइए आपने rate तो निकाल लिया लेकिन इस तरीके का rate तो कहीं prevail नह expect में लेकिन Mr. India के pocket में तो dollar भी नहीं है तो dollar खरीद के लाएगा और फिर dollar देगा और तब उसके बाद यो dollar खरीदने के लिए रूपी गया होगा तो देखो कट-कटा के क्या होता है ये आया ये गया ये eliminate हो जाता है तो net में इनके पास यहां से एक rate बन के आएगा उससे equivalent amount आजाएगा ठीक है अब question में क्या होता है तीन चार exchange rate दे दिया जाता है हम लोग कैसे cross करेंगे ओके वो cross जो करोगे सिर्फ एक mere calculation है वो कहीं भी आपको prevail नहीं करेगा अगर transaction complete करना है तो इसी तरीके से आपको move करना पड़ेगा तो हम लोग क्या करते देखो अब ये जो calculation ह इसको हम लोग जो अपना करते देखो cross rate पढ़ने का सबका अपना तरीक है हम लोग LHS RHS की equation बना के पढ़ते है जैसे कि हमारा अगर यही exchange rate दिया गया है तो हम इसको ऐसे पढ़ेंगे कि देखो जैसे theoretically हमने पढ़ाता है इस तरको पढ़ सकते है रूपी पर डॉलर तो दे आपको दो रेट दिया गया है वैसे जब आपको एक्जाम में आता है तो तीन रेट दे दिया जाता है या तीन से जादा दे दिया जाता है तो हम लोग क्या करते LHS RSS का equation बना के पढ़ते है कुछ बच्चे जो होते हैं अपने हिसाब से अलग-अलग तरीके से पढ़ता है आप देख लिए जैसे भी पढ़ो कोई फर्क नहीं बढ़ता है आपका result आना चाहिए लेकिन एक चीज और याद रखिएगा अभी तक exam में तीन exchange rate के साथ question पूछा गया है आप किसी भी method से पढ़ो आप 4 exchange rate डालो और तब एक rate निकालो और अगर वो निकाल पा रहे हो इस लेकिन 4 market का rate देदो और अगर आप नहीं निकल पा रहे हो तो आपका पढ़ा हुआ टेकनीक जो है वो ठीक नहीं है आपको बदलना पड़ेगा सुधार करना पड़ेगा चलिया यह वापस तो हम लोग कैसे बनाते लेसे 4SS के question देखो हम कहते देखो यह जो हमारा rate था ना यह वाले यह वाले इसको हम लोग यूज करके दो तरीके से rate बना सकते या तो हम base currency rupee 1 का something NPR निकाल सकते हैं और यह एक rate ऐसे भी बना सकते हैं कि हम लोग NPR को साथ 1 लगा दे NPR क्या कर दे 1 लगा दे यानि कि दोनों काम कर सकते हैं तो हमने यहीं बोलाए कि हम लोग equation बना रहे हो यह NPR पर रुपीज निकाल रहे हो आप दोनों तरीके से निकाल सकते हो है न मैं यहीं बोलाए कि देखो रुपी पर NPR निकाल रहे हो एक NPR के लिए तो NPR को base में रखना याद रखिएगा यह हमारा जो desired rate जो चाहिए और आप आप क्या करना दिये हुए exchange rate से आप equation बनाओगे कैसे बनाओगे देखो रुपी है रुपी ले लेंगे हम लोग उपर अब इसके साथ यह है जो निका हो रहा था हमारे case में dollar eliminate हो रहा था dollar को दो बार quote किया गया था तो exchange rate में जिसको दो बार quote किया जाएगा न वो eliminate होने वाला rate है यह वाला देख रहे है तो रुपी हमने रखा क्योंकि हमें रुपी NPR का rate चाहिए था तो numerator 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 माच करा दिया अब denominator में क्या रखे देखो रुप रुपी के साथ किसका rate दिया गया है हमने देखा कि रुपी के साथ dollar rate दिया गया है तो dollar ले लिया और dollar बेना सोचे हुए हमने उपर ले लिया तो यह cut हो जा Lorилось हो जाता है तो रूपी पर NPR देखो रूपी NPR LSS RSS equation match हो गए इस तरीके से अगर आप matching करा के अगर cross rate calculate करोगे तो कभी आपको mistake नहीं होगा चाहे 4 rate हो चाहे 5 rate हो बस आपको ध्यान क्या रखना है यह अगर base में जो आया है वो base में अपने आप आपको अपने तरफ से उपर रखके eliminate करने के तरीके से सोचने पड़ेंगे अब यह क्या rate हुआ देखो इसके base currency NPR इसके base currency है dollar अब आपको यह चेक करना है कि दिये हुए exchange rate में किसका rate है क्या dollar one का rate है हाँ दिया हुआ है तो आपका यह आजाएगा 65 देखो यह क्या आप इसको reciprocal करके निकाल सकते हो न तो हमें चाहिए 1 NPR का rate 1 NPR का नहीं दिया गए तो 1 divided by 104 तो 1 divided by 104 इस तरीके से हम लोग rate calculate कर सकते हैं तो यह अगर LSH RSS का equation बनाते हो अगर आप तो क्या फाइदा होता है कि आपको 3, 4, 5 जो भी rate दिया जाए सारे आपका काम आ जाते हैं यह तो था single quote में अगर 2A quote होगा तो सब कुछ same रखोगे सिर्फ आपको क्या करना है bid rate के लिए और ask rate के लिए same काम दो-दो बार करना है बस यह आपको ध्यान क्या रखना है equation बनाते time कि equation बनाते time यह जो है न यह है pound का bid rate अगर साफदानी रखोगे तो फिर यह equation बन जाएगी और 3-4 जो भी rate आएगा आपसे cross हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है बहुत बार क्या होता है हम रूपी पर N निकालते हैं या कभी-कभी N पर रूपी निकाल भी सकते हैं जब अगर आप रूपी पर N निकाल रहें तो आपकी equation की शुरुवात रूपी से होगी अगर आप N calculate कर रहें तो शुरुवात N से होगी अब याद रखिएगा N के साथ क्या रखोगे depends upon the given exchange rate तो वो आप calculation करके इस तरीके से cross rate calculate कर लेते हैं identification of cross rate मतलब क्या होता है कभी-कभी आपको जो exchange rate दिया जाता है उसमें से यहीं नहीं find out करबाते हैं हम लोग कि किस-किस currency का cross rate निकल के आएगा आपको पता है जो currency दो बार quote करेगा वो एक market में खरीदा जाएगा दूसरे market में बेचा जाएगा eliminate होके जो बचेगा वो हमारा cross rate आएगा यानि कि अगर इस दो rate को हम लोग cross करें तो क्या होगा बताएगे यहां pound pound eliminate हो जाएगा तो dollar और रूपी का rate आजाएगा simple यानि कि पहला दो rate को हम लोग अगर cross करें bank one और bank two का तो किसका cross rate आएगा dollar and रूपी का इसी तरीके से अगर आप इस तीन को cross करते हो तो किसका rate आएगा तो देखो इस तीन rate को अगर cross करता हो तो dollar dollar eliminate होगी pound pound eliminate होगी तो एन और रूपी का rate आजाएगा यही बोल रहे हैं एन और रूपी का rate ला इंतर-bank transaction, merchant transaction ये क्या होता है जब एक bank दूसरे bank के साथ deal करता है तो wholesale rate पे deal करता है और जब एक bank customer के साथ deal करता है तो retail rate पे deal करता है ब बोलोगे हाँ ठीक है तो अब मुझे बताए आपको पता है कि जो wholesale rate बाटा ह्वे जो Next सोर्च होता होटा है हर यह करता है अब हम आपको ये बता रहें कि अगर question में wholesale rate दिया गया हो तो retail rate कैसे निकालोगे मतलब interbank rate दिया गया हो तो आप merchant rate कैसे निकालोगे क्योंकि retail rate को आप merchant rate भी बोलते हो ठीक है और ये है आपका interbank rate एक bank दूसरे bank के साथ deal करता है वो interbank rate एक bank जो customer के साथ deal करते हो merchant rate जो एक bank दूसरे bank के साथ deal करता है वो आपका four digit में होता है यह रहा यह रहा up to four digit लेकिन इस तीजों को जो institute जो है वो follow नहीं करता है तो हम भी भूल जाते हैं कैसे समझ लेते हैं जो भी कुछ बताया है वो सिर्फ theoretical है सिर्फ paper पे होता है बांकि और कुछ नहीं करना है अच्छे यहाँ पे एक और भी चुछ लिखा है as per fede rule settlement of all merchant transactions shall be affected on the principle of rounding of the rupee amount to the nearest whole rupee without पैसा इंडिया में आपका two digit भी नहीं मिलता है नॉर्मली customer के साथ जो deal करते हैं हम लोग क्या करते हैं decimal के बाद two digit में मतलब यह कुछ क्या हुआ कि 80.20 में आपको rate code करना चाहिए लेकिन fede ने rule बनाया कि देखो यहाँ पे customer के साथ deal करोगे न तो सीधा rounding up करोगे sorry rate तो यही रहेगा लेकिन आपका last में जो rounding up आएगा न रूपी amount आएगा ठीक है principle of rounding up of the rupee amount to the nearest whole rupee आपको nearest whole rupee में आपको amount settlement होंगे खरीदा बैचा जाएगा fraction नहीं मिलेगा आपको अच्छा अब रहा सवाल की इन दोनों के बीच में क्या difference है retail rate और interbank rate की बीच को जो difference होता है उसको exchange margin बोला जाता है और exchange margin जो होता है bid rate में से minus किया जाता है और ask rate में margin plus किया जाता है क्यों किया जाता है यह logic यहाँ पर हमने लिखा हुआ है यह तो सबको समझ आता है इसमें कुछ लोगों को थोड़ा सा दिक्कत रहता है तो मैं आपको बता दू क्या होता है देखे आप customer हो आप मेरे पास one lakh dollar लेके आए मैं bank हूँ आप customer हो मेरे पास one lakh dollar लेके आए मैं क्या rate दू यानि कि retail rate क्या होना चाहिए dollar खरीदने का bid rate क्योंकि मैं dollar खरीद रहा हूँ मैं bank हूँ तो मैं किस rate खरीदू तो सोचिएगा आप से जो मैं dollar खरीदूँगा वो मैं क्या करूँगा सोचना थोड़ा ध्यान से मैं bank हूँ मैं bank हूँ मैं आपसे जो hundred lakh dollar खरीदेगा हूँ मैं इसको क्या करूँगा क्या मैं दूसरे customer का इंतिजार करूँगा अब वो दूसरे customer आने में अगर one month लगा दी तो क्या मैं one month यह dollar hundred lakh लेके मैं बैठा रहा हूँ क्या इतना fund block करके यह possible नहीं है तो हम इसको क्या करते हैं आप आपको जो rate quote करूँगा और क्या उससे ज्यादा या कम सवाविक सी बात है मेरे जेब में अगर 65 यह मैं बैंक हूँ मैं अभी बैंक हूँ यहां हूँ मैं मैं यहां हूँ जब मेरे जेब में 65.25 आएगा तो मैं आपको जो pay करूँगा आपको जो pay करूँगा तो मैं उससे क में से माइनस किया जाएगा और आस्क रेट में एक्सेंज मार्जिन को एड करके तब मर्चेंट रेट बडाओंगे इंटर बैंक को यूज करके ओके next concept है हमारा post shipment credit and transit period adjustment on the forward contract यह newly inserted concept है यह पहले से syllabus में नहीं था ना कहीं पर study mat में ना कहीं पर question ना कोई RTP MTP कहीं कुछ नहीं था recent past में भी एक question डाला था post shipment credit और जो transit period का adjustment है वहाँ से question डाला गया था तो कुछ एस्टेंट परेशान थे कि हमने यह नहीं पढ़ा ति यह out of the syllabus है कहां से पढ़ोगी कुछ पर से किसी ने पढ़के ही नहीं गया था यह simple सी बात है क्योंकि यह था ही नहीं syllabus में यह खास करके क्या है कि यह post qualification यह course है जिसमें इसे आपको उसमें एक module है theory and practice of the forex and registry management वहाँ से वो concept उठाकर वहाँ से question डाला था institute ने तो new concept है लेकिन बहुत ही आसान है इसको बस एक इस तरीके से समझना है देखे इसको क्या है कि जब कोई party export करता है suppose एक Mr. India ने कुछ सामान export किया है तो आपको पता होगा export import जो है वो LC के तहत होता है यानि कि उसमें letter of credit का involvement होता ही होता है क्योंकि अगर मैं मान लिजे कि foreign के party हमें अगर payment नहीं करेगा तो हम क्या कर लें यसे आप देखते हो विजय मालिया नीरव मोदी जो भी यहाँ पे अगर कोई भी fraud करते तो सबसे पहले country change कर देता है क्योंकि उनको भी पता है एक country से दूसरे country में control करना असान नहीं होता है तो exactly इसी चीज़ों की वज़े से क हम कहते हैं जब कोई सामने वाले दूसरे country के party को हम कुछ भी सामान बेचते हैं तो हम उनके banker से assurance ले लेते हैं कि देखो तुम अगर payment नहीं करोगे तो तुमारे banker मुझे देगा यानि कि उसके banker मुझे guarantee देता है मैं exporter हूँ मैं कोई सामान बेच रहा हूँ तो उसके bank जब तक मुझे assurance ना दे दे कि time पे payment मिलेगा सारे payment मिलेगा तब तक मैं उसको सामान नहीं भेजता तो यह जो उसके bank से मुझे एक credit document आता है कि यह document आता है कि हाँ उनको आप सामान भेज सकते हो मैं आपको guarantee देता हूँ कि payment time पे आ जाएगा तब हम सामान भेजते तो उस bank ने ज लेटर यफ क्रेड़ी पे अगर कोई सामान हमने भेजा है इसका मतलब इतना तो clear है कि हमारे payment time पे आ जाएगा यह तो clear है अब यह payment आएगा कब? due date के बाद मान लेजिए हमने 60 days के उधार पे सामान भेचा हुआ है कितने दिन के उधार पे? 60 days के उधार पे हमने सामान पहुंचने में ही बहुत जादा time लग गया। सब सोचो कि मेरे सामान पहुंचने में तीन मेनलग गये। तो क्या लगता है उसके पास सामान पहुंचetaan और प्यांट करतेगा नहीं करे इसका मतलब क्या हुआ कि कहीं न कहीं वो जो 60 days okay हो कॉंट करता है न वो आपको सामान पहुँचने के बाद वो हमें payment करता है अब होता क्या है देखो कि मैं जब कोई सामान export करता हूँ तो जो customer है उसके तक पहुँचने में कितने दिन लगेंगे सोचने वाली बात है जैसे मैं courier करता हूँ जब मैं कूरियर करता हूँ तो क्या देखता हूँ कि किसी एस्टेंट को टू डेज में भी पहुंच जाता है और किसी एस्टेंट को पांच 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 छे शे दिन भी लग जाता है सुनिए अब अब मैंने कूरियर करा किसी एस्टेंट को बुक्स भेजा है और वो मेरे स परसल है उसकी जो dispass timing होती है वो हो सकता है courier services की जो transport facility है कब arrange हो पाया कभी जल्दी arrange होता होगा कभी तुरा late एक दो दिन हो गया होगा उस हिसाफ से time delay हो जाता है क्या exactly यही situation इस case में भी arise हो सकता है हाँ यह case में arise हो सकता है तो अब सोच यह मैंने बेजा उसको सामान अब उनको कितने दिन में पहुंचेगा transit में कितने दिन लगेंगे मैं देखता हूँ मैं US सामान बेजता हूँ कभी यह सामान पहुंच जाता है 30 days में कभी यह सामान पहुंचता है 10 days में अब मैं कहता हूँ कि मुझे कैसे पता मैं क्या करूँ अब मुझे खुद नहीं पता है क सामान कितने दिन में उनके पास पहुंचेगा इस uncertainty में मुझे यही नहीं पता है कि payment कब आएगा जैसे सोचो मान लिजे अगर उनके पास 10 days में सामान पहुंच जाता है तो मोटा मोटा 70 days में मेरे पास payment आजाएगा अगर उस सामने वाले के पास अगर 30 days में सामान पहुंचता है तो मेरे पास 90 days में payment आएगा अब इसका मतलब payment कब receive होगा यह uncertain है जान से रुखिएगा जो payment कब आएगा यह हमारे लिए uncertain है क्योंकि हमें यही नहीं पता है कि सामान उसके पास कब पहुंचेगा इस condition में क्या होता है अब आपको forward contract करना है जान से सुनिएगा यह जो exporter है इसको forward contract करना है अब वो forward contract कैसे करे उनको यही नहीं पता है कि payment कब आएगा इसलिए यहाँ पे जब हम bank के पास जाते हैं तो bank कहते हैं कि भाई आप यह बताओ कि payment कब आएगा हम कहते हैं हमें नहीं पता कब आएगा हो सकता है 70 days में आजाए हो सकता है 80 days में आजाए हो सकता है 90 days में आजाए तो कहते हैं चले एक काम कर मोटा मोटा तो बता सकते हो हम कहते हैं मोटा मोटा बोल सकते जैसे अगर मान लिजे मैं courier गरता हूँ मेरे को two days भी लगता है और मेरे को six days भी लगता है courier को वहाँ destination पर books पहुचने में तो मैं student को कह देता हूँ कि मोटा मोटा देखो approximately four days में तो आपको पहुच जाएगा तो कभी four days से पहले भी हो जाएगा कभी four days से बाद में भी हो जाएगा यानि कि मैंने सामने वाले को क्या बोला कि देखो मोटा मोटा जो है न 80 days में मेरे पास payment आ जाएगा हो सकता है 70 days हो जाए हो सकता है 90 days आ जाए लेकिन average में मोटा मोटा हम 80 days बोल सकते अब आप सोच के देखिएगा जब आप बैंक में जाते हो forward contract करने कि आप मोटा मोटा date से आप forward contract कर सकते हो गया क्योंकि आपको पता है commitment कर लिए अपने आपका निशुनेंगे आज जाएंगे बैंक में हम अगर आज एक rate ताई कर लेंगे अगर आज एक rate ताई करेंगे तो उस date पे आपको उस contract को execute करना पड़ेगा और सामने वाले से अगर payment नहीं आया तो कैसे contract को execute करो तो सोचने वाली बात है तो ये जो मुसीवते हैं इसी मुसीवते से जहलने के लिए ये सारे concept जो है यहाँ पे बनाया गया है इसके लिए आपको कुछ फड़ई का rules है वो सारे चीजों को यहाँ apply करके इस situation है इस situation को tackle किया जाएगा तो क्या है आब एक एक करके पढ़ते पहले situation तो आपको समझ आ गया आ गया यहाँ पे post shipment credit मतलब क्या हुआ कि हम जब सामान भेज देते हैं जब हम सामान भेजते हैं तो उसके बाद इतना तो clear है कि पैसे आएगा क्योंकि बैंकर ने assurance दिया है तो अकर वो party ना भी दे तो बैंकर से तो पैसे आएगा तो हम क्या करते हैं इस export से जो receivable है न उसके basis पे अपने bank के पास जाके न हम कुछ loan ले लेते हैं banker भी हमें loan दे देता है और यह secured है यह कहीं नहीं जानने वाला है पैसे क्यों क्योंकि उसके सामने वाले party के banker ने हमसे क्या किया है assurance दिया है मुझे मतलब payment आएगा confirm है और एक bank उस bank के assurance पे भरोसा करता है तो कहते है चलो safe है चलो सस्ते rate पे आपको loan दे देते है तो यही है low interest loan है जैसे देखते हो आज के rate पे housing loan जो होते हैं सबसे सस्ता होता है क्यों पता है क्योंकि bank को पता है घर तो कहीं जाने वाला है immobile property है इसलिए वो सबसे सस्ते rate पे आपको loan दे देते है fix deposit से थोड़ा सा जादा बढ़ा लो 0.5% आपको home loan मिल जाएगा आपको तो क्यों क्योंकि वो secured है तो यही चीज़ है कि low interest rate पे आपको क्या किया गया है यहां के banker ने आपको थोड़ा सा advances दिया है या loan दिया है किसके basis पे वो जो आपके जो export है export के basis पे यही बोलता है interest or advance provided by the bank to an exporter for the period from the date of extended credit after the shipment of good to the realization of export proceeds जब आपके पास उदर से export से पैसे आ जाएगा तब आप मुझे repayment कर देना इस period के लिए कुछ अगर loan लिया जाए इस loan को बोला जाता है post shipment credit निए आपका transit period बोला गया है कि देखो य average period है बस इसको थोरा ध्यान रखना है बांकि आपको उसे ज़्यादा कुछ पढ़ने की जुरत नहीं है यह average time period है किसी दूख के बीच में क्योंकि कभी छोटा कम period लगता है कभी ज़्यादा period लगता है यह average time period को हम लोगों यहां क्या बोला है transit period बोला गया वो कहते कि इसका है यह जो आपको language यहां दिख रहा है यह मेरा language नहीं है वही जो आपका क्या कहते है जो post qualification वाले treasury management and treasury and forex management वाले जो course है उसके book में लिखा है it is not confused with the time taken for the arrival of the good side of the destination कहने के लिए आपको कहते है कि जब समान उसके destination पहुंसते है उसके time period के साथ आपको confused नहीं होना है यानि कि bill को जब negotiate करने जाते है और जब bill proceed होता है उस period को समझना लेकिन एक ची याद रखना है कि आपके लिए average period है यह ध्यान रखिएगा फिर अब क्या आ रहा है बात में इसमें rounding of की बात आ रहे है मैंने अभी बताया था आपको कि मान लेजे जैसे हमने बोला कि हमारा transit period मान लेजे minimum days 10 है और 30 है और इसको divided वे कर दिया हमने 2 यह कितना आ गया हमारा 20 days का तो यह 20 days का जो time period है यह हमारा transit period है तो अब इसमें क्या हो रहा है देखिए मैंने के example के साथ इसको समझाए फिर समझाता हूँ यह क्या कहने की कोसिस क्या है कि देखो आज हमारा 15th January यह मान लो 25th January है ABC exporter submitted a 60 days bill for 1 lakh under the irrevocable LC for negotiation इसके लिए क्या गया है और फिर कहते है transit period is 25 days यानि कि इसका मतलब जब आप bill को negotiate करने के लिए जा रहे हो तो bills का तो time period कितना है बताए यह submit कि आपने 60 days का bill मतलब उधार period जो है 60 days का है लेकिन इसमें transit period 25 days का है आपको पता है कि यह transit period जो वो average है और वैसे बतादू फेड़ाई ने भी एक standard transit period दे रखा है आपको वो transit period 25 days का फेड़ाई ने लिखके दिया है आपको कि देखो on an average आजके rate पर हम यह zoom करके चलते कि 25 days का transit period होता ही होता है तो क्या मैं यह zoom करके चलू 60 days का जो time period है और 25 days इसमें extra लग सकता है इसका मतलब 85 days पे मेरे पास पैसे आएगा लेकिन अब याद रखिएगा यह accurate date नहीं है जितने दिन में मेरे पास पैसे आएगा अब मैं कौन सी forward rate से deal करो हमें पता है कि forward contract जब मैं bank से करने जाओंगा तो commitment करो अग आपने आपका नहीं सुनूँगा तो उस case में क्या करते बताए हमारे को पता है कि यह payment 80 से पहले भी आ सकता है 85 days से बाद में भी जा सकता है एक काम करते पहले 85 days date कहां पहुँचाता है यह इस पैसे आ जाना चाहिए लेकिन आपको पता है कि आ भी सकता है नहीं भी आ सकता है क्योंकि यह जो 25 days था वो हमारा average time period था तो मुझे पता है कि हमारा receipt इससे पहले भी हो सकता है actual और हमारा receipt जो है इसके बाद भी जा सकता है actual तो bank क्या कहता है आप देखिए exact 20th April का forward contract करने का क कोई फायदा नहीं है तो bank क्या कहता है चलो देखो मैं आपको एक काम करता हूँ या तो इससे पहले वाले जो rate है इससे पहले वाले forward contract कौन सी होगा पताएगा March end तो या तो आपको मैं March end का contract करवा देता हूँ या आप क्या कर लो April end का contract कर लीजिए और ये bank आपको offer करता है कि या तो March end का contract करो या April end का contract करो exact 20th April का contract करने का कोई फायदा नहीं है क्योंकि exact इतनी में आपका payment आएगा नहीं यह uncertainty है बैंक ने क्या करा पता है कहते कि देखो ये rate apply करोगे ये rate apply करोगे ये मैं आपको बताता हूँ bank हमेशा आपको favorable rate लेता है favorable rate लेता है मतलब क्या हूँ देखो आज यहाँ पे bank बैठके ये सोच रहा है कि March की क्या rate चल रहा है अप्रेल का क्या rate चल रहा है export rate मालने जे 75 का है उसने क्या देखा कि March का जो future है न March की जो forward contract premium पे चल रहा है मालने जे premium पे code कर दिया गया तो ये दे दिया 77 और April का दे दिया मालने जे 78 का इस तरीके का forward rate चल रहा है इसमें 2 रुपीज का premium है March तक के लिए 2 रुपीज का time value है और April तक के लिए यहाँ पे 3 रुपीज का time value है Bank को पता है एक्सपोर्टर से जब पैसे आएगा तो आप बेचोगे आपके पास जब एक्सपोर्टर से पैसे आएगा तो आप बैंक को बेचोगे Bank क्या करेगा बताए यह खरीदेगा क्योंकि 24 बैंक उसने क्या किरा फेड़ई ने ये बता दिया कि देखो या तो ये रेट लेना है क्योंकि know कॉइ put निक कब आएगा तो बैंक के favor में जो rate होता है उस rate करा दिया गया तो आप मुझे बताइए कौन सी रेट पर जाएगा अगर यह मा सरी यह क्या कहते देखो डॉलर बैंक को खरीदना है कहते है रहे मेरे पास च्वाइसन इन दोनों में से कौन सी खरीदू तो मैं कितने पर खरीदूंगा डॉलर 77 पर तो बैंक यहां पर क्या फड़े ने क्या लिखा देखो कि अगर करेंसी पर कोट किया गया हो तो लोवर मंथ में राउंडिंग आफ करना यह देखो एकॉर्डिंग टु फड़े इफ फॉरंड करेंसी कोटे ना प्रीमियम अभी प्रीमियम पर कोट किया गया था आपको इस पॉर्टेट से फ्यूचर ज्यादा पे था देन पीरियड विल बी होगा एक्सेंज रेट मतलब आपका यह 77 नहीं है आपका यह दिसकाउंट पे कोट किया गया है मतलब आने वाले टाइम पर आपको दिखता है कि यह ससता है मान लिजे यह आपका जाता है 72 पे 71 पे क्योंकि जब discount पे quote किया जाएगा तो Mars तक का जितना discount होगा उससे ज़्यादा discount आपको कितने तक का दिखेगा आपको यह April तक का दिखेगा ठीक है तो इस तरीके से आपको क्या करना है कौनसी rounding up कर देना है इसमें इसमें आपको rounding up करना है lower क्योंकि अभी भी आप खरीदने चाह रहे हो आप सस्ता खरीदना चाहोगे तो कहते है यह आपके लिए favorable है तो अगर discount पे quote किया गया हो तो उस case में आप higher month पे rounding up करना यह rounding up का rule हो गए यह आपका transit period हो गए यह post shipment credit है जब आपको question solve करने जाओगे तो आपको clear हो जाएगा कि हम क्या कहने की कोसिस कर रहे है अब आता है अगला concept exchange rate determination थेरी जिसमें आपका exchange rate कैसे determine करते हो जैसे अभी हम लोग कह रहे थे कि आज का rate 80 का है तो 6 month बाद का rate क्या होना चाहिए एक साल बाद का rate क्या होना चाहिए तो अगर इस तरीके से अगर आप सोचते हो क्या होना चाहिए तो आज आपको forecast करना पड़ेगा तो forecast करने के लिए हमारे पास interest को base बना सकते हैं और हम लोग inflation को base बना सकते हैं अगर interest को base बनाओगे तो interest rate parity theory inflation को base बनाओगे purchasing power parity theory और अगर हम लोग इन दोनों के बीच में relationship देखे कि interest और inflation में क्या relationship बनता है तो वो international future effect तीन तरह का theory है exchange rate determine करने का अच्छा IRPT क्या कहता है कि देखो दो country के बीच का जो exchange rate है वो interest rate से decide होता है जिस country का interest rate बड़ा होता है वो depreciate करता है जिस country का interest rate बड़ा होता है जिस country का interest rate छोटा होता है वो depreciate करता है छोटा होगा सारी छोटा होगा तो depreciate करेगा दो country के बीच के जो interest rate का difference होता है उतना आपका approximate premium discount होता है मतलब क्या हुआ अगर इंडिया में rate चल रहा है सारी यूएस में rate चल रहा है 3% का और इंडिया में rate चल रहा है मान लिजी आपका 7% का तो कहते देखो ये currency depreciate करेगा ये currency appreciate करेगा और दोनों currency की जो appreciation depreciation है वो interest rate differential होगा मतलब कितना 4% का आपका interest rate differential होगा यह मैंने बोला है Interest rate का जो difference होगा approximately क्योंकि आपको पता है एक currency जितना सस्ता होगा दूसरा currency उतना महंगा नहीं होता है क्यों नहीं होता है आपको ये पता है क्योंकि जो base होता है वो बदल जाता है लेकिन approximate तो बोली सकते हैं तीसे लिए बोला है कि देखो approximately 4% से ये currency depreciate करेगा 4% से ये currency approximately depreciate करेगा अच्छा और जो आपको forward rate निकालना है तो forward rate आता है देखो spot rate multiply way दोनों country के interest rate का proportion इससे आप लोग क्या कर सकते हो forward rate आप निकाल सकते हो अब रहा सवाल कि ये formula क्या कहना चाहता है बहुत आसान है कहते देखो parity का मतलब समझ आता है parity यानि कि दो चीज हमारे parity पे है दो चीज parity पे होने का मतलब है दोनों का चीज इधर जाना इधर जाना दोनों अगर हमारे लिए same है मतलब parity पे क्या होता है देखिए US में कितने percent का rate चल रहा है 103 मैं थोड़ा सा चलो यहीं पे कर देता हूँ कोई बात नहीं तो अगर कोई US में borrowing deposit करेगा आज तो एक साल बाद क्या होने वाला है बताईएगा वैसे एक काम करते है जो हमने नीचे example लिया होगा वही ले ले लेते है 2% और 6% लिया गया है तो ठीक है same amount आपका match कर जाएगा 2% है 6% चलो यहीं पे इधर ही बात करते हैं इधर क्या है उधर भूल जाए यहीं थोड़ा space जादा है यूएस में चल रहा है 2% इंडिया में चल रहा है 6% कोई इंसान अगर इंडिया में लोन लेता और यूएस में लेता आपको पता है कि अगर exchange rate हमने रखा हुआ है 65 का मालनीचे 65 का rate चल रहा है तो क्या होगा देखो यूएस में dollar one borrowing deposit करना और इंडिया में रूपी 65 borrowing deposit करना दोनों का मतलब एक है हाँ अब मुझे बताइए इंडिया में अगर किसी ने 65 रूपी का अगर loan लिया होता है deposit क्योंकि दोनों को अगर में same चल रहा हो तो इसका future value कितना पढ़ता है 1.06 और यूएस में अगर किसी ने एक dollar borrowing deposit किया होता है तो इसका amount कितना पढ़ता है 1.02 तो अब आप मुझे बताइए ये amount जो होगा ये अगर दोनों equal हो जाए तो parity पे यही कहता है parity आपको पहले से बोलते आ रहे हैं कि क्योंकि एक currency महंगा होता है क्यों एक discount होता है तो depend करता है कि आपको क्या कहना मतलब parity पे कब आओगे parity पे तब आएंगे जब वहां का future value यहां का future value दोनों same हो जाता है अच्छा तो same कैसे हो जाएगा ये देखो dollar 1 multiply by 1 plus 0.02 अगर इसको equal करते हो रूपी 65 multiply by 1 plus 0.06 ये आपका equal होता है तो आप मुझे बता सकते हो dollar 1 का rate क्या बनेगा आप बोलोगे देखो 65 multiply by 1 plus 0.06 divided by 1 plus 0.02 simple यही चीज हमने यहां पे देखो आपको formula के अंदर दिया था कि देखे spot rate multiply by 1 plus rupee rate ये रहा 1 plus rupee rate divided by 1 plus dollar rate ये रहा आपका 1 plus dollar rate तो आप मुझे बताईए आने वाले rate कैसे ऐसे निकल गया हमारा हाँ गया आपको एक और भी चीज पता है कि future का rate आप dollar का निकाल रहे spot rate multiply by आपको पता है ये जो आप निकाल रहे ने ये premium public discount है ये जो value है न ये premium public discount का value है बोलोगे कैसे ये देखो 1.06 divided by 1.02 ये value आ रहे है आपका 1.0392 इसको आप multiply करें 65 से और ये आपका dollar का rate आ रहे है आपको पता है इसको आप थोड़ा सा एक काम करें segregate करके देखिए 65 इसको ऐसे करते है multiply by 1 plus 0.0392 है न तो ये 65 इतना आ गया और plus क्या करेंगे 65 multiply by 0.0392 ये इस तरीके से हम बोल सकते हैं कि आप 65 को 3.92 परसंट से बढ़ा रहे हो तो क्या मैं बोलू कि 3.92 परसंट का exact premium discount है अब ये आपने थोड़ा दिर पढ़ा कि interest rate का difference जो है that is the approximate premium discount लेकिन accurate premium discount कितना है 3.92 परसंट का अच्छा जो 4% approximate था ये accurate है क्योंकि आपको पता है जो dollar का rate आपका 65 का था पहले वो dollar का rate अब आप 65 को कितने से बढ़ा रहे हो आपको पता है जब आप रूपी के quantity बढ़ाते हो तो dollar appreciate हो रहा होता है तो dollar हमारा appreciate हो रहा है 3.92 परसंट से ये 3.92 परसंट कैसे निकाला इन दोनों के proportion के साथ तो क्या मैं ये बोलू कि ये जो आपने अभी rate निकाला है जो भी rate आता है आपका यहां से कितना rate आता है चलो rate निकाल भी देते हैं हम लोग 65 multiply by 1.06 divided by 1.02 ये rate आ रहा है हमारा 67.549 आप मुझे बताइएगा क्या यही rate हमें bank quote करके देगा क्या देखो यही सब चीज हमने यहां पर calculation करके दिया आपको कि देखो इस तरीके से calculation करके दे दिया है और आपको जो भी यहां पर example है इसी को मैंने यहां पर diagrammatical represent किया कि देखो यहां पर कोई loan लेके आता हो इंडिया में और इंडिया में अगर deposit करे और वो 6% कमा के वापस लेके जाए और इसका जो repayment है exactly 102 हो जाए कुछ भी जेब में ना बचे यानि कि दोनो amount equal हो जाए यह देखो यह जो हमने rate सोचा है अभी this is the fair rate यह fair का मतलब क्या है यह उचित है parity पे यह होना चाहिए और अगर parity वाले interest rate और exchange rate अगर market में prevail करे तो किसी भी party को फाइदा और नुकसान नहीं हो सकता है जैसे बहुत बार क्या होता है हम यह सोचते है कि हम US से loan ले देते हैं और इंडिया में invest कर लेते हैं क्योंकि आपको दिख रहाता न US में 2% का interest rate चल रहा है इंडिया में 6% चल रहा है आपके दिमाग में आएगा सर हम US से loan ले देते हैं इंडिया में deposit कर देते हैं पताओ 4% कमा लेंगे नहीं कमा पाओगे क्यों नहीं कमाओगे क्योंकि जब आप वो currency वापस लेके जा रहे होगे ध्यान से सुनिएगा अब यह आप कहते हैं कि सस्ता currency जिस country का interest rate चोटा होता है क्यों depreciate करता है सुनिए आप वहाँ से borrowing करके यहां लाए 4% extra कमा लिया आपने क्योंकि 2% पे loan लिया इंडिया में 6% पे आपने deposit किया 4% extra कमाया अब जब आप वापस जाओगे न तो आपको dollar खरीदना पड़ेगा सुदिएगा dollar खरीदना पड़ेगा अब क्या करते हैं आप जो 4% कमाये थे ने इंडिया में आके अब ये loss हो जाएगा अगर dollar 4% से महंगा हो जाए क्योंकि dollar आपको 4% महंगा खरीदना पड़ जाएगा तो आप आजाओगे parity पे और कोई भी country जो होते हैं वो ये नहीं चाहेगा कि rate mismatch हो ताकि जादा से जादा लोग वहाँ पे borrowing करके यहाँ पे क्या करें deposit करना शुरू करें इस तरीके से क्या हो जाता है disparity अगर arise हो जाएगे तो उस case में थोड़ा सा उस economy के लिए बुरा और इस economy के लिए अच्छा हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे पैसे जादा आ रहा है लेकिन होगा क्या बाद में फिर dollar खरीदने का demand इतना जादा बढ़ जाएगा कि वो महंगा होना ही पड़ेगा उसको क्योंकि सब लोग यहाँ पे लगा रखे तो सब को अपने पैसे वापस लेके जाना है dollar का demand बढ़ेगा dollar को महंगा होना ही पड़ेगा इसलिए जिस country का interest rate छोटा होता है वो कल के rate पे अप्रेसेट करी जाता है तब ही जाके वो parity पे आएगा यहनि कि no profit no loss पे लाने के लिए जिस country का currency सस्ता होता है interest rate चस्ता होता है उस currency को हम लोग क्या कर देते हैं हम लोग नहीं करते हैं वो appreciate होना चाहिए अब होगा नहीं होगा वो market बताएगा मतलब यह rate होना चाहिए और अगर यह rate market में available नहीं है तो हम लोग क्या करेंगे बताएगे फिर वहाँ पे हम लोग profit कमा सकते और उस profit को बोला जाता है arbitrage तो होग यह आपका clear हो गया तो हाँ अब हम यहाँ पे एक और भी चीज बोलते हैं कि अगर कभी आपको fair premium discount निकालना पड़ा तो क्या fair premium discount इस proportion से निकाल सकते हो हाँ तो यही हमने यहाँ पे बोला होगा देखे उपर fair premium discount निकालना है आते है अभी उपर दुबार आएंगे अगर fair premium discount अगर किसी को calculate करना है तो आपको पता चला है कि one plus premium discount जो भी निकाला था किस currency पे अगर आपने वो dollar currency पे निकाला था तो कैसे निकाला one plus rupee का rate 06 divided by one plus point 02 dollar का rate आपको पता है अगर ये one अगर मैं simply premium discount निकालना चाहूँ तो मैं इस one को उधर ले जाओंगा interchange करके कर दूंगा minus one तो क्या होगा पता है one plus point zero six minus one plus point zero two तो क्या मैं इसको अगर bracket open करो तो क्या यहाँ भी minus हो जाएगी फिर हाँ जी यहाँ भी हो जाएगा minus और divided by हो जाएगा one plus point zero two तो क्या होगा ध्यान से देखे यहाँ से आपका यह minus one और plus one cancel हो जाएगी तो क्या रह जाएगा rupee का rate और dollar का rate का difference और अभी आपने बोला भी था कि जितना दोनो rate के बीच में difference आएगा इससे divide कर दोगे one plus point zero two से तो यह आपका accurate premium discount आजाएगा तो यही चीज मैंने बोला है कि dollar का premium discount निकालना हो तो rupee का rate minus dollar का rate करना और rupee पे किसी को अगर premium discount निकालना हो तो dollar का rate minus rupee का rate लेके divided by one plus rupee rate से भी निकाल सकते हो या चाहो कोई लोग तो यहाँ पे एक और formula लिख सकते हो लेकिन यहाँ पे premium discount लिखा हो है इसलिए नहीं लिख पाऊगे चलो लिख सकते हो one plus rupee का rate जितना बनता है वो सिधा लिख दिया rupee का rate divided by one plus dollar का rate और इसमें कर देते हो अगर आप minus one तब भी आपका dollar का premium discount आ जाता है rupee का premium discount अगर किसी को निकालना हो तो आप dollar का rate ले लेना और फिर one plus rupee का rate ले लेना और इसमें से minus one कर दोगे तो भी चलेगा एक और भी बात आप एक चीज़ याद रखिए यहाँ का rate है मान लिजिए 70 का चलो यहाँ का rate ले लेते है 85 का है ना और यहाँ का rate है 80 का आपको पता है यह कितना percent जादा है हम directly निकाल सकते 85 divided by 80 यह बन जाता है 1.0625 value है यह हमने क्या किया है this is future rate यानि कि यह forward rate और यह spot rate forward rate और spot rate का जो proportion होता है न यह बताता है कि this value is 6.25 percent higher than 80 ओप यह चोटी-चोटी calculations आपको पता चल रहा होगा मैं क्या कहना चाहरा हूँ कि यह 85 जो है न यह 80 से कितना जादा है कितना times है तो 1.0625 times है मतलब क्या होता है पता है 6.25 percent जादा है 80 plus 6.25 percent तो क्या मैं बोलू 85 पे आ गए न तो इसी लिए आप इसको भी premium discount बोल सकते हो मतलब forward rate divided by अगर आप spot rate करते हो यह वाले value इट इंडिकेट्स 1 plus premium अभलिक discount है न तो यही मैं बोलना चाहूं कि देखो forward rate divided by spot rate यह भी यह 1 plus premium अभलिक discount और 1 plus PIR of 1 currency divided by 1 plus PIR of another currency यह भी बताता है आपको 1 plus premium अभलिक discount तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हो relationship आप बना सकते हो और A by B लिखा है न मैंने यानि कि A by B indicates price of A currency for one unit of B price in A currency यानि कि जैसे होता है A currency मैंने नहीं लिखा है क्योंकि क्या होता है रूपी पर डॉलर तो base currency डॉलर रूपी के लिए तो यह मैंने बोला है per unit of B के लिए इस तरीके से आप premium discount निकाल सकते हो चलिए वापस आईए हमने यह जो concept बढ़ा है न भी यह बता रहे हैं कि अगर US का rate 2% हो India का rate 6% हो तो fair premium discount कितना होना चाहिए वो आप इस तरीके से निकाल सकते हो मैं कहता हूँ fair premium discount ऐसे भी तो निकाल सकते थे कैसे जैसे अभी हमने आपको थुरा देर पहले forward rate निकाल के दिया तो यादे कुछ तो वो forward rate ले लीजिए और spotted के साथ compare कर लीजिए तब भी fair आजाएगा लेकिन यह forward rate कौन सी होना चाहिए आपका fair वाले होना चाहिए यही मैंने बोलाए first calculate fair forward rate using IRPTC और तब इसके बाद ऐसे भी निकाल सकते हो लेकिन यह जो भी कुछ निकाला है क्या था यह आपका उचीत यह दोनों country का interest rate कहता है यह होना चाहिए और ना होगा तो तो बैठके arbitrage कमाई है arbitrage वो लोग arbitrage कहां से आ गई बीच में अगर यह mismatch होता है न अगर यह forward rate bank अगर quote नहीं करता है इसका मतलब यहां से ले गया amount यह amount 102 नहीं होगा माल लिजे यहां यह amount आपको जादा हो जाता है ठीक है अब तो उस case में यह amount जब जादा हो जाएगा तो repayment करने के बाद surplus बचेगा उस surplus को arbitrage बोला जाता है यानि कि बिना किसी risk का अगर कोई profit कमाया जाए बिना किसी risk का अगर कोई profit कमाया जाए उसको हम लोग क्या बोलते हैं arbitrage और अगर mismatch होगी तो हम arbitrage कमा लेंगे न कैसे वहां से हम 2% पे loan लेके आएंगे यहां पे 6% पे deposit करेंगे और मान लिजे currency fluctuate नहीं तो हम सीधा लेके जाएंगे और उसको repayment कर देंगे तो हमारा 4% बच जाएगा लेकिन currency जब उतना ही appreciate हो जितना होना चाहिए तो फिर आपका जो amount है दोनो equal हो जाएगा parity पे हमने क्या किया है दोनो amount equal कर दिया जब दोनो amount equal हो गया तो कहीं से आपको नुफाइदा होगा ना कहीं से नुकसान होगा मतलब arbitrage नहीं हो सकता है इसके अगला concept हमारा arbitrage निकालने का होगा तो हम वहाँ पे जाके क्या करते पता है यही parity matching करते है कि अच्छा रुको जी हम जो सोच रहे है वही है या नहीं है अगर वो नहीं है तो arbitrage होगा लेकिन हम जो सोच रहे है अगर वही market में है तो फिर arbitrage नहीं होगा है ना ओके तो यह जो अभी हमने पढ़ा है इसी सारे चीजों को यहाँ पे verification करा के दिखाया कि देखो इसका जो premium आया 3.92% याद है ना रूपी करेंसी का रेट बड़ा है डिसकाउंट पे जाना चीए देखो डिसकाउंट पे गिया आप निकाल के चेक कर लिजे एप्रॉक्सिमेटर फो परसेंट का होगा तो इसी का जो एक्सपरनेशन था यह था इंटरेस्टेट पैरेटी थेरी अब नेक्स्ट आता है पर्चेजिंग पावर पैरेटी थेरी यह इंटरेसन को बेस बनाता है यह क्या कहता है कि दो कंट्री के बीच के जो एक्सेंज रेट आते है न किसी भी एक प्रोड़क्ट के प्राइस से आता है कहते आच्छा यह देखो जी कहते कि देखो यह आज की बात कर रहे हो आप अगर यह ABC प्रोड़क्ट इंडिया में 490 का चलता है यूएस में $7 का चलता है तो यह बताता है कि देनों दोनों इक्वल है लेकिन इसमें हमने क्या क्या चीज़ हटा रखा है taxation का difference अटा रखा है transportation का cost अटा रखा है सारे transaction cost अटा रखा है तो कहते हैं यह बताता है spot rate this is the purchasing power parity अब आपके दिमाग में आता है कि यह इतना क्यों यह इतना क्यों मैंने बोल दिया है अल्रेड़ी आपका currency circulation country में कितना currency publish कर रखा है ज्यादा currency publish कर रखा होगा तो इतना आपको ज्यादा pay कर पाओगे same currency के लिए जहाँ पर currency का publish कम होता है वहाँ पर कम amount pay करते है उसी समान के लिए अब क्या होता है एक साल के बाद मान लिजे इंडिया में inflation हो गया 5% और US में inflation हो गया 1.5% इंडिया में 5 और US में 1.5 तो आपको क्या लग रहा होगा कि 3.5 का गयाप है तो approximately 3.5% depreciate depreciate होना चीए याद रखिए का वह approximate होगा approximate होगा कहां गए कहां गए approximate होगा accurate तो कुछ और होगा बोलो accurate कुछ और कैसे होगा आपको पता है कि इंडिया में 5% का inflation चलता है तो जो सामान एक साल पहले 490 का था वो हमारा 514.5 का होगा और जब US में हमारा inflation चल रहा है 1.5 का तो यह 7 डॉलर का जो सामान है वो हमारा 1.5 से महंगा हो जाएगा अब parity क्या कहता है बताए फिर से एक साल बात भी यह दोनों equal होना चाहिए एक साल बात भी है दोनों equal होना चाहिए यह और यह equal होना चाहिए तब ही जा कि आप parity पे बनोगे अगर inflation parity पे है तो यह और यह हमारा क्या होना चाहिए equal होना चाहिए ओके तो कैसे अब equal करे बताएए तो यहाँ पे अगर आप एक डॉलर का rate निकालोगे तो इतना आजाएगा आपका यह हम इसको ऐसे भी बोल सकते देखो ऐसे कर देते हम साधा अच्छा रहता कि रूपीज 7 multiply by 1.015 यानि कि हमने डॉलर के rate को रूपी नहीं था यह रूपी गलत लिखका है हमने यह रूपी मिस्टेक है यह रूपी नहीं आएगा यह डॉलर है क्योंकि डॉलर वाले price को आपने बढ़ा रहे हो नहीं यूएस वाले डॉलर में हो ठीक है आप लोग इसको cutting कर लीजिएगा तो यह देखे यहाँ पर क्या आजाता है यह डॉलर आपको पता यह जो है यह इक्वल होना चाहिए इसका किसकी इक्वल होना चाहिए बताइएगा rupees जो यह 490 था multiply by 1 प्लस 0.05 का तो अब आप calculation करो $1 का साथ कितना आएगा बताइए अगर मैं $1 का rate निकालना चाहूं तो 490 divided by 7 कर दो 7 और इधर कर दो 1.05 divided by 1.015 यही तो हमने यहां पर कर रखा है देखो न simple ज्यादा क्यों दिमाग लगा यह देखो यही चीज़ तो हमने कर रखा है यहां पर तो यह क्या है बताइए यही तो spot rate था spot rate और यह देखो 1 plus inflation rate of rupee divided by 1 plus inflation rate of dollar तो एक parity बन गया यहां से क्या parity बन गया बताइए आप यहां से कि अगर आपको expected rate future का rate निकालना है तो spot rate में inflation इंडिया का और dollar इंडिया का ले लीजिए अगर वही बात है inflation rate differential जो होगा approximately equal होगा premium discount का जिस currency का inflation ज्यादा होगा वो depreciate करेगा जिस currency का inflation कम होगा वो depreciate करेगा exactly सब कुछ क्या है यहां पर same है तो इसी के साथ जो होता है आपका inflation rate parity भी खतम हो जाता है अब एक आता है आपका international feeser effect international feeser ने क्या किया पता है उसने बोला IRPT का जो concept है न सही है उसके अलाबा उसने interest rate और inflation rate के बीच में एक relationship provide कर दिया क्या करा it provides relationship among real interest and inflation rate and risk free rate feeser ने क्या बोला कि देखो अगर inflation जादा होगा तो country का risk free rate जादा होना चाहिए inflation कम होगा तो risk free rate कम होना चाहिए और उसने calculation करने का तरीका बताया कि देखो real rate में inflation add करो real rate में inflation add करो तो आपका country का risk free rate आ जाएगा जिसको nominal rate भी बोलते हम लोग यानि कि फीशर ने आपको country का जैसे आप कहते हैंast Treasury Bill Rate मैं बार बार क्या कहता हूँ कि देखो inflation ज़ादा होगा तो country का rate ज़्यादा होना चाहिए क्यों ज़्यादा होना चाहिए क्यूंकि कहते हैं देखो inflation जादा है अगर तो इंसान को उतना कमाई जरूर मिलना चाहिए ताकि वो महेंगे समान को खरीद कपाए यानि कि उसके purchasing power कम ना हो अच्छा अगर 5% का inflation है अगर तो आपके जो risk free rate जो treasury bill का होना चाहिए ना उसमें 5% जादा मिलना चाहिए तो हम कहते है कि कैसे calculate करे तो future ने बोला कि देखो real rate वो rate है जिसमें inflation add नहीं है inflation को exclude कर दो तो जो interest rate होता है उसको real rate बोलते है तो वो जो आपका real rate है उस real rate में आपको क्या करना है बताएगा inflation का adjustment करना है और वो आपका आजाएगा 1 plus risk free rate यह फीसर ने formula दिया ठीक है और यहाँ पर real rate है rate at which inflation it not adjusted या excluded बोल दोगे तो भी हो जाएगा जिसमें inflation exclude किया हुआ है वो है और जिसमें include किया हुआ है वो आपका कौन सी है risk free rate यानि कि risk free के अंदर inflation का premium already होता है इसके explanation जो यहाँ से हमने के example से दे रखा होगा अच्छा example नहीं दे रखा है ठीक है कोई नहीं real rate में आपको inflation adjust करने के बाद risk free जाता है और इसका formula इस तरीके से adjustment होता है इसका मैं एक line का logic बता दो क्योंकि example तो नहीं ले सकते है one plus क्यों किया जाता है दोनों तरफ क्योंकि क्या होता है inflation की जो adjustment होते है वो सिर्फ जो interest का amount होता है उस पे नहीं होता है आपको interest plus principle दोनों पे होता है यह बताता है pure time value और यह बताता है inflation का adjustment जैसे हम क्या कहते हैं कि देखो अगर यहाँ का 100 रुपीज है 100 रुपीज है और real rate चल रहा है आपको इस पूरे पे impact डालता है ऐसा नहीं है कि 2 रुपीज पे inflation impact डालेगा और इसके principle पे नहीं डालेगा इसका मतलब 1 प्लस यह जो आपका पूरा का पूरा 102 है इस पे आपको माल लिजे 5% का inflation चलते हैं तो आपको इस पूरे को 5% से बढ़ाना पड़ेगा क्योंकि inflation का impact जो आता है पूरे principle and जो आपका time value मिला है पूरे पे बनेगा तो आप इस case में अगर आप देखते हो तो यह बन रहा होगा 102 प्लस 5% यह बन रहा होगा आपका देखे 107.10 इसका मतलब क्या है पता है आपका जो risk free rate है नहीं यहाँ पे यह देखो 100 रुपीज बढ़के जाता है 107.10 मतलब 7.1% का आपका क्या है यहाँ पे 7.1% का आपका risk free आता है वो directly भी निकाल सकते देखे कैसे बता है 1 प्लस real rate multiply by 1 प्लस inflation rate is equal to 1 प्लस risk free rate तो यह देखे 1.02 multiply by 1.05 आगया न 1.071 और उसमें से 1 प्लस risk free था वोन हटा दीजे 7.1% आगया तो यह था फीजर का adjustment यहाँ तक जो है आपका यह clear हो गया next concept है हमारा relationship between home currency and foreign currency return क्योंकि होता क्या है देखे आप अगर इंडिया में invest करो और जो return कमाऊगे और आप अगर US में invest करो और वहाँ जो return कमाऊगे इन दोनों return में जो है न relationship वो हम लोग यह check करें कि कि किस तरीके का relationship established होता है तो हमने इसके लिए कि example ले रखा है कि देखो मानले जे US में आपको 2% का interest rate चल रहा था 2% का return चल रहा था वहाँ पे आप क्या करते हो 6500 रुपीज आपके पास था आप गए US में invest करने market में rate चल रहा था 65 का तो आपके पास कितने dollar आ गए बताए dollar 100 आप गए US में invest कर दिये आपको US में कितना return मिला only 2% तो हमने क्या करा देखे sorry just a minute यह mistake है यह 6% और 2% से कोई लेना देना नहीं है हम गए कहाँ पे USA में यह mistake है यह 2% और 6% से इसका कोई लेना देना नहीं है हम गए US में तो यह जो dollar 100 में हमने पैसे invest किया है हमने किसी एक company का share खरीद लिया वो हमें dividend दे दिया 5 का और हमने जो इसका price हो गया न 110 का तो हम क्या देख रहे हैं 100 डॉलर लगाया और 100-150 लाया इसका मतलब हमने 15% का return कमाया कहाँ पे US में जाके आपको पता है यह जो US में जो आपने 15% कमाया है इंडिया में यह return आपका 15% नहीं है बोलोगे क्यों क्यों क्योंकि वो जो हो गया कि वो currency या तो depreciate हो गया होगा या वो currency आपका depreciate हो गया होगा तो उस तरीके से आपके जो इंडिया का return होगा बदल जाएगा यह हम कहने की कोसिस करें तो सोचो यह जो आपने वहाँ पे dividend और जो price था ना उसको आप इंडिया में ले के आए तो जो जिस ताइम आप ले के आ रहे थे ना उस ताइम यह currency depreciate कर गया depreciate कर गया कौन डॉलर जो 65 का था डॉलर 64 का होगा depreciate कर गया तो क्या होगा देखिएगा आपने जो कमाया था ना earning जो किया था डॉलर में जब वो डॉलर वापस ले के आए तो आपको नुकसान हो गया देखिए कितने percent नुकसान हुआ है 5.3385 परसे नुकसान हो गया तो ये इंडिया में कितना amount बना आपके पास 63, 73, 60 आपने 110 को convert करना है 64 के rate पे इतना आ गया आप मुझे बताएगा कितने पैसे invest किया था 6500 आपके जब में कितना आया 73, 60 तो 7, 60 आया 65 लगा के तो कितना percent return हुआ 13.23% आपको पता है ये जो 15% का return था न ये आपका down हो गया है due to this premium due to this discount तो ये कितना ये आप directly निकाल सकते थे क्या मैं ये कहना चाहरा हूँ कि मान लिजे ये amount होगर आपको ना पता होता तो 15% पे इतना percent down करके कि यहां पहुचा देते तो हम क्या ये बोल देते कि देखो 15% वहां कमाया लेकिन हमारे currency इतना percent depreciate कर गया तो minus 1.5385 हो गया तो हमारा answer आगया कि मैंने कमाया 13.46% लो ये क्या हो गया हम तो कह रहें कि 13.23 को आया लेकिन हमने जो इसको इसका minus कर दिया था तो 13.46 आ गया ऐसे क्यों नही minus कर पाएंगे कहते देखो आप कह रहे हो क्या कि आपको इतने percent का नुकसान हुआ लेकिन only on 15% मतलब जो आपने कमाया था ना और यह 10 डॉलर सिर्फ 15 डॉलर पर नुकसान करोगे और जो principal लेके गए थे आप 100 उस पे कोई नुकसान नहीं होगा मोलोगे नहीं उस पे भी नुकसान होगा क्योंकि जब currency depreciate करता है तो जो कमाया उस पे भी नुकसान होता है और जो principle लेके गए होते हैं उस पे भी नुकसान होता है मतलब आपके जो नुकसान है नहीं है कि only 15% पे नहीं है 100% का principle and 15% का earning पूरे 115% पे इतना परसेंट का नुकसान है मतलब 115 multiply by इतना नुकसान करना है तो मैं minus कर देता हूँ 1.5385% यह आपका आगया 113.23 113.23 मतलब 100% principle तो कितना बच गया 13.23 का आपका क्या बच गया इसमें return तो इस तरीके से आपने foreign currency के return को home currency के return में convert किया कैसे convert किया हम कहते देखो अगर किसी को home currency का return निकालना हो वो क्या करेगा foreign currency का return लेगा लेकिन उसमे 1 भी add करेगा क्योंकि principle पे भी यह premium discount अपलाई होगा इसलिए 1 plus foreign currency return मतलब 1 is principle और यह होगी आपका return इसको जब आप 1 plus premium से बढ़ाओगे तो जाके 1 plus home currency return आएगा लेकिन अगर foreign currency discount पे गया होतो तो फिर आप 1 minus discount कर दो तो किस पे discount अपलाई करोगे पूरे 1 plus foreign currency approach पे 1 plus foreign currency return पे तो यह होगी आपका home currency के लिए वैसी आप किसके लिए देख सकते हैं बताएः foreign currency के लिए क्यों अगर बताएइए 1 plus foreign currency return निकालना है तो home currency का return में आप premium discount apply करना home currency का यह मत भूलना अगर home currency का return है तो premium discount apply करना home currency का सिंपल और कुछ नहीं है इसके अंदर ओके चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग अल्टनेटिवली यही कहा रही कि हम डारेक्ली भी निकाल सकते थे तो इस तरीके से यह कॉंसेप्ट हमारा क्लियर हो जाता है नेक्स कॉंसेप्ट आता है हमारा आर्बिट्रेज अभी जो हमने कुछ दिर पहले जो आयार्पीटी पढ़ा जिसमें आपने देखा कि अगर किसी कंट्री से बॉरविंग किया जाए किसी कंट्री में डिपॉजिट किया जाए तो आपको एडिशनल वेनिफिट नहीं मिलता ह अगर वो पैरिटी पे हो तो लेकिन पैरिटी पे ना हो तो आपको प्रोफिट हो सकता है उस प्रोफिट को आर्बिट्रेज बोलते हैं लेकिन वो प्रोफिट जो होता है उसको हम लोग कवर इंट्रेस आर्बिट्रेज बोलते हैं क्योंकि आर्बिट्रेज दो तरीका को हो cover interest arbitrage तब होते हैं जब हमारा जो parity पे ना हो यानि कि जो दो country का interest rate और spot rate और forward rate अगर parity पे ना हो तो हम लोग cover interest arbitrage earn कर सकते हैं और एक है geographical arbitrage उसमें क्या होता है कि दो different market में same currency का दो rate मिल जाता है तो उस mismatch को हम लोग in cash करके arbitrage earn करते हैं arbitrage का मतलब होता है बिना किसी risk का profit यानि कि आप जो भी transaction कर रहे हो आज ही sure है तुकि पता है future में uncertainty है लेकिन उस uncertainty से आपके profitability पे कोई फर्क अगर ना पड़ता हो इसका मतलब वो risk free है तो कोई भी ऐसा process जिसके अंदर अगर आप risk free profit earn कर पाते हो तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं arbitrage ओके तो देखें यहाँ पे arbitrage is an act to earn risk free profit अगर दो country में same currency का दो अलग-अलग rate हो तो उसको हम लोग बोलते हैं geographical arbitrage तो ही बोलते हैं कि high rate पे आप बेचो और low rate पे आप खरीदो और borrowing और borrow at low rate and numerous at high rate in cover interest arbitrage यह इस तरीके के action होता है जिसमें हम लोग arbitrage करते हैं तो हमने क्या बोले देखें possible due to mismatch in the spot rate of same currency in different market यानि कि एक market में dollar one है 80 rupees का दूसरा market में dollar one है rupees 81 का mismatch हो गए arbitrage होगा कैसे arbitrage करोगे buy at small rate छोटे rate पे खरीदे in one market में और same and sell होगा यह and sell at high rate in another market same currency को दूसरे market में बेज दीजिए for everyone there are maximum two possible routes in one route we get profit and in another route we get loss मतलब क्या कहना चाहरा हो कि देखें दो market है sorry दो route होता है हर एक party के लिए जैसे अभी के case में हमने बोला है कि देखें एक market में dollar का rate चल रहा है 80 दूसरा market में dollar का rate चल रहा है 81 तो आप क्या सोच रहे होंगे 80 पर खरीद लेते ए 81 पर बेज़ देते हैं हाँ बहुत बढ़ बढ़िया लेकिन ये कौन खरीदेगा क्वां बेचेगा और क्या खरीदेगा क्या वेचेगा डॉलर का रेट है तो डॉलर परचेज करेगा डॉलर सेल करेगा फर्स्ट मार्केट में परचेज करना है सेकेंड मार्केट में सेल करना है तो मैं कहता हूँ ये काम कौन कर सकता है वो इनसान भी कर सकता है जिसके जेब में रूपीज है, यानि कि Mr. India भी कर सकता है, और वो इनसान भी ये काम कर सकता है, जिसके जेब में डॉलर है, जो यानि कि Mr. USA भी कर सकता है यूए से कि भी ये इस मिस्नाच को in cash कर सकता है ठीक है और Mr. India भी in cash कर सकता है, लेकिन दोनों का root differ करता है, दोनों का root differ करेगा क्योंकि देखो, जिसके जेब में पहले से dollar है वो dollar लेके पहले जिस market में जाएगा नो, वहाँ dollar बेचना पड़ेगा उसको और यहाँ पहले जाना पड़ेगा उसको, लेकिन जो Mr. India के जेब में रूपी है तो पहले dollar खरीदने जाएंगे, तो होता क्या है party के बदलने से root बदलता है root बदलने का मतलब क्या है? कि पहले यहाँ जाओ या पहले यहाँ जाओ यह दो अलग-अलग रास्ता हुआ यानि कि मैं यहाँ जाता हूँ और यहाँ से यहाँ जाता हूँ, this is one root मैं पहले यहां जाता हूँ और फिर यहां से इस market में जाओगा तो यही मैंने बोला है कि चाहे कितने भी party हो हर एक party के लिए maximum दो possible route होगा चाहे कितना भी market क्यों न हो बात समझ में आगए? ओके, तो हम कैसे find करेंगे? देखो, can we find profitable route directly? yes, see explanation हम explanation में आपको बता रहें कि हाँ कैसे हम लोग profitable route हम ढूंड सकते हैं इसमें खास करके थोड़ा time बचाने के लिए हमने दो ही market लिया है कि Mumbai एक New York है एक market में क्या चल रहा है? देखिए, dollar one का रूपी 65 और दूसरे market मान लिजे, New York में गये रूपी 100 is equal to dollar 1.55 अब ये rate mismatch है या नहीं है वो कैसे पता चलेगा? तो आपको इस तरीके से rate convert करके लेना पड़ेगा कि आपको same currency का दो rate जब तक ना मिले तब तक आपको पता नहीं चलेगा कि यहाँ पे हमारे के क्या हो रहा है तो अब देखे इसमें हम अगर यहाँ पे ले ले dollar 1 equal to तो यहाँ क्या दिखेगा रूपी देखे 100 divided by 1.55 ये दिख रहा होगा आपको 64.5161 अब इस तरीके से आप compare कर पा रहे होंगे कि अरे हाँ ये दोनों में mismatch तो है ठीक है अब हम कहाँ buy करे कहाँ sell करे तो देखे यहाँ पे आपको buy करना चाहिए नियॉक में buy और Mumbai में sell ये आपका profitable route है नियॉक में buy dollar और वहाँ sell तो ये देखे जिसके पास रूपी था वो Mumbai गया पहले हमने क्या बोला था देखे आपका profitable route क्या बनता है आपको इस market में dollar खरीदना चाहिए था लेकिन आप Mumbai में जाके dollar खरीद रहे हो कैसे? रूपी था रूपी देखे अगर dollar ला रहे हो तो dollar खरीद रहे हो न dollar कहाँ खरीद रहे हो? मुंबई में मैंने बोला था profitable route हुओ है जहाँ पे नियॉक में dollar खरीदना चाहिए था इसका मतलब यह जो route है न यह route 1 यह profitable नहीं है और यह आप चेक कर पा रहे होंगे 1000 यहाँ है और यह 19992 आ गया तो यह profitable route नहीं लॉस है तो profitable route क्या होगा बताइएगा जिसके जेब में रूपी है याद रखिए गई हम किसके लिए चेक करें? Mr. India के लिए यहाँ पे गया वो Mr. India New York या डॉलर खरीद ने तो आपने क्या देखा? 1000 की calculation start किया और उनके जेब में कितना आगे? 1000 7.5 यानि कि 7 रुपीज का क्या इसमे profit है और आपकी information के लिए arbitrage है क्यों arbitrage है? क्योंकि यह दोनों आपका spot rate किसी भी rate में कोई risk नहीं है चलिए तो यह आपका हो गया Mr. India के लिए ऐसे अगर आप Mr. USA के लिए सोचोगे तो देखो उनके भी profitable route वही है उसको क्या करना पड़ेगा? New York में dollar को खरीद ना पड़ेगा वो क्या करता है? देखे, पहले किया मुंबई जेब में इसके पास dollar था क्योंकि Mr. USA है तो जिसके जेब में dollar होगा तो पहले dollar बेचने जाएगा अच्छा dollar बेच रहा है मुंबई मतलब खरीद तो नहीं रहा है ना मुंबई में मुंबई में बेचने का था यानि कि इसका मतलब ये route जो है ने प्रोफिटेवल है Mr. USA के लिए तो ये देखे इतना आ गया लेकिन एक चीज़ नोटिस कीजिएगा Mr. USA के जेब में dollar 1000 था तो इसका जो second ये route जो है ना जो route उसके लिए pro loss बाले था उसके लिए ये route profitable हो गया और वो profit भी इतना है ये देखो dollar 7.50 ये है और आपको पता है दूसरे route में Mr. India को भी ये profit था तो ये आपको हमेशा चलेगा कोई भी question हो चाहे कोई भी party हो amount अगर उसके pocket में same होगा तो profit भी same आएगा क्योंकि miss match उतना ही है जो पहले था तो इस तरीके से हमने चेक किया इसके लिए route 2 जो होगा न loss होगा एक चीज़ यहाँ पर ध्यान क्या रखना ही देखिए loss हो रहा है dollar 7.45 का profit हो रहा है dollar 7.50 का इसका मतलब एक route का loss जो है न दूसरे route के profit के equal नहीं होता है इसका region क्या है क्योंकि base बदल जाता है जब यह बेचने गया था तो इसने जब बेचा था न तो dollar 100 बेच के कमाया है और इस बाले case में sorry अच्छा यहाँ पर बट यहाँ पर देखिए जब इसने रूपी 65,000 यहीं से आप देख सकते हो जब इसमें इस market में convert किया तो देखो उनके पास रूपी 74,000 आया लेकिन रूपी 75,000 है तो यह जैसे root बदलते हैं तो आपका जो thousand dollar के amount होते हैं amount की base बदल जाता है जिसकी base से क्या होता है आपका amount equal नहीं होता है profit का and loss का इसको अगर थोड़ा और अगर आसान तरीके से समझोगे तो ऐसे समझे एक market में हमारा rate कितना चल रहा है dollar one जा रहा है रूपी 80, एक market में rate कितना होता है 81, आप क्या कह रहे हैं को देखे इस market में खरीद के यहाँ बेचू, तो one रूपी का loss, यहाँ खरीद के यहाँ बेचू, तो one रूपी का profit आप बोलोगे सर, एक राष्टे से जितना profit आया, दूसरे से loss भी तो उतना ही है लेकिन आपके amount बदल चुके हैं देखो ना कैसे, यहाँ खरीदने गए, आपका investment कितना आप 81 invest करके one रूपी loss करते हो और जब आप इस route में यहाँ खरीदने गए, तो 80 invest करके one रूपीज कमाते हो तो base बदल गई न, जब आपने loss निकाला, तो आपने 81 की investment पे one रूपी loss किया, और जब profit निकाला तो 80 के investment करके एक रूपीज profit कमाया, तो investment amount बदल चुका है, लेकिन यहाँ पे loss और again, दोनों का investment amount same है इसलिए आपका, दोनों का amount क्या हो जाता है, यहाँ पे बदल जाता है यहाँ पे हमने दिया है, shortcut to find the profitable route बहुत बार क्या होता है, अभी तो 2 exchange rate था, तो फटा-फट आपने decide कर लिया, 3 exchange rate होगा तो कैसे आप profitable route decide करोगे, तब भी कर लेंगे, बोलो कैसे, जैसे अभी हमने क्या किया था, यह 2 rate को compare किया था न, इसको और इसको तब profitable route निकाला था, तो अभी भी वही कर लेंगे न हम लोग, क्या करेंगे, बताए यह 3 exchange rate दिया है Mumbai, New York, London ठीक है, अब मुझे कहता है arbitrage के लिए possibility चिक करो, तो पहले तो मुझे मिसनाच ढूंडना पड़ेगा, हम क्या करेंगे पताए, एक डॉलर का rate है, दूसरा डॉलर का rate भी निकाल लेंगे, इसको cross करके, आपको पता है न, cross किया जा सकता है, हम इसको cross करेंगे, और हमें पताए कि देखो, pound pound one, pound one, ठीक है, यानि कि dollar 1.35 is equal to rupee 90 इससे हमने क्या करा, dollar 1 का एक rate निकाला, और ये rate क्या हो गया बताए, 90 divided by 1.35, ये आ जाएगा आपका 66.67 ऐसे ही दिख रहे है, यहाँ सस्ता है, यहाँ महंगा है, तो हो गया, हमारा root पता चल चुका है मुंबई में dollar को sell करना profitable है, मुंबई में dollar को sell करना profitable है अब आप देख लीजे, कैसे करोगे यह आपको पता चल जाएगा, अब कैसे करेंगे, अब जब आप diagram बनाने जाओगे, तो किसके पार्ट क्या है, देखो अब यहाँ पर 3 currency का involvement है, है न, 3 currency का involvement है, इस mismatch से, कोई भी party पैसे कमा सकता है, Mr. India भी हो सकता है, Mr. USA भी हो सकता है, Mr. UK भी हो सकता है, तीनो पार्टी यहाँ क्या कर सकता है, profit कमा सकता है याद रखिएगा, यही मैंने बोला है, all three currencies are quoted for two times, we can compare two routes of any currency but comparing dollar rate is less time consuming, हमने बोला है कि देखो किसी भी किसी के साथ comparison किया जा सकता है, इस rate को भी आप इसके और इसको cross करके बना comparison कर सकते थे, तो मैंने बोला कि चलो एक काम करते हैं, dollar के rate को ही compare कर देते हैं, तो हमने rate निकाल दिया यह रहा यह, अब profitable route क्या हुआ, dollar को मुंबई में sell करना है, अब जब route बना रहे होंगे तो आप decide कर लिजेगा, two a route, two a quote में, बस हो गया खतम, आपको बस यह decide करना है कि sell होना चाहिए, मुंबई में वो route बनना चाहिए, जैसे आपने उपर बनाया था न, हमने क्या बोला था, उपर आपने देखा कि देखो, dollar मुंबई में sell करना, तो यह profitable था, या, new york में dollar buy करना profitable था, तो देखो, यहां से profit आये थी, वहां से आये तो इसी तरीके से आपको route decide करना पड़ेगा, चलो आगे बढ़ते, example two, two a quote का है, two a quote में कैसे profitable route find out करोगे, कर लेंगे, क करके निकालना, अभी cross बताए आपको, रूपी per pound है ये, तो cross निकाला और ये rate आगया, अब देखे क्या होता है, हमारे पास दो rate है, एक rate ये है, और एक rate ये है, इसको compare करेंगे और decide करेंगे कि कौन सी route हमारे लिए profitable है, आपको पता है, customer buy करता है ask पे, और customer sell करता है bid पे, customer buy करता है ask पे, customer sell करता है bid पे, तो चलो एक काम करते है, फटा फट देखते है, एक route क्या बनता है, इधर Mumbai में buy करना और ये जो दो market रहता है ना, इस दोनों को use करके pound को बेचना, हाँ, ठीक है, तो क्या करेंगे देखे यहाँ पे, ये pound का rate है, ये भी pound का rate है, हम क्या सोच करते हैं कि देखो, यहाँ पे अगर pound buy करेगा, क्योंकि ask rate पे buy करेगा, तो इधर जाएगा और ये दोनों market को use करके, इस पे वो sell करेगा, तो buy किया 98 पे और sell किया 87.5 पे, profitable route तो नहीं है ये, तो ये तो घट गया, अब दूसरा route क्या बनता है, कि देखो, इन दोनों market को use क करके pound खरीदें, तो इतने पे आएगा, क्योंकि buy करोगे ask पे, और जब बेचने जाओगे, तो ये आएगा आपका sell to, अब आप ध्यान से देखो, buy करोगे 94 पे, sell करोगे 96 पे, हाँ, ये profitable route है, इसका मतलब, इस market में sell करना पड़ेगा, मुंबई में pound बेचना profitable route है, मुंब मुंबई में pound बेचना, sell pound in Mumbai, sell pound in Mumbai is profitable route, arbitrage is possible as there is gain, ये वाले route जो है ये profitable route है, जहाँ पे pound मुंबई में बेचोगे, जो currency एक बार quote किया गया है, उसी को पकड़ लेना है, एक रास्ते रून लोगे तो भी बन जाएगा, रूट कैसे बनाओगे, question में आप देख सकते हो, अगर आपको profitable route नहीं मिल पा रहा है, तो proceed randomly from any one route, उपर वाले का नाम ले लो, और आपको पता है दो ही route बनेगा, जैसे माल लेजे इसमें दो route कैसे बनेगा, suppose कि ये कौन है, pound है जिसके जेव में, तो pound लेके कहा जाएगा बताइए, pound लेके ये मुंबई जा सकता है पहले, रुपी आएगा उनके पास, फिर रुपी लेके कहा जाएगा, जापान, फिर वो आजगा इसके पास, एन, और फिर एन लेके जाएगा, लंडन फिर आजएगा, pound देखो, जहां से सुरू किया, वहां आ गया, दूसरा route क्या हो सकता था, देखो इनके पास, दूसरा route हो सकत यह pound, यह दो ही तो route बन सकता है, दूसरा तो कुछ ही नहीं, अब कौन सी route profitable है, वह आप find out कर सकते यहां से, तो वही मैं कहा रहा हूँ कि दो ही route बनता है, तो हम लोग उने जो पढ़ा था ने, क्या करा था पता है, हमारे सर ने बोलता था कि इतना सारे कौन जाएगा, चेक यही बोला है, कौन जाएगा इतना चेक करने के लिए, तो यही मैंने बोला है, कि अगर कोई difficulties लगता है, तो randomly किसी भी रास्ते से शुरू कर लो, अगर एक रास्ते में loss आ जाता है, दूसरे रास्ते में तो gain हो गई होगा, लेकिन याद रखिएगा, टूए कोट में दोनो रूट से आपको loss हो जाए, तो यह था आपका geographical arbitrage, अब आता है cover interest arbitrage, इसका भी दो रास्ता बनता है, याद है आपको, कि मान लिजे इंडिया है और UK है, हमने दो country लिया है, इंडिया एंड यूके, तो या तो UK से borrow करोगे, इंडिया में आके convert कराओगे, deposit करोगे, और फिर उसको draw करके, वापस लेके जाओगे, future में, future में जब वापस लेके जाओगे, तो आपको forward rate अपलाई होगा, और जो पैसे मिला, उससे repayment करना, इस repayment पर अगर कुछ surplus बच गया, तो आपका arbitrage है, नहीं तो कोई बात नहीं, arbitrage नहीं है, तो फिर arbitrage अगर उस route से नहीं, तो दूसरा route क्या बनता है, इंडिया में borrowing कर लो, ये देखो, इंडिया में borrow कर लो, वो पैसे लेके जाओ UK, वहाँ deposit करके वो draw करना, और फिर वापस लेके आना, याद रखना, आज लेके जाओगे तो spot rate, जब वापस लेके आओगे तो forward rate, और जो equivalent रुपी बना है, उनसे जिस से पहले ही मुझे पता चल जाए, यानि कि ये calculation करने से पहले ही पता चल जाए, कि ये route profitable है, या ये route profitable है, तो कितना अच्छा होता, हम क्यते हाँ, ये तो बहुत बढ़िया होता, तो अब ये कैसे निकाला जाए, तो एक सीज आपको पता होगा, कि arbitrage तो तब ही होगा, जब ये forward rate, ये spot rate और दो country के बीच का जो interest rate होगा, वो interest rate parity पे ना हो, तो एक काम करते हैं, parity चेक कर लेते हैं, सोच ये थोड़ा ध्यान से, मान लिजी इंडिया में 6% का rate है, US में 2% का rate है, और ये rate हमारे को 80 मिल रहा था, हम केते हाँ, बहुत बढ़िया, तो आपको पता ह कि US का कोई party अगर US में जाके invest करता और वो इंडिया में लाता, या US में loan लेके Indian currency में अगर वो cost निकाले, आपको पता है, कि जो इंसान 2% invest करेगा US में, उसका equivalent इंडिया में 2% तो नहीं है, अभी आपने convert किया था, याद है कुछ, US में जाके आपने Apple के INC में 15% earn किया था लेकिन इंडिया में वो return only 13% था, क्योंकि वो dollar depreciate कर गया था, मतलब क्या वाद्यान से देखिए, अगर कोई इंसान US में जाके borrowing या deposit करे, तो उसका 2% cost नहीं आएगा, 2% plus इसका premium discount आएगा, तो कितना से premium discount जा रहा है, अगर मान लिजे premium पे हो गया, तो वो आप इस 2% पे premium apply कर दो, क्या बताए, 1 plus 0.02, मान लिजे हमारे currency जो है, वो 5% से appreciate कर जाता है, कितने percent से, 5% से appreciate कर जाता है, 84 का rate हो जाता है, तो आपको पता है, 2% का return US का multiply by 1 plus 0.05, बोलोगी यह क्या कर दिया आपने, हमें पता है न, यहां से यहां 5% का premium apply हुआ है, आप उस, उस example को याद क करो न, जो अभी आपने दो currency के जो return को आपने matching कराया था, मैं यह कह रहा हूँ, कि मान लिजे किसी न, अभी यह भूल जाओ, यह भूल जाओ, यह भूल जाओ, भूल जाओ, भूल जाओ, हम यह कह रहे हैं, कि कोई गया US में, और 2% पे वहाँ पैसे लगा दिया, तो उसके पैसे कितना हो गया, 1.02, वन डॉलर लगाया, या वन यू पाउंड लगाया, वो बढ़के हो गया 1.02, क्योंकि हमने 2% पे इन्वेस किया था, फिर वो पैसे जब हम इंडिया में लाए, तो वो 5% से appreciate कर गया, जो पैसे लाए, वो 5% और बढ़ गया, कौन सी पैसे, दोनों लगाया थो, वो भी और कमाया था, वो भी दोनों मिला के 5% बढ़ गया, तो ये जो return होगा न, वो आपके इंडिया में आके मिला, यह वो न, हाँ, तो 1.02, multiply by 1.05, ये बन गया आपका 1.071, मतलब क्या पता है, 1.071, मतलब आप जब वहाँ जाके, इन्वेस्ट करके, आपके कमाई इतना हो गया, 7.1% का, जबकि आप यहाँ कितना कमा रहे थे, 6%, तो आप देखिए ध्यान से, यहाँ का 1.06 को, यहाँ के 1.06 को, अगर इससे compare करूँ, तो क्या हम फटा फट बोल सकते हैं, कि ये parity पे है या नहीं है, अगर ये amount भी यहाँ पे 7.1% ही होता, 7.1 यहाँ भी कमा रहे हैं, और UK में जाके लगा के वें वापस ले क्या हो, तभी मैं 7.1 नहीं कमाऊंगा, तो parity पे arbitrage नहीं होगा, लेकिन अभी arbitrage है या नहीं है, है न, क्योंकि वहाँ जाके, अगर इंडिया में पैसे ले क्या होगे, तो आपके पैसे बनेगा 1.071, और आप यहाँ पे loan ले लेते हो, तो इसका payment कितना पड़ेगा, 1.06, इन दोनों का difference आपका arbitrage हुआ या नहीं हुआ, हुआ, तो हमने यहीं बोला है आपको, कि जब भी आपको parity चेक करना हो, तो यह चेक करो, 1 प्लस रूपी का return लेलो, अच्छा, चेक करना is equal to, 1 प्लस foreign country, या spotted से divide करते हैं, तो 1 प्लस premium को बताता है, देखो, 84 divided by 80 करोगे, तो यही तो बनेगा आपका, यानि कि 1 प्लस pound का rate, this one, forwarded divided by spotted इतना, यह parity check करना, अगर right hand side का amount जादा है, मतलब pound में invest करना अच्छा, क्योंकि आपको पता, यह जादा अगर हो गया, तो pound में invest करना अच्छा, तो यही मैंने आपको shortcut यहाँ पे करके दिया है, कि देखो, 1 प्लस रूपी का return, 1 प्लस डॉलर का return, multiply by forwarded divided by spotted, ठीक है, यहाँ pound था, तो कोई बात नहीं, डॉलर पे, अगर रूपी और डॉलर अगर हमारा involved हो, तो hope यह parity आपको समझ आ गया होगा, यह और यह अगर equal है, मतल premium discount, और premium discount कैसे आता है, forwarded divided by spot rate से, यही बोला है, forwarded divided by spot rate, premium discount, dollar पे अपला ही कर दीजे, रूपी के अगर equal है, तो नहीं होगा, तो आप सिक करना क्या है, देखो, या तो यह बड़ा होगा, या तो यह बड़ा होगा, दोनों तो equal होगा, नहीं आपका, अगर equal है, तो आर्ब बड़ा है, अगर, राइठ हंड शैट बड़ा है, अगर, देखो, राइठ हंड शैट अगर बड़ा है, तो dollar में deposit करो, यह shortcut route होता है, इस route से आप क्या कर सकते हो, arbitrage को फटा फट, find out कर सकते हो, okay, if given rates are 2A court, और borrowing deposit rate are different, होता क्या है, देखे, आपने अभी IRPT पढ़ा था, तो parity तो तभी चेक कर पाओगे न, जब सोचो, एक ही rate है, borrowing और deposit का, तभी तो यहाँ डाल पाया है, अब borrowing का rate अलग देदे, deposit का rate अलग देदे, और यहाँ पर forward है divided by spot rate किया है, forward में bid अलग देदे, ask अलग देदे, spot में bid अलग देदे, ask अलग देदे, तो इसमें क्या हो ज borrowing deposit rate अलग देदे, तो parity मत चेक करना, ठीक है, तो क्या करोगे, hence can't find profitable route, hence proceed randomly from any route, अगर ऐसा case होगा, तो किसी भी रास्ते से randomly move करो, और अगर वही बात है कि profitable route अगर पता चल गया तो ठीक है, नहीं तो फिर दूसरा route से आप चेक कर लेना, मतलब पहला route चेक करो, profit आ गया, त calculation किये एक route से, तो अगर loss हो गया, तो आपको पता है, chances है कि दूसरे route में आपको फाइदा हो सकता है, तो दूसरा route भी चेक कर लो, ठीक है, अगर ये कौन सी case होगा, to a quote हो, या borrowing deposit का rate अलग हो, तब ये काम करना, अच्छा, और हम कहते हैं कि अगर, ऐसा भी होता है, बहुत arbitrage, एक concept आता है, nostro, vostro and loro account, nostro account ऐसा होता है कि एक domestic bank का foreign में account होना, domestic bank अगर कोई foreign country में जाके account open कराता है, उसको बोलते nostro, एक चीज़ सबसे पहले याद रखिएगा, nostro, vostro, loro account पढ़ते हुए time, आपके दिमाग में एक ही चीज़ आना चाहिए, ये bank to bank का account है, किसी एक individual का नहीं है, हमारे जैसे retail investor का नहीं है, ये चीज़ याद रखिएगा नहीं, तो confusion हो जाएगा पढ़ते हुए time आपको, तो क्या होता है, एक bank दूसरे bank में, जैसे बहुत बार क्या होता है, SBI को आज किसी को dollar pay करना है electronically, ये सारे TT transaction होता है, telegraphic transfer transaction, जैसे electronic transfer वाले transaction होगा, SBI के पास एक foreign कोई customer आता है, वो कहते कि न मुझे एक party है, supplier है, क्या कहते है, supplier है कहते है, foreign का है, उनको dollar भेज दो, तो SBI dollar currency electronically तभी भेज सकता है, जब उनके पास dollar currency में एक bank account हो, किसका, SBI का हम अपना नहीं बोल रहे हैं, जैसे सुनिए, किसी भी party के लिए, जैसे मेरे लिए ब dollar account होगा, तभी मैं कहीं से dollar मंगबा सकता हूँ, अगर मेरे पास dollar account नहीं है, तो मैं उस account में dollar नहीं मंगबा सकता, जैसे कि, कुछ, ऐसे भी strength है, जो मुझे US से payment करता है, अब मैं क्या करता हूँ, मैं अपना rupee account ही उनको देता हूँ, ठीक है, उसमें कुछ stock market वाली भी है, दो-चार ऐसे SFM वाले भी है, जो यहाँ से वहाँ गया हुआ है, अब वहाँ पर बैठके पढ़ रहे हैं, और आज की rate पर तो क्या है, कहते है book हम soft copy ले लेंगे, हम क्या करो, हमें आप class की linkage दे दो, अब जब वो payment करते हैं, तो कुछ तो ऐसे होते हैं, जिनका India में account है, त इंडिया में जो account हो, तो इंडिया से ही pay कर देते हैं, ऐसे भी कुछ stock market की viewers देखें, जिसका India में account थे न, क्योंकि वो pure वहीं पर account था, उनका US में, अब वो जब हमें payment करता है, तो भेजता है dollar, लेकिन मेरे पास receive होता है rupee, मैं कहता हूँ मेरे पास dollar क्यों नहीं आया, क्य इसका मतलब सुनिये मैं क्या कहना चाहरा हूँ, SBI को अगर dollar currency में किसी को pay करना है, तो उनका bank account dollar currency में होना चाहिए, और अगर SBI को किसी party को pound भेजना है, तो SBI का एक pound account भी होना चाहिए, तो SBI इसका मतलब जितने currency उतने account open करके रखता है, हाँ, बिल्कुल सही सुना है, हर एक bank जितने currency में deal करेगा, उतना bank account open करता है, और वो bank account कहां open करने जाता है, वो overseas bank में जाता है, तो यह यह देखिए, एक Indian bank ने कहां account open किया, Swiss bank में जाके उसने अपना current account open किया, तो यह जो current account है, इसको nostro account बोलेगा, लेकिन यह nostro account कौन बोलता है, यह Indian bank बोलता है, ठीक है जी अब आईए वापस ऐसे ही इसका मतलब ये Indian Bank को कितने Bank Country में Nostra Account उपन कराना पड़ेगा हर country में उपन कराना पड़ेगा UK में जाएगा वहाँ पर Pound का Open करेगा US में जाएगा Dollar का Nostra Account उपन करेगा Switzerland जाएगा Swiss Bank का Nostra Account उपन करेगा हर एक currency में उनको चाहिए होगा क्या नौस्ट्रो अकाउंट अच्छा अब सोचो ऐसे ही US के बैंक को अगर रुपी में पेमेंट करना हो किसी को तो उनके पास भी रुपी अकाउंट होना जाई है तो US वाले आ जाता है कहां पर इंडिया में यह स्विस बैंक आ जाता है इंडिया में अकाउंट ओपन कराने तो हम उसको क्या कहते है देखिए स्विस बैंक आ गया इंडिया में अकाउंट ओपन कराने यह करेंट अकाउंट याद रखिएगा वस्ट्रो अकाउंट आप स्विस बैंक हम बोलते हैं कौन बोलता है यह इंडियन बैंक बोलता है यही मैंने बोला है स्विस बैंक ओपन अ करेंट अकाउंट इंडियन बैंक इंडियन बैंक में अपना करेंट अकाउंट ओपन कराते हैं रूपी करेंसी याद रखना यह rupee currency है यह CHF currency का account है ओके इस bank account is called Vastro account by Indian bank अब आप सोचना वहाँ बैठके सोचना 2 minute के लिए जैसे इसको ऐसे सोचो हमारा account आपके पास Nostro वहाँ बैठके सोचना हमारा account आपके पास तो यह भी तो Nostro है लेकिन वह Nostro काउन बोलता है वह party यहाँ के party लेकिन यह इसको क्या बोलाता है Vastro तो ठीक है Our account with you Our account with you Nostro Your account with us Vastro अब आता है Loro अब बहुत बार क्या होता है हमने अभी बोला था आपको कि देखो हर एक bank हर एक country मा account open नहीं करा पाता है मान लेजिए एक कोई ABC bank है चलो PNB का ले लिया PNB bank है उसने हर एक country में अपना Nostro account नहीं open किया अब उसको क्या होता है एक CHF payment करना पड़ गया CHF का payment करना पड़ गया किसको PNB को अब वो CHF कैसे payment करे एलेक्ट्रोनिक ले उसके पास अपना account है ही नहीं वो क्या करता है SBI का जो CHF account है Swiss bank में वो क्या करता है उसी के account को use कर लेता है यानि कि PNB use करता है SBI के Nostro account को SBI का ये Nostro account था मैंने बोला है Nostro account of SBI in CHF currency refer करता है PNB PNB refers account of SBI for its own transaction it is Loro account for PNB PNB इस account को Loro बोलता है SBI इस account को Nostro बोलता है Swiss bank इस account को Vastro बोलता है यानि कि एक ही bank का तीन नाम एक ही account का तीन नाम Nostro भी, Vastro भी, Loro भी simple और कुछ नहीं है अब क्या होता है इसमें कुछ transaction से ऐसे जिसमें अब आपने Nostro account maintain कर रहे हो सोचना फ्राद्यान से SBI का Nostro account है Swiss bank में CHF में अब क्या होता है अब Nostro account एक तरीके से bank account हो गया जैसे आपका passbook होता है जैसे आपको क्या होता था कि bank में कितना balance हो bank maintain करता है और हमारे books में कितना account है हम अपने cashbook में maintain करते है bank book में maintain करते है तो कभी-कभी देखते होंगे bank book का balance और passbook का balance differ कर जाता है तो आप क्या करते हो reconciliation बनाते हो exactly वही चीज़ यहाँ भी करना पड़ेगा Nostro account का balance कौन maintain कर रहा है foreign bank और हमें इतना पता है कि Nostro में अगर dollar गया होगा या CHF गया होगा तो हम तो अपना books तो अपने currency में maintain कर रहा है रूपी में तो अब दिक्कत क्या होगे यहाँ पे हिसाब matching कराना तो थोड़ा दिक्कत हो जाएगा क्योंकि आप Indian bank हो आप अपना books up account रूपी में maintain करते हो वो books up वो जो bank है वो आपका foreign currency में अकाउंट maintain करते है तो matching नहीं हो पाएगा तो इसलिए क्या करता है home bank domestic bank यहाँ पे बैठके domestic bank यहाँ पे बैठके उन सारे हिसाब को रखता है जो मेरे nostro में चल रहा होगा यानि कि nostro में कहीं से पैसे आया होगा तो हम यहाँ पे बैठके चलो यहीं से सोचते यह देखो किसी ने हमारे nostro में CHF 1 lakh डाल दिया तो हम क्या करते हैं अपना एक books maintain करते हैं foreign currency में यानि कि जो domestic bank foreign currency का details maintain करता है अपने यहाँ पे उसको बोला जाता है exchange position चाहते हैं कि हमने क्या maintain किया और एक होता है आपका nostro account का balance तो nostro account का balance को और maintain करता है bank अब nostro account के balance में और exchange position में अगर कोई differences आएगा तो वही difference है जो bank book और pass book का difference आप जो भी bank में कहते हो ओके यह कुछ general information एक question के अंदर मिलता है Switzerland की currency CHF है टेलिग्राफिक ट्रांसपर बार बार मिलेगा आपको TT transaction, TT transaction मतलब electronically transfer करना है तो उसका मतलब यह क्या है आपका टेलिग्राफिक ट्रांसपर जो overseas transfer के लिए यूज किया जाता है exchange position अभी मैंने बोला है जो SBI अपने घर पे foreign currency का detail maintain करेगा जब यह purchase यह जो होते है ना purchase और sell करके अपना detail maintain करता है मान लिजे SBI ने 1 lakh dollar खरीदा तो कहता है purchase किया वो क्या करता है 1 lakh dollar किसी को transfer किया तो कहते हैं हमने sell किया ठीक है अब आप मान लिजे SBI ने purchase किया dollar 1 lakh और sell किया dollar 80,000 क्या किया जी sell किया है dollar 80,000 तो बताना क्या होता यहाँ पर ध्यान से तो इसमें बोला जाता है कि overbought position है कि ज़्यादा buy किया हूँ मान लिजे आप closing balance निकालते हो तो आप कहते हो 20,000 तो इसको बोला जाता है overbought position तो यह देखे ज़्यादा purchase किया हूँआ transaction परचेज किया हूँआ अगर ज़्यादा खरीद रखे हो तो overbought ज़्यादा बेच रखे हो तो क्या हो जाएगा आपका oversold position कहां गया यह oversold position objective to maintain exchange position is to find reason behind difference in foreign currency balance and nostro account के balance में क्यों difference है इसको ढूणना हमारा main objective होता है और cash position भी बोलते हैं nostro account भी बोलते हैं वो कौन maintain करता है वहाँ पे credit balance का मतलब मेरे वहाँ पे deposit है debit balance का मतलब वहाँ पे हमारा OD है और यह सब तो आपको पहले से पता है अब यह क्या आता है देखिए आपको देखना पड़ेगा कि अलग-अलग types के जो transactions है ठीक है आपको पता है टीडी ट्रांसपर है तो टीडी ट्रांसपर है तो क्या होगा उनसीदा नॉस्ट्रो में आएगा क्योंकि physical delivery तो यहां हो नहीं रही न physically आपके पास डॉलर नहीं आ रहे physical transaction के लिए नॉस्ट्रो वस्ट्रो और लोरो अकाउंट नहीं है इस सारे electronic transfer के लिए तो SBI के पास SBI ने डॉलर खरीदा तो नॉस्ट्रो में आएगा तो हम अपना books भी तो बढ़ा लेंगे तो हमारा ये है एक्सेंस position जो अपने books में maintain करें ये भी बढ़ा लिए हमारा नॉस्ट्रो में भी आएगा बढ़ जाएगा अब मुझे बताइए हमने कोई spot में बेचा spot में बेचने का मतलब है हमने किसी को डॉलर दिया तो हम तो नॉस्ट्रो से पे किया होंगे क्योंकि हम तो electronically ट्रांसफर करें तो देखो हमारे नॉस्ट्रो में भी decrease हुआ होगा और हम अपना exchange position जो अपना books maintain करें उसमें भी हम foreign currency को minus करेंगे forward purchase किया हुआ है आज तो मेरे पास dollar नहीं आया लेकिन future में dollar आएगा तो अब आप मुझे बताइए जब future में dollar आएगा जब आएगा तब नॉस्ट्रो अकाउंट का balance बढ़ेगा लेकिन मैं तो अपने books को update कर लूँगा तो हम अपने books को update कर लिए कि हाँ मेरा dollar बढ़ गया लेकिन इसमें अभी कोई effect नहीं आएगा जब due date आएगा तब हमारे नॉस्ट्रो अकाउंट बढ़ेंगे अगर forward sale content किया हुआ है तो यहाँ तो आज decrease कर देंगे forward sale के लिए भी हो जाएगा अब एक DD की बात आती है DD इसू किया है SBI ने तो DD ने तो किसी customer को इसू किया होगा जैसे हमने यहाँ प explain किया है कि देखो अगर यह SBI किसी को DD इसू करता है मानले यह CHF में इसका मतलब इसने कोई मांगने आया होगा तो आप मुझे बताइए यह DD क्यों मांगने गया है क्योंकि हो सकता इनका transaction इस तरीके का होगा कि सामने वाले को DD pay करना पड़ेगा simple सी बात है यह जो Swiss exporter है इसने export किया था और सामने वाले को बोला था कि देख भाई तुम payment करोगे DD के साथ तो यह Indian importer क्या करता है इसके पास जाता है इनको रूपी देता है और यहां से CHF का DD लेके आ जाता है DD इनको transfer कर देता है जब यह DD present करता है इनके पास CHF currency आ जाता है आपको सोचना है कि इस transaction से यह अपना books कब update करेगा और यह nostro account में कब impact जाएगा यह आपको check करना है आपको पता है जब आज DD issue किया है तो Indian bank को तो पता चल गया कि मेरा CHF कम हो गया यह अपना books आज update कर लेगा लेकिन nostro account से तो balance अभी नहीं जाएगा कब जाएगा जब आपका DD present होगा तो यही हमने बोला है कि जब DD issue किया जाएगा तो आज increase कर increase? DD in for सॉरी यह रहा न decrease करना पड़ेगा और वहाँ तो कोई effect आज जाएगा नहीं जब DD present होगा तब हमारा nostro decrease होगा decrease तो होगा लेकिन जब DD present किया जाएगा वहाँ के बैंक में क्योंकि हमारा अकाउंट तो वहाँ पे है ओके DD cancel होगा तो भाई इसको बढ़ा दो इसमें तो कोई effect जाएगा नहीं अब जैसे bills होता है bills just like आपका क्या है एक check आगया post-dated check आगया आपके पास बाद में होगा तो आप मुझे बताए ये bills भी तो कोई customer ही लेके आया होगा customer के पास एक CHF में bills receivable था उसने bills receivable इसको दिया इंडियन बैंक क्या कहते है अरे मेरे पास तो CHF आ गया उसने CHF बढ़ा दिया लेकिन सही माइने में जब electronicallyly transfer होगी CHF क्योंकि account में जाएगा उपैसे लेकिन वो तो तब जाएगा जब due date आएगा तो यहाँ पे आपको CHF कब जाएगा जब due date आएगे maturity पे यहाँ जाएगा इसका मतलब जब मैं bill खरीता हूँ तो अपने books तो आज बढ़ा देते हैं है ना आज बढ़ा देते हैं लेकिन वहाँ पे कोई impact आज नहीं जाता है वो कब बढ़ता है due date पे जाके bill dishonor हो जाता है अगर dishonor हो जाता है तो यह हम आज घटा देंगे यहाँ पे कोई impact नहीं जाएगा और यह foreign currency अगर remit किया जाता है तो क्या करते हैं मतलब क्या है मैंने simple बोला कि foreign currency remit हुई मतलब हमने nostro से किसी को pay किया अगर nostro से pay किया तो यह भी decrease हो गए यह भी decrease हो गए explanation भी आपका हो जाता है अब आता है आपका letter of credit letter of credit क्या है बताई है already हमने थुरा दर पहले discussion किया था कि देखो जो importer की bank assurance देता है जो क्या केते है एक्सपोर्टर को वो जो assurance paper है guarantee paper को LC बोला जाता है तो यह देखो एक importer है यह exporter है exporter कहता है हम तुम पे वरुसा नहीं करते तो कहते ठीक है यह लो हम दोनों bank और आप मिलके एक हमने agreement कर लिया और यह paper जो है पेपर है इसको LC बोला जाता है letter of credit क्यों letter of credit बोला जाया है क्योंकि इस letter के basis पे उसने आपको उधार दिया है अगर यह LC नहीं देते तो यह supplier आपके क्या करता पहले पहले advance payment लेता तब समान भेजता आपको इसका मतलब आपको उधार जो मिला है इसी letter की वज़े से इसी letter of credit इसको बोला जाता है practically क्या होता है जब LC यह assurance देता है उसको की time पे आपको payment मिलेगा तो जब due date आता है तो payment भी यही करता है यह bank इसको directly payment कर देते है और इनसे यह पैसे ले लेता है तो एक तरीके से conversion हो गया रूपी आया और डॉलर लेके डॉलर आपने पे कर दिया ठीक है तो अब यहां क्या आता है LC transaction के अंदर क्या यह bank free में कर रहा है यह काम सोचने वाली बात है अब लोग नहीं sir यह free में क्यों करेगा तो आप बताए फिर कैसे करेगा क्यों करेगा तो यह bank क्या कहता है कि हमें अब आप इसके लिए charges दो हम free में नहीं करते हैं सारे काम तो bank क्या करता है देखो यह OTC transaction है इसके और इसके mutual understanding है वो क्या charge करेगा एक बार लेगा, दो बार लेगा, पांच बार लेगा हमें नहीं पता लेकिन अभी तक जितने बार भी question पूछा गिया है उसमें हमेशा आपको दो charges मिलता है क्या मिलता है पता है कि देखो आज जब हम बैठके यहाँ पे बाते करें उस टाइम हमें क्या करो opening charges दे दो तो यहाँ पे आपको दो तरह का charges पेवले देखिए एक opening charges pay well at beginning लेकिन यहाँ क्या होता है जो opening charges लिया जाता है वो कहते देखो spot rate पे जो equivalent amount होगा उसी पे हम लेंगे तो equivalent amount calculated at spot rate यानि कि जो opening charges आप calculate करोगे वो spot rate की equivalent amount पे क्योंकि आज हम दे रहे तो आज जो rate चल रहे उसकी equivalent amount पे निकाल देते हैं आप लोग जाते हो loan लेने तो आप तो दो तरह का charges लेता है आप से दो खर्चा लेता है आप से एक पता है क्या जिस ताइम loan ले रहे नो उस ताइम processing fee भी रख लेता है और फिर period kit में आपकी interest भी लेता है हम कहते है भाई processing fee ले तो चुके हो आप फिर interest क्यों ले रहे हो आप कहते है देखो वो तो starting की खर्चे लिया हमने अब जो पीरिट बीटता जा रहा है उसका आप मुझे interest cost भी दो यहाँ पे भी कुछ ऐसा ही concept यहाँ पे ले रखा है यहाँ क्या कहता है देखो bank कहता है देखो हमने जो initially कुछ आपसे agreement करें इसके लिए मुझे opening charges चाहिए जो starting में दे दो और मेरे बज़े से आपको उधार मिला है तो एक तरीके से funding करा दिया ना मैंने आपको यह bank कह रहा है किसको Indian exporter को कैसे funding करा दिया अगर मैं यह अगर document नहीं देता इनको ठीक है तो आपको उधार थोरण देता नहीं देता तो आज आपको fund का इंतिजाम करना पड़ता तो देखो मैंने fund का इंतिजाम कर दिया तो कुछ तो दो तो उसको बोलते है periodic commission commission payable on due date लेकिन ठीक है अब कहते हैं यह commission तो आपको 6 महीने बाद देना है यानि कि due date पर देना है लेकिन वो जो निकालो गया forward rate पर ठीक है दो तरह का तो यह दो तरह का charges होता है अब जब आप इसके question solve करने जाओगे तो वहाँ क्या होगा देखे एक payment जा रहा है six month पर यह एक payment जा रहा है six month पर एक जा रहा है आजके rate पर दोनों amount comparable नहीं होगा तो जो हम opening charges पर करेंगे नो loan लेके पर करेंगे तो ठीक होता है जब हम question solve करेंगे तो वहाँ पर हम आपको बता देंगे दो तरह का LC होता है revocable irrevocable अगर terms and condition change ना हो पाए तो irrevocable और terms and condition अगर change हो सकता है तो revocable आजके rate पर revocable LC इसूप नहीं होता है ओके चलिए आगे बढ़ते हम लोग cancellation of forward contract cancellation क्या है देखिए कहने के लिए cancellation है cancellation नहीं किया जा सकता है क्योंकि cancellation क्यों नहीं किया जा सकता है इसके पीछे जो होता है ये concept थोड़ा सा ध्यान से पढ़िएगा क्योंकि इसके थोड़ा लंबा आपको क्या किते हैं impact दिखेगा क्योंकि ये आपको question भी जो आते है अजके rate पर थोड़ा सा जादा ही तेड़ा यानि कि जादा ही गहराई में डालके question पूछा जाते है इसको थोड़ा ध्यान से logical ये आप समझ लीजिएगा थोड़ा तसली से में जो time भी अगर भोगा तो थोड़ा extra time ही लगा दूँगा इसमें cancellation क्यों नहीं होता है देखिए क्योंकि अच्छा वो दिया ही नहीं मैंने logic दिया ही नहीं थोड़ा से दिक्कत हो गई ठीक है कोई बात नहीं मैं अपनी तरफ से आपको बना देता हूँ यहाँ पर कि क्या होता है देखिए Mr. India के पास receivable था सुनना आप ध्यान से Mr. India के पास dollar hundred आने वाला था कौनसी time पर three month पर bank के साथ गया और इसने contract कर लिया कि मैं dollar आपके पास hundred लेके आऊंगा अब क्या rate दोगे मुझे बता दो तो bank ने आपको बोला कि देखो मेरे पास three month का rate जो हैना 70 का चल रहा है तो आपने सोचा कि चलो ठीक है contract कर लेते हैं दुनिया इधर से उधर क्यों न हो जाए हम dollar hundred देंगे हमारे पास 70 रूपी जाएगा ये बात हो गए अब आप एक चीज़ सोचा आपने कि जब ये forward contract किया जाता है आप इसको dollar देते हो hundred और इससे आप रूपी 70 ले के आ जाते हो ये bank इस dollar को क्या करेगा सोच के बता सकते हो ये bank ये जो hundred रेड लाक डॉलर होगा मानलो इसको क्या करेगा फिर ये बाहर बेचेगा ही न ये लेके तो बैठेगा नहीं और मानले जिए six month बाद इसका जो market में rate है dollar बेचने का ये हो जाता है 50 रूपीज तब तो फिर लूट जाएगा ये bank क्यों क्योंकि commitment के तहत commitment कर ली अपने आपका नहीं शुनेंगे तो उसके तहत आप से 70 रूपीज पर खरीदा bank ने लेकिन market में क्या rate चल रहा था उस ताइम पर 50 का तो आप मुझे बताएगे नुकसान हुआ या नहीं हुआ bank को तो याद रखेगा bank कभी भी अपना exposure open नहीं रखता है अपना risk open नहीं रखता है मतलब जिस ताइम आप contract करने गये थे न उस ताइम bank का एक आगे भी contract हो जाता है किसके साथ इंटर बैंक के साथ वो एक इंटर बैंक में जाता है information के लिए आपको अभी बताया तो थोड़ा दिर पहले कि इंटर बैंक rate से merchant rate जो derive किया जाता है और हर बार bank अपना margin रखके ही करता है तो यह देखो यह bid rate है bank का और यह जो apply किया है यह भी bid rate ही है क्योंकि खरीदने का ही rate है यह bid rate है तो अब मुझे बताये आपको पता है bid rate जो होता है merchant bid rate कम होता है क्योंकि इंटर बैंक में से जब margin minus किया था तो आपको क्या बना था merchant का bid rate बना था मतलब यह rate जो है न छोटा है यह rate छोटा है तो आपको पता है ये rate बड़ा ही होगा मालने जे 71 का rate होगा तभी जाके bank को क्या हुआ यहाँ पर bank जो होता है अब safe है क्योंकि bank को पता है हम इंटर bank को dollar 100 देंगे हमारे पास 71 आएगा हम इनसे dollar लेके इनको 70 देंगे काम बन जाएगा यह जो भी कुछ मैंने अभी बताया है यह सारा क्या है पता है यह है original contract जो हुआ था अब क्या होता है किसी region से किसी region से both parties have entered contract contract of the same currency different amount is loss of the gain of cancellation for cancellation both parties अच्छा वो तो क्या करना है वो मैंने बता दिया अब देखो forward contract has already been entered forward contract कर लिया गया which can't be completed due to the default of foreign customer अब क्या करता है foreign से जो पैसे आना था foreign party ने default कर लिया अच्छा जी यह default कर लिया तो यह पैसे नहीं आ पाया अब यह Mr. India आता है और इसको कहता है कि देख भाई यह मैं नहीं कर सकता cancel कर दो cancel का मतलब समझते हो cancel का मतलब होता है कि यह contract ही नहीं execute करना कहते देखो cancellation possible नहीं है क्योंकि हमारा भी contract आगे हो रखा है आप ऐसे कैसे बोल दोगे cancel कर दो cancel का मतलब होता है contract paper फार के dustbin में डाल दो ऐसा नहीं possible है तो कहते हम क्या करें फिर कहते हैं यह contract execute करना पड़ेगा cancellation is not possible commitment कर लिए अपने आपका नहीं सुनेंगे हम कहते हैं भाई कैसे तो फिर cancellation क्या हुआ फिर कहते हैं छोड़ो cancellation तो बस नाम है यह cancellation हो नहीं रहा है देखिया न आप ध्यान से इसलिए कुछ लोग cancellation से confused होते रहते हैं cancellation हो ही नहीं रहा है सोचिये कैसे bank बोलता है देखो जी ऐसा नहीं हो सकता है cancel नहीं कर सकते हैं आपके पैसे नहीं आए तो मैं क्या करूँ बताओ मैं इसको डॉलर ना बेचूँ मैं कहां से डॉलर दूँ इसको बताओ मैंने भी तो commitment किया था कि dollar दूँगा मैं कहां से तूँ बताओ Mr. India आप कहता है कि तुम्हें खरीदना ही पड़ेगा अब Mr. India मजबूर है कहते है ठीक है दे दे तुई दे दे अब मुझे खरीदना ही पड़ेगा ना चलो ठीक है आप दे दो मुझे तो Mr. India ने क्या करा यहां से dollar इन से खरीदा अब किस rate पे खरीदेगा बताओ अब जब गया तब खरीदेगा ना due date आ चुका था due date पे जो rate चल रहा होगा अब ऐसा तो है नहीं कि पहले से contract करके बैठा हुआ है तो यह क्या करेगा एक rate आ गया मान लिजे एक rate चल रहा है उस time पे उस time पे मान लिजे 72 का rate चल रहा है तो हो गया अब Mr. India को क्या हुआ सोचिएगा Mr. India ने इन से dollar खरीदा और इनको यहां पे दे दिया हो गया contract execute लेकिन Mr. India को क्या हुआ बताइए Mr. India को क्या हुआ 72 रुपीज देना पड़ गया dollar खरीदने के लिए और original contract के अंदर 70 रुपीज का था Mr. India को यह 2 रुपीज जो है पे करना पड़ गया और इसी का नाम रख दिया cancellation हम कहते हैं cancellation कहा है दिखाना आप कहते हैं ने cancellation देखो कैसे यह dollar जो खरीदने जाओगे तो ऐसा कौनसी बेवकूफ होगा कि counter पे जाके उनसे dollar लेगा और फिर उनको dollar देगा मतलब देखो आप dollar ले रहे हो और dollar दे रहे हो कहते हैं देखो cancel होगया net off होगया वाह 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 कितना बढ़िया नाम डाल दिया कि लिया और दिया तो चलते हैं ना देते हैं ना लेते हैं तो देखो cancel होगया net off होगया वो सिर्फ एक net off होगया cancellation नहीं होगया cancellation का मतलब contract फाड़ो 10 विन में डालो हो गया cancel? नहीं यह net off हो रही है एक currency देना एक currency लेना और यह जो 70 और 72 का difference है this is the loss of league gain under cancellation तो हो गया cancellation काता? यह देखिए कैसे बोला गया है for cancellation both parties have to enter opposite transaction of league contract for same currency देखो कैसे? bank ने पहले खरीदा था अब bank का उनको बेज रहा है अच्छा और तो बस हो गया opposite दोनों party को एक दूसरे के साथ same currency के लिए at applicable rate and settle differential amount यह differential amount आपको settle करना है फोजी loss of league gain of the cancellation इतना असान होता है cancellation इसी same चीज़ों को मैंने यहां से बताया था कि देखो इसको खरीदना पड़े गए यहां से तो यह क्या हो गया देखिए यह जो चीज़ मैंने यहां पर एक ही जगर लिखा था यह आपको अलग-अलग करके लिखा हुआ है यहां से यहां यह cancel हो गई तो आपका net of हो गया तो यह x और यह जो 70 का difference है यह loss gain कहलाएगा ठीक है तो देखिएगा इस पूरे एक process के अंदर इसका कोई लेना देना नहीं था वो तो मैंने सिर्फ आपको इसलिए समझाय था कि देखो क्यों cancellation possible नहीं है क्योंकि इसका भी आगे commitment हो चुका होता है इसलिए cancel ना होके net of करता है लेकिन उसी net of को यहाँ क्या नाम से जानते हैं हम लोग cancellation के नाम से अब यहाँ पर देखिए इस x को इस 70 से compare कर रहे हो है ना तो अब सोचो यहाँ पर bank को ज़्यादा देना अगर Mr. India को ज़्यादा pay करना पड़ा अगर यह x ज़्यादा है 70 से x is greater than 70 lost to Mr. India gain to bank differential amount payable by Mr. India to bank कोई दिक्कत आप 2 रुपीज दे दो ना मुझे तो कुछ लोग कहते कि सर इस bank को 2 रुपीज को फाइदा हो गया अरे bank को फाइदा नहीं हुआ है बोलोगे कैसे अरे यह जो इसकी आगे की जो commitment है ना आगे की जो commitment ही dollar देने का आप तो यहां net off कर लिए तो यह commitment कहां भी पूरा हुआ है उस commitment को execute करने में यह जो आपके पैसे है ना 2 रुपीज का जो gain हो रखा है वो उसमें जाके involve हो जाएगा आपके जेब में कुछ जादा नहीं बचेगा आपके जेब में 1 रुपीज बचेगा जो पहले से था जो आपने commitment करने से लिए इसलिए क्या हुआ बैंक के साथ नहीं हुआ वो जादा दिमाग मत लगाओ आप आप बस यह बोलो कि cancellation में कितने का loss gain हुआ तो हम कहते है cancellation का loss gain कितना होगा बताओ X का और 70 का difference तो यही मैंने बोला है अगर X मान लिजे छोटा हो जाता है तो gain to Mr. India हो जाएगा और loss to Mr. Bank कुछ लोग बोलते हैं कि लोग bank loss क्यों करेगा अरे इस cancellation में loss है net में loss नहीं है क्योंकि उसको जब interbank के साथ जो transaction को link करेगा तो इसको net में कट-कटा के bank को फाइदा ही होगा यह loss कभी हो नहीं सकता है अच्छा in case cancellation after due date और automatic cancellation on due date पहले यह 15 days हुआ करता था अब यह बदल के कितना दिन हो गया है 3 days का as amended in 2020 2020 में फड़ई ने जो है वो rule amend किया है तो उसके basis पाप का क्या हो गया यह 15 days नहीं अब आपका 3 days हो चुका है तो देखो क्या है in case cancellation after due date और automatic cancellation on due date plus 3 days यह मैं बताता हूँ क्या है कि अगर यह पहुँचे ही न कौन यह Mr. India अगर bank के पास पहुँचे ही नहीं cancellation कराने के लिए मतलब due date आ गया घर पे सो रहा है bank इंतजार कर रहा है कि अब आएगा तब आएगा वो आया ही नहीं कौन नहीं आया Mr. India आया ही नहीं कि डॉलर ले के आया है नहीं और कुछ बताया भी नहीं तो कितने दिन तक इंतजार करेगा तो इस case में bank कहता है तीन दिन तक इंतजार करेंगे after three days अगर ये Mr. India नहीं आता है three days तक तो क्या करेगा अपने तरफ से एक opposite contract करके उस दिन पे जो spot rate चल रहा होगा उस पे वो loss गें निकालेंगे और आपको demand भेज दिया जाएगा तो यहीं बोल रहे कि देखो loss होता है customer को तो pay well by customer pay करना पड़ेगा वो three days के बाद वाले पे मानने जिए three days बाद आपको loss हो जाता है cancellation के अंदर तो याद रखिएगा three days तक अगर नहीं पहुंचता है customer customer अगर नहीं पहुंचा है तो bank तो खुद से हो calculation कर रहा है तिसलिए इसको automatic cancellation बोलता है कि सामने बाले party आया भी नहीं तब भी bank cancel कर रहा है उनके अनुपस्थिती में तिसलिए इसको automatic cancellation बोला जाता है तो automatic cancellation कितने दिन पे होंगे due days प्लस three days पे अच्छा तो अगर मान लिजे जब cancellation कर रहे थे तो वह differential amount x or 6070 का वो differential amount अगर मान लिजे customer को gain हो जाता है तो pay करे या ना करे bank is not bound to pay मरजी होगा bank को तो pay कर देगा नहीं तो कोई बात नहीं नहीं pay करेगा note bank का position क्या होगा cancellation के बाद मतलब क्या पता है bank's existing position does not change due to the cancellation आपको पता है जब ये interbank में transaction किया था जब ये interbank में transaction किया था याद करिये यहां से ये जब party यहां से transaction किया था आपको पता है 71 का rate apply किया था यानि कि bank तो पहले से 1 रुपी का margin लेके बैठा हुआ आपको याद है ना interbank rate से merchant rate में bid rate छोटा होता है तो 71 लाता है 70 देता है ये जो 1 रुपी का जो profit पहले से book किया ना ये change नहीं होगा bank's existing position does not change due to the cancellation in other word gain recorded by bank at the time of original forward contract with the help of interbank transaction interbank transaction के help से जो आपने gain book किया था और starting में remains unchanged even customer cancels existing forward contract ये cancel भी कर देंगे न तो उनके एक रुपी का ही gain होगा उससे जादा नहीं होगा चाहे इस cancellation में 10 रुपी गवा दे या 10 रुपी कमा ले वो जो होगा इदर की transaction में compensate होके आपके जेब में 1 रुपी ही बचेगा यानि कि ये 71 और 70 का difference ही बचेगा ये ध्यान रख लीजेगा अगर किसी को इस पे जादा analysis करना है तो आप दो-तिन example लीजे और interbank के साथ transaction कीजे फिर इदर से cancellation करिए और देखिए क्या cancellation का difference आपके जेब में बचा देखना नहीं बचेगा ठीक है कब-कब cancellation किया जा सकता है before due date on due date after due date after due date में कब होगा बताइए after due date में या तो आप due date के एक दिन बाद आ जाओ या आप due date के 2 days बाद आ जाओ due date के 3 days बाद आ जाओ और 3 days बाद आओगे तो कोई फरक पड़ता ही नहीं क्योंकि हम after 3 days automatic cancellation कर देंगे आपके अनुपस्तिती में cancel कैसे होगा पहले ही बोल दिया है opposite transaction करो हो गया कता जब before due date का cancellation होता है तो किस rate पे cancel करोगे मान लिजिए ये cancellation के लिए ये इसने approach कर दिया 2 ही महिने बाद यानि कि 3 मन्त बाद payment आना था लेकिन जहां से payment आना था न उसने मुझे 2 महिने बाद ही inform कर दिया कि payment नहीं आएगा जी तो अब मेरे पास 1 मन्त बचा हुआ है 1 मन्त बचा हुआ है और मुझे पता है कि ये मैं नहीं दे पाऊंगा तो मैं क्या करता हूँ 1 मन्त पहले ही जाके cancel कर देता हूँ वो जो cancellation होते हैं तो उस पे हम dollar खरी देंगे है ना तो before due date का cancellation हुआ लेकिन आपको पता है ये तो देना है आपको जहां आए हो approach किये हो cancellation के लिए उसके एक महीने बाद आपको ये payment करना है लेकिन जब आप cancellation करने आए तो एक महीने पहले ही आ चुके हो तो क्या उस दिन के spot rate पे आप opposite contact करोगे कहते हैं नहीं जब ये देना था उस दिन की opposite contact करना मतलब आपका कितने दिन बचा हुआ है one month तो one month के forward rate पे आप contract cancel करना यानि कि before due date का cancellation जो होता है forward rate पे होता है ताकि जो आपका receipt payment जो net off करें नहीं वो दोनों का date match हो क्योंकि हम one month पहले आए हैं तो one month बाद का settlement होने वाला था ना तो आपको one month बाद का opposite contract करोगे तभी तो dollar लेना देना same date पे match होगी तो आपका contract cancel होगी तो इसलिए forward rate पे cancel करना पड़ेगा लेकिन forward rate of remaining period to maturity अगर आप due date पे जाके cancel कराते हो तो spot rate से cancel होगा यानि कि यह जो X जो apply होगी न यह spot rate होगी अगर due date पे गया हो तो before due date गया है तो यह आपका forward rate होगा और अगर पहुँचे ही नहीं तो अब आपके पास 3 days का time है cancellation के लिए तो आप क्या करोगे बताइए जिस दीन आओगे यानि कि due date पे नहीं आया हो तो due date के अगले दीन आओगे जिस दीन आओगे उस दिन का spot rate नहीं आओगे तो due date के two days बाद आओगे उस दिन का spot rate नहीं आओगे तो due date plus three days का spot rate यही मैंने बोला है automatic cancellation डीडी प्लस थी डीज पर हो जाएगा या डूडेट पर करवा आफ्टर डूडेट हर केस में स्पॉर्ट रेट ही अवलेवल होगा तो किस दिन का स्पॉर्ट रेट स्पॉर्ट प्रिविलिंग अप्रोच डेट और ऑटोमेटिक कैंसिलेशन डेट whichever is earlier ध्यान से रखना कभी भी अप्रोच करें कोई मतलब नहीं है मालेजिए आपके पांस आता है कस्टमर दस दिन बाद हम कहते भाई तुमारे दस दिन तो बाद आए हो तो अप्रोच की हो 10 डेज बाद लेकिन आटोमेटिक कैंसिलेशन डेट कौन सी है डिव डेट प्लस थी डेज तो दोनों में से जो पहले हो जाएगा उसी दिन का स्पॉर्ट अप्लाई होगा मतलब आप 10 डेज के बाद भी आओगे न तो हम 3 डेज बाद वाले रेट से ही कैंसल करके उसी दिन के स्पॉर्ट अप्लाई करके कैंसल कर देंगे ठीक है एक आता है एक्स्टेंशन फिर वही बात भाई जब कैंसिलेशन नहीं हुआ था तो एक्स्टेंशन कैसे होगा कैंसलेशन कहा हुआ था तो नेट आफ था उसको कैंसलेशन थोर न बोला जाएगा तो वही चीज है एक्स्टेंशन करने के लिए आगए आता है बैंक में और बैंक में क्या बोलता है कि देखो जी मैंने डॉलर लेके नहीं आ पाया मेरे डूड डेट वन मन्त इसका मतलब क्या हुआ कि जो आपका और जीला काॉंट्रक्त था उसको निट ओफ करो यांनि की केंसल करो बोल सकते केंसलेसंगर वाट यूजर करें सब लोग करते हम भी वहिए बितव करते लेकिन समझो उसको reacte उसको निटů तो पुराने को केंसल करो और नआ का इंतर करो तो हो गया extension, खतम हो गई बात, extension of forward contract तो नहीं possible है, लेकिन extension का objective अचीव किया जा सकता है, by taking following action, क्या following action है देखिए, before due date, before due date अगर आप आए हो extension के लिए, तो cancel करो original forward rate को use करके, आपको पता है, before date का cancellation कैसे होता है, forward rate of remaining period के लिए, और नया forward contract अटर कर लो, हो गया extension, due date पे आए हो भाई, cancel करो, spot rate पे पुराने वाले, और एक नया forward contract अटर कर लो, just date के लिए चाहिए, उस date के लिए, हम कहते है, after due date का extension हो तो, कहते है, देखो, after due date extend कराने आ रहे हो नो, contract को आगे के तरफ, तो maximum three days का time है, उससे बाद नहीं हो सकता है, तो three days तक आप आ जाए है, नहीं आओगे, तो क्या होगे, देखो, cancel करेंगे, three days से पहले ही approach करना पड़ेगा, three days के बाद approach करोगे, तो जिस दिन approach करोगे, उस दिन का नया forward contract कर देंगे, तो cancel करें, original contract, at spot rate, prevailing on the approach date, or automatic cancellation date, whichever is earlier, cancel तो उसी पे करोगे, enter करो new forward contract, जिसने दिन का चाहिए आपको एक सीज़ और देखिए, extension में कह रहे ही कि बताओ, extension का क्या charges पे करना पड़ेगा, तो जो cancellation की loss gain है, जो cancel करने का loss gain है, उसी को बोला गया है, extension का charges, इसी के साथ extension भी खतम हो जाता है, तो अब देखिए, एक hot से topic आगए, इस hot topic को अगर आप यहाँ थोड़ा ध्यान से देख के क्या हुआ, इस summary है, पूरे के पूरे जितना भी अभी cancellation पड़ा है, पूरा का summary है, execution, cancellation, extension और forward contract on different dates, क्या क्या देखो, या तो before due date, या on due date, या after due date, जो कि due date plus 3 days maximum जा सकता है, देखो, तीन काम हो सकता है, forward contract के साथ, execute हो सकता है, cancel हो सकता है, extend हो सकता है, on due date पे भी यह ती execute, cancel या extend, after due date भी तीन चीज़ हो सकता है, extension, आपको पता है, before due date का cancellation अभी अभी बढ़ा दिया, extension भी बढ़ा दिया, due date का आपने तीनों चीज़ बढ़ लिया, लेकिन after due date में क्या होगा, अभी आपने नहीं पढ़ा है, और sir, after due date का बता तो दिया, सिर्फ rate बता है कि इस rate cancel होगा, उससे ज़्यादा और कुछ कहां बता है, इस situation के लिए, फेड़े ने एक बहुत बड़ा complicated rule बना रखा है, इस situation के लिए, और इस situation के लिए, मतलब अगर कोई due date से पहले आजाए, forward contract को execute कराने, execute कराने का मतलब क्या है, मैं bank में गिया था, three month का forward contract किया, और दो महीने पर भी चला गया, dollar खरीदने बेचने, delivery लेने के लिए, तो यह हो गया क्या, before due date का execution हो गया, तो बोलो कि सर यह possible कैसे, due date से पहले जाके dollar delivery कैसे हो जाएगे, फेड़े ने बोला, क्या होगी, execute करो, agreed forward rate पे, मतलब क्या हुआ, यह तो बहुत बड़ी मुसीवत create कर दिया, दे funded, buy करके जाएगा, या sell करके जाएगा, और होता क्या है, customer दो ही महिने पे आगया, और यहीं पर delivery मांग रहा है, तो यह तो होना ही नहीं चाहिए था, क्योंकि आपको पता है, bank ने यहां के लिए commitment अगर कर रखा है, तो bank की commitment आगे के लिए भी बढ़ा हुआ है, interbank के साथ, क्योंकि आप से अगर buy sell का contract किया था, तो bank भी तो अपने contract extend किया है, interbank में, और आप आचुके हो यहां पे delivery लेने के लिए, और फिड़ा ही कहता है, दो delivery इनको, गर्जब हो गई, due date यह था, और तुम कहरे हो due date से पहले ही उसको delivery दो, delivery देना execute करना होता है, ठीक है, और वो अभी किस rate पे, जिस rate पे agree किये हो न पहले, originally जिस rate पे agree किये थे, dollar खरीदने या बेचने का, उसी rate पे आपको यहां dollar का delivery देना पड़ेगा, गजजब है, interest on outlay of fund, swap difference, यह तीन चीजों का adjustment करवाया है, किसने, fed अई, यह जानना है, यह जानना है, इसके बदबसाप का, Forex का concept almost, खतम ही हो जाता है, उसके बद कुछ बसता नहीं है, तो चलिए, execution देखते हैं, कैसे होता है, execution, यह diagram बना रखा है, इसको थोड़ा ध्यान से आप लोग पढ़िएगा, ठीक है, क्या होता है, इसमें देखे, एक originally, एक एक करके point पे ध्यान दीजिएगा, जहां जहां मैं mark कर रहा हूँ, वहाँ पे, 15th June को export हुआ, ठीक है जी, 15th June को क्या किया गया है, export 3 month का उधार दिया गया है, तो यह payment कब आने वाला है, बता सकते हो, 15th June से 3 month, July, August, September, आप देखे, 15th September में payment आने वाला है, receivable है, ओके, 15th September को आने वाला था, लकिन हम पढ़ क्या रहे हैं, early delivery, delivery, सामने वाले पार्टी ने न, मुझे पहले ही pay कर दिया, और मेरे पास एक मन्त पहले ही पैसे आ गए, जान से देखे, जब 15th September में आने वाला होगा, तो मैं, exporter, bank में जाके contract कर चुका होगा, कब 15th September को एक contract enter करके आ चुका होगा, गलत, 15th June को ही ये contract किया होगा, delivery date रखा होगा 15th September, क्योंकि आपका export कब हुआ है, 15th June को, तो जब 15th June को मैंने export किया है, तो मुझे तो पता है न, कि 3 मन्त बाद मेरे पास dollar आने वाला है, तो मैं bank में गया, और bank को क्या बोला, कि देखो जी, मैं आपको 3 मन्त बाद, यानि कि 100 September को dollar दूँगा, बताओ क्या rate देते ह बैंक ने मुझे rate दे दिया, मालेजे 65, तो ये contract किस दिन पर किया गया, 15th June को किया गया, जिस दिन मैंने export किया था, उसी दिन कर लिया, आपको पता है, bank भी अपना contract आगे extend कर लेगा, ये रहा third number, कौन point, इसने भी क्या करा, कि अच्छा, यहां से dollar आएगा, यह सोच रहा ह चलो ठीक है, हम भी dollar क्या करेंगे, यहां से receive करेंगे, मतलब यह bank क्या कहता है, हम dollar base देंगे, इसने भी जाके अपने contract आगे, extend कर लिया third part में, ये भी कौन सी दिन पर हुआ बताओ, ये contract 15th June को एंटर किया गया, 3 मन्त के लिए, और आपको पता है, जितने यहां से उससे कम देंगे bank, क्योंकि bank को पता है कि exchange margin कमाता है bank, तो इसने contract किया 65.5 पे, और इसने 65 देने की बात किया, मतलब bank का original जो आपका point बनता है, ये कितना original profit book करके बैठ गया, बता सकते है कोई, 0.5 का, ध्यान से सुनिएगा, 0.5 का original profit book करके बैठा हुआ है, कौन, bank, ये सार काम खतम हो गया, 15 जून का, ये भी अपने day-to-day activity में लग गये, bank भी अपने day-to-day activity में लग गये, interbank में भी होने लग गया, यानि कि 15 जून को क्या-क्या काम हुआ बताइए, पहला, दूसरा और तीसरा transaction हुआ है, 1st, 2nd and 3rd transaction 15 जून को होके सब अपने day-to-day activity में लग गये अब आगे 15 जून का, इस customer ने क्या किया, उस customer ने हमें पहले ही पैसे दे दिया, अब आपको क्या बताइए, अब आपके पास अगर dollar hundred आ चुका है, तो आप कहते हो कि ठीक है, हम dollar hold कर लेते हैं, क्योंकि due date तो आया है नहीं, क्योंकि हमें तो कब देने की बात हुई थी, 15 September को, तो दे देंगे 15 September को, क्या government आपको hold करने को अलाओ करेगा, क्या, नहीं अलाओ करेगा, इसका मतलब आपको ये dollar आज ही बेचना पड़ेगा, तो काइदे से क्या होना चाहिए था, ये सब चलता रहता है, इसको cancel करा दो भाई अब, क्योंकि तुम ये काम नहीं कर डाल दिया कि तुम्हें ये accept करना पड़ेगा, किस डेट पे, 15th August को, तो as per the contract, delivery on 15 September था, 15 September पे आना चाहिए था, लेकिन actual हो गया, 15th August को early delivery हो गई, अब बैंक तो मजबूर है न, अगर फेड़े ने बोल दिया तो इनको तो खरीदना पड़ेगा, लेकिन खरीद के ये hold त 15th August को, ये क्या करेगा, देखो, ये डॉलर बेच दिया, इंटर बैंक में ले जा किया, तो ये जो बेचा है, किस डेट पे बेचा है, 15th August को, जब delivery आया, तो ये हमारे को 15th August का export rate चाहिए होगा, और ये 15th August का export rate चल दा था, अब ये देखो, इंटर बैंक डॉलर खरीद र 64 का rate अपलाई हो गया, अब देखें क्या होता है, इस दौरान, बैंक के पास आया 64, लेकिन फड़े इने क्या बोला था, देखो भाई, commitment के मुताबिक तुम्हे 65 पे ही डॉलर खरीदना पड़ेगा, तो बैंक को देना पड़ रहा है 65, और बैंक के पास आ रहा है 64, बैंक क ऐसे ही बैठा हुआ था, बैंक कहते देखो, मेरा तो contract 15 अब September का था, तुम 15 September को मैं पैसे का इंतिजाम करता, तुम 15 September मुझे देते, मैं तुम्हे 15 September को देता, आज मेरे पास एक रुपे नहीं है, सीधा बोलता है, बैंक देखो मेरे पास एक रुपे नहीं है, 15 August को कुछ भी नहीं है बैंक के पास, तो बैंक कहता है, देखो मेरे पास जो डॉलर तुमने दिया था, उसको बेज के तो मैं 64 लाया, और मैं तुमें 65 पे कर रहा हूँ, बैंक कहां से लाँ बताओ मुझे, बैंक कहता है, मैं 64 ला रहा हूँ, तुमें 65 दे रहा हूँ, मैं ये 1 फड़े को पूछता ये bank तो फड़े इन्हें बोला इनको कि एक काम करो तुम एक रुपी लोन ले लो और ये लोन लेके इनको पे कर देना ठीक है तो बोलोगे कि इंटरस्ट नहीं देना पड़ेगा तो कहते इंटरस्ट इनसे चार्ज कर लेना किनसे एक्स्पोर्टर से तो यही चीज वहाँ पे लिखा है कि यह जो आउटफलो हुई न वन रुपी का इस पे इंटरस्ट तुम इनसे चार्ज कर लेना कितने दिन का चार्ज करोगे तुम्हें लोन कितने दिन का लेना पड़ा बताईए वन मंत का लेना पड़ा न क्योंकि वन मंत पहले आ गया है तो एक काम करना इसको बोला गया है इनीसियल आउटले यानि कि आउटफलो बोल आउटले ओफ़ंड हो गया यह यह वाले वन रुपी का जो एक्स्टरा है हो इस पे इंटरेस्ट चार्ज करना तो आपने देखा था यही मैंने लिखा था इंटरेस्ट ओन आउटले ओफ़ंड जो होगा न वो आपको रिसीव करना है सामने वाले से एक्जक्यूट करना फॉर्वार्ड कॉंट्राक्ट कमिटेड रेट पे दो चीज आपको समझा गए अब तीसरा आते स्वाप डिफरेंस का अब कहते दिखी देखिए यह जो वन रुपी मुझे ज़ादा देना पड़ा है एक तो फंड का भी इंतिजाम करना था और एक रुपी ज़ादा दिया है तो ऐसा थोरने कि वो वन रुपी मुझे वापस कर देगा 15 सप्टेंबर को मैंने जो लोन लिया है वो रिपेमेंट भी तो मुझे ही करना पड़ेगा एक तो इंटरेस्ट देना पड़ा तो कहते ठीक है इस वन रुपी पे एक इंटरेस्ट ले लो और बागी है जो वन रुपी जो मैंने एक्स्ट्रा पे किया है वो भी तो मेरे ही पॉकेट से गए है न तो मैं उसको क्या करूँ कहते वो भी उनसे रिसीव कर लेना तो मैं कहते हूँ कि इतना से काफी हो जाएगा कहते नहीं सिर्फ वन रुपी रिसीव करना काफी नहीं है तो मैं कहते हूँ क्या रिसीव और करना है तो हम कहते देखो इस bank को अभी ये contract भी तो अब execute नहीं होगी न क्योंकि जब ये 15th September को due date पे ये आएगा ही न क्योंकि तो पहले ही आ गया तो ये जो original contract था अभी ये भी तो execute नहीं होगा हम कहते हाँ नहीं होगा तो जब ये नहीं होगा तो इसको भी तो cancel करने पड़ेंगे हाँ करना पड़ेगा एक चीज याद रखिएगा और ये चीज bank को उसी दिन पता चल चुका है bank को किस दिन पता चल चुका है 15th August को ही पता चल गया कि ये contract अब execute नहीं होने वाला है जो हमने enter किया था तो bank क्या करता है इसको cancel करने के लिए 15th August को ही 1 month का opposite contract कर लेता है कौनसी रेट पे 15th August को ही 1 month का opposite contract कर लेता है ये dot dot line वाले 6th number कौनसी रेट पे क्या 6th number 15th August को तो देखो 6th transaction भी 15th August को हुआ है 5th transaction भी 5th और 6th transaction दोनों 15th August को हुआ है और ये जो payment का जो receive हुआ है वो भी 15th August को हुआ है अच्छा तो अब क्या हुआ देखो यहां भी इनको loss हो गया नहीं लग रहा है किसे देखो यहां पे bank को देना पड़ रहा है 67 और लेने की contract हुआ था 65.5 में तो क्या हुआ बताइएगा यहां पे आपको 67 माइनस 65.5 1.5 रुपीज का यहां का loss 1 रुपी का यहां का loss एक्स्टा देना पड़ा और 0.5 जो मैंने पहले से सोचके बैठा था कि profit होगा वो भी मिस हो गया मेरा इस पूरे दोरान में बहुत ही गलत हुआ है इसके साथ तो बैंक के साथ तो बहुत गलत हुआ 1.5 यह गया 0.5 यह मिस हो गया 1 रुपीज यहां एक्स्टा गया टोटल हिसाफ देखा जाए तो 1.5 प्लस 0.5 प्लस 1 टोटल 3 रुपीज का नुकसान बैंक पे आ गया है बैंक कहता है यह ले लो न उनके swap difference के नाम से क्यों डेंसन ले रहे हो आप फिड़ा ही कहता है बैंक को कि तुम swap difference उनसे 3 रुपे चार्ज कर लो फिर कुछ लोग के दिमाग में आएगा अरे यह जो हम लोग चार्ज करेंगे अभी यह जो 3 रुपे चार्ज करेंगे तो क्या इतना सारे calculation करके बैठना पड़ेगा रहे नहीं नहीं ऐसा नहीं करना कुछ भी ना आपको यह सोचना है ना आपको यह सोचना है कुछ भी नहीं सोचना है तो हम कहते कैसे 3 रुपे निकाले यह जो contract था और यह जो rate था इन दोनों का difference ही आपका net impact आने वाला है चाह कुछ भी rate रख लो यहाँ पे कुछ भी rate रख लो यहाँ पे इसका मतलब क्या हुआ कि क्या rate है नहीं है all are irrelevant आपको क्या करना है यह और इसका difference ले लेना है swap difference खतम हो गया यह देख रहे हो 67 और 63 64 और यह 63 का difference कितना आ रहा है बताईए देखो ध्यान से इधर 64 आया हुआ है देखो नहीं हाँ पे 64 आया और इस line पे 67 गया तो मतलब 3 रुपे का आपका net burden है यहाँ पे दोनों transaction को मिला के यह transaction और यह transaction सबको मिला दिया जाए तो net burden जो है 64 जेब में आया है और 67 यहाँ जा रहा है मतलब यह क्या हो गया बताईए 3 रुपीज का यह 3 रुपीज का आपका swap loss ले लेना है 3 रुपीज का अगर 100 रुपे का transaction था तो यह 300 हो जाएगा outlay of fund कितना हुआ 100 रुपीज का कैसे 65 और 64 multiply by 100 तो 100 रुपीज का outflow of fund है this is inflow bank has choice to pay interest अगर यह inflow होता है अगर जैसे कि क्या होता यह हो जाता 66 तो bank के पास तो inflow हो जाता तो इस पे interest देना है नहीं देना है bank के पास choice होता interest किस पे निकालोगे इसी 100 रुपीज पे निकालोगे कितने दिन के लिए निकालोगे 30 days के लिए क्योंकि 15th September से 15th August जो है कितने दिन का है 30 days का है तो यह interest आपको निकालना है this is the early delivery यानि कि यह सारे काम करना होगा आपको early delivery के लिए अब यह करह जाता है late cancellation की बात करते है after due date का चाहे execution हो चाहे cancellation हो चाहे extension हो तीनों का condition में bank क्या कहता है कि देखो जान से सुनिएगा चलो इस example से ही समझते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहेगा फिर again हम एक transaction लेते हैं इंपोर्ट का 15th June तीन मेने का transaction payable था 15th September को कितने dollar payment करना था 100 सुनिएगा 15th September को payment करना था इंपोर्ट किया है 15 June को आपको पता है जिस दिन पे मुझे पता है कि pay करना है तो मैं पहले ही जाके 15th June को ही एक contract करके ले के आ जाऊँगा तो मैंने एक contract किया कि मुझे dollar खरीदना पड़ेगा और rate तय हुआ 65 का याद रखिएगा एक कब हो गया ये transaction 15th June को तो पता ही आपको कि bank भी अपना transaction आगे extend करेगा bank को पता है कि अगर dollar बेचना है तो bank भी dollar खरीदने का contract लेके आ जाएगा है ना और आपको पता है originally कितना यहाँ पर contract कितना book करके बैठ गये बताए जल्दी से तो bank जो होता है वो 1.5 का जो original है वो पहले से book करके बैठा हुआ है अब ये सारे काम हो जाता है कौन कौन सी काम हो गया 15th June को एक import हुआ दूसरा original forward contract ये वाले और एक forward contract ये सारा हो गया अब सब लोग बैठे हुए ये भी अपने day to day activity में लग जाता है बैंक भी अपने day to day activity में लग जाता है अब इंतजार करें due date का 15th September आ गया ये जो है ये चुट्टी पे गया हुआ है गोमने के लिए इनको याद भी नहीं है और सामने वाले को भी payment नहीं कर रहा उसने default कर लिया माल लो ये dollar खरीदने आया ही नहीं कौन importer ये भूल गया ये बिचारा bank जो है वो बैठे है इंतजार कर रहे importer अब आयेगा dollar लेने तब आयेगा dollar लेने साम हो गया dollar लेने आया ही नहीं लेकिन bank ने तो ये contract execute करना पड़ेगा न क्योंकि अगर importer नहीं आएगा तो ऐसा तो है नहीं कि bank भी ये नहीं खरीदेगा जो original ही किया गया था तो bank को तो ये original contract interbank वाले execute करना पड़ेगा ठीक है तो ये जो contract execute करेगा तो अब ये तो आया ही नहीं है तो ये क्या करेगा इस dollar को लेके बैठेगा नहीं अपना risk नहीं बढ़ाएगा ये जाएगा interbank में वो बेच देगा ये interbank में जाके बेचा किस दिन पर बताएगा 15th September को जिस दिन due rate था due rate पर जाएगा बेचने तो ये गया interbank में तो याद रखिएगा 15th September के spot rate लेगा वो ये कुछ rate चल रहा था अब देखो interbank dollar buy कर रहा है तो bid rate अपलाई होगा 62.5 का 62.5 का rate अपलाई हो गया ये bank के पास आ गया ठीक है अब आते हैं ये तो पहले ये transaction complete हो गया अब आप मुझे बताइए अब कब आएगा ये पता भी नहीं है हो सकता है कल आए हो सकता है परसो आए हो सकता है 3 days बाद आए या हो सकता है आए ही ना कभी लेकिन नहीं भी आएगा तो due date plus 3 days पे तो contract cancel हो जाएगा वो खुद कर देगा opposite contract ये वाले contract जो हुआ था ना ये cancel तो हो नहीं है लेकिन इस cancel तो होगा लेकिन कब होगा कल होगा after one day या after two days या after three days कब होगा हमें कहां पता अभी वो तो जब आएगा तब पता चलेगा ना तो अब क्या करे ये three days का रिस्क आ गया क्योंकि आपको पता है कि जब वो कल आएगा ना तो ये contract जो हुआ था ये cancel तो होगी कैसे cancel होगी बता ये opposite contract करके ये rate वारे dotted line जो है ने cancellation का है ये cancellation तो होगी ये तो clear है लेकिन ये cancellation जो हो सकती है कब होगी वो मुझे अभी नहीं पता और आपको ये एक और भी चीज पता है जब ये cancel होगी ना तो यहाँ पे जो rate अपलाई होगा ना spot rate इस date पे जिस दिन cancellation के लिए आएगा हो उसके लिए 3 days का time है 3 days में से किसी भी दिन का ये rate आपका अपलाई हो सकता है और वो भी कॉनसी rate spot rate और आपको एक और भी चीज बता है हमने क्या बोला कि माल लेजे 3 days में ये rate ना importer के favor में हो जाता है 104 ध्यान से ये 100 हो जाता अरे देखो आप importer को मिलता 100 और importer को pay करना पड़ता 65 आपको नहीं लग रहा है कि importer को फाइदा हो जाता हाँ होता ये दूसरी बात है कि 24 है उनके पास pay करना ना pay करना तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है ध्यान से सुनिएगा ये जो 62 का rate है ये जो 62 का rate है ये क्या rate होगा हमें नहीं पता हो जिस दिन आएगा तो उस दिन पता चलेगा तो यहाँ पर risk आजाता है मैं भूली जाता हूँ कि revision करा रहा हूँ चलो आगे बढ़ते मुझे ज्यादा logic नहीं आए explain करना है मुझे सिर्फ बताना है कि करना क्या क्या है ठीक है तो आपको क्या करना होता है ये जो आपका risk involved है 3 days का उस 3 days के risk को हिज़ करने के लिए वो क्या करता है कौन interbank क्या करता है same contract दुबारा करता है याद रखिएगा जो काम पहले किया था वो ही काम दुबारा करेगा वो क्या करते है डॉलर खरीदने के लिए एक और सर्त लगा लेता है उसको चाहिए 3 days का contract minimum minimum 3 days का 1 month हो जाए 15 days हो जाए कोई फर्क नहीं पड़ता है क्यों फर्क नहीं पड़ता है सुनिएगा इसलिए फर्क नहीं पड़ता है कि तुम जब आओगे तो उसको भी वो cancel करेंगे अब cancel तो करना है अब किस rate पे करना है वो तो जब होगा तब देखेंगे लेकिर एक चीज़ क्या होगा देखिएगा ध्यान से अब इस पूरे process में क्या क्या situation आ गई एक तो क्या हुआ देखो हमारा ये जो contract था 63 पे हमने dollar खरीदा और हमने सिर्फ 62.5 पे बेज पाए क्योंकि commitment के मुताबिक 63.5 देखे हमें खरीदना पड़ा dollar और जेब में आया 62.5 एक तो ये नुकसान कर रहे हैं उपर से जब इसको cancel करेंगे बाद में क्योंकि जब आ जाओगे तो फिर ये contract तुम रखने ही सकते वो भी मेरा नुकसान होगा तो इन सारे नुकसान को जो होते हैं हम अभी ही receive कर लेते हैं किन से? importer से तो ये जो difference है नहीं ये जो नया contract एंटर कर रहे हो और ये इन दोनों के बीच का difference जितना बनता है वो as a swap difference ले ले लेना एक दूसरा ये आपको 63 देना था और आपके जेव में आया था 62 कॉंसी रेट पे 15 सेप्टेमबर के ये वन रुपी का इंतजाम आपने कैसे किया तो कहते देखो ये वन रुपी का इंतजाम आपने लोन लेके किया होगा तो इसका जो interest होगा नहीं आप चार्ज कर लेना तो interest किस-किस का चार्ज करोगे बताईएगा आपको बहुत आसान है याद करना मैं याद करना बता देता हूँ देखें कैसे याद करना ये जो है ना delivery जो हो रही है देखो किस दिन अप्रोच कर रहे हो 15 अउगस को अप्रोच कर रहे हैं यहाँ आया और यहाँ गया यह जो दोनों का लाना जाना का जो difference यानि कि this और this इस पे आपको interest कालकुलेट करना है अभी के case में यह जो delivery हो रही थी ना 15 September को तो आपने pay किया, bank ने pay किया 63.5 और receive किया इतना receive कम होता है, payment जादा होता है यह हो गया outflow इस outflow पे interest उनसे charge करना अगर यह हो जाता कम मान लिजे यह आपका आजाता यह आजाता 70 का inflow हो जाता 70 आता 63.5 जाता तो इन दोनों के बीच के difference जो inflow है, उस पे जो interest बनता है आपको मर्जी हो तो इसको transfer करना ना मर्जी है तो ना transfer करना तो interest किस पे निकालोगे इन दोनों के difference पे आप interest निकालोगे और यह और यह rate का difference हो यह आपका swap loss है यह पूरे amount आप उनसे recover कर लेना ठीक है, तो देखिए outlay of fund क्या हो बताइए 62.5 और 63.5 का difference interest on outlay of fund इस पे आप interest calculate करोगे लेकिन अब आप मुझे बताइए interest कितने दिन का calculate करोगे माल लिजे importer आता है 10 दिन का कहते उससे कोई मतलब नहीं है हमारे पास maximum 3 days का time है क्योंकि 3 दिन बाद तो मैं cancel करी दूँगा और demand में भेज दूँगा उसको आप बोलो कि importer नहीं आया अगर तो demand कैसे होगा अरे importer से जब हमने contract किया होगा तो उसके bank account को debit करने का authority होगा मेरे पास ऐसा थो नहीं कि bank account ऐसे छोड़ bank ने इस importer को पैसे नहीं ले सकता है इसका मतलब maximum 3 days का risk है तो यह जो आपका interest on outlay of fund जो बनता है न इस पे सिर्फ 3 दिन का interest निकालना आप only 3 days का interest निकालोगे इस 100 rupees पे सबसे पहली बात और आप बोलो कि 3 दिन का ही क्यों लेंगे अगर 10 दिन बात आएगा अरे उनकी account debit करके 3 days का interest चार्ज कर लोगे न तो इस पे आप कितने दिन का interest लोगे 3 days का और इन दोनों का बीच का difference जो है वो क्या लोगे swap loss की तरह होगा देखो ध्यान से loss या नहीं है आया 62.5 गया 67 loss है ये ये swap loss इन से recover करना इधर वाले loss उनकी बज़े से ही हुआ है तो देखो कितना हुआ 62.5 और 67 ये loss हम recover करेंगे आपको पता है वैसे मैं ऐसे ही बोल दो सीधा ये 4.5 रुपीज का जो loss है न एक कौन-कौन सी loss इसमें पता है ये वाले loss भी है और इसके cancellation जो होगा वो loss भी है और यहाँ पे जो वो दोनों loss इसमें ने include है ये 4.5 से ज़्यादा नहीं हो सकता है आप अपना check कर लिजेगा मैं आपको normal watch में सारे example देके calculation भी कराता हूँ अभी time नहीं है already हमारा time साथ ज़्यादा हो चुका है मारा target था 4 hour का साथ 4 hour से ज़्यादा हो चुका है अब ये almost खतम ही और कुछ नहीं है आया 10 दिन बाद हम क्या करे हम किते तुम आओ जब आना है आओ ये 3 डेज के spot rate पे cancel हो चुकी है ध्याद रखिएगा ये 10 डेज पे कोई फरक नहीं पड़ता है cancel original contact on approach date और डीडी प्लस 3 डेज whichever is earlier होगा और 3 डेज दोनों में से जो earlier होगा उस date पे spot rate पे ये cancel हो जाएगी तो हो गया अब क्या होगा इन दोनों का difference जो है वो cancellation charges है ये देखो cancellation charges कैसे आया 62 and 65 का आजा भाई 62 and 65 का अब क्या होता ही देखो चाहे वो execute कराने आए चाहे cancellation कराने आए चाहे वो extension कराने आए हम क्या कहते है देख भाई तुम कुछ भी कराने आओ ये तो common charges मुझे दे दे कौन कौन सी इस cancellation का charges swap loss इनके difference का interest ये तीन चीज तो मुझे दे दे common charges क्या होगा बताए interest, swap loss और cancellation charges ये तीनों चीज जो होगा common charges होगा ये तो हम लेंगे ही लेंगे, किन से importer से इतना तो लेंगे ही लेंगे, ओके और इसके अलाबा अब बताओ क्या करना है हम कहते हैं, execute करने आए है तो ले लो spot rate, जिस दिन आए हो उस दिन के spot rate पे डॉलर खरीद लो डॉलर खरीदने वाले थे ना, spot rate पे यही मैंने बोला यहां पे देखिए कहां गया, कहां गया, कहां गया अच्छा, यहां पे लिखा होगा हमने, यहां पे यह देखो भाई, execute करने आए हो common charges दे दो और delivery लो spot rate पे तुम cancel करने आए हो common charges दे दो, बाकि तो कुछ करना नहीं है तुम extend करने आए हो common charges दे दो, और नहीं है contract कर लो, हो गया खतम यानि कि आपको यह तीनो काम करना पड़ेगा, execute करना है तो common charges दे दो, cancel करना अच्छा, और delivery ले लो और यहां पे क्या करना, common charges दे देना, और यहां पे आपको forward contract भी करना पड़ेगा, अब यह common charges कैसे, diagram 2 देखो common charges क्या क्या आएगा, बताइए swap difference, interest और cancellation का loss, gain यही था आपका major concept इसके बाद अब आपका कुछ नहीं है leading lagging बहुत आसान है अगर due date से पहले payment मिल जाए leading, before due date अगर payment मिल जाए leading, और अगर delay कर दे, अगर due date के बाद payment का, तो वो लागे leading को इनसान क्यों करेगा अब मान लिजे, मैं किसी का credit period क्यों use करता हूँ, credit period मैं use करता हूँ, इस लिए ताकि time value में earn करता हूँ है ना, तो time value में earn करता हूँ, तो time value तो earn करने के लिए, आप क्या कर रहे हो credit period को आप use करते हो अब आपने time value कितना earn किया मान लिजे, 1000 रुपे का benefit होगा अगर ये उधार period को use करोगे क्योंकि आपको ये interest का benefit होगा और इस दोरान आपको 2000 का exchange loss होता है, तो ऐसा काम करोगे क्या, आप लोगे, नहीं, नहीं, नहीं ऐसा काम नहीं करना चाहिए, तो कि exchange loss ही ज़्यादा है, जितना हम benefit नहीं कमारा उसे ज़्यादा loss है, तो यही कह रहे है कि देखो, lead payment beneficial होता है, जब जितना benefit earn कर रहे हो, अपरचुनिटी से वो जो time value के लिए, जो earn कर रहे हो credit period में, उससे ज़्यादा हमारा तो exchange loss है यानि कि benefit कम है exchange loss से, तो ऐसा काम नहीं करना चाहिए एक और भी बात, जब lag करते हैं, due date आगया मान लेजे 3 मंत बाद, और 3 मंत बाद अगर किसी को payment आप अगर नहीं करते हो, तो वो supplier आपसे क्या करेगा, interest charge करेगा ठीक है, supplier क्या करेगा, बताए interest charge करेगा, तो हम करते करने दो चार, मान लेजे हो 1000 रुपी का interest charge करेगा, और मेरे को जितना दिन delay करूँगा न payment तो मैं तो कुछ interest भी कमाऊँगा, delayed period में और उपर से exchange का benefit भी हो जाता है, और वो अगर हमारा जादा हो जाए, तो ठीक है, interest अंपया कर देंगे तो वही बोलते है कि देखो, lag payment beneficial होगा, कब जेतना interest charge किया है न, supplier वो छोटा है, किस से, हमारे benefit से, हम exchange का gain भी कर रहे होंगे, और opportunity benefit कर रहे होंगे एक Indian party Indian company जो है न, अपने US subsidiary को लोन देना चाह रहा था कितना, dollar currency में और वैसे ही एक US के company है, जो अपने Indian subsidiary को लोन देना चाह रहा था अब क्या होता है, देखे US वाले अगर इसको रुपी में लोन देगा रुपी में अगर लोन देगा तो उनको पता है कि जो repayment आएगी रुपी में आएगी, conversion कराना पड़ेगा रिस्क आजाएगा, इनके साथ भी ऐसे होता है ये dollar में लोन देता है, तो dollar receive करेगा, फिर बार बार इस Indian को dollar को convert कराना पड़ेगा, रिस्क आगया तो ये दोनों क्या एक तरकीब सोचा क्या कि चले एक काम कर, इनको dollar रुपी चाहिए न, चल मैंने इनको रुपी लोन दे दिया, इन्होंने दे दिया इनको लोन, और तुमारे वाले को चाहिए चलो मैंने दे दिया इसको dollar लोन तो इस तरीके के मेरे पार्टी को वह लोन दे देता है, उनके पार्टी को मैं लोन दे देता हूँ, तो इस तरीके के जो arrangement है, उसको parallel loan या back to back loan बोला जाता है, कुछ लोग इस arrangement को currency swap बोलता है याद रखिएगा currency swap ये नहीं है currency swap इसी तरीके से generate हुआ है, लेकिन वो कुछ और है, वो derivative transaction है, ये currency swap नहीं है, ठीक है तो इसी के साथ आपका जो concept portion है ये आपका revise हो जाता है अब हम लोग को देखना है, इसके बाद जो है questions होगरा, कि जितने questions उसमें क्या क्या unique point है तो पिछले बार की तरह है, इस बार भी हम लोग questions के भी थोड़ा-थोड़ा discussion करेंगे उसको हम लोग अब second part में उसको भी आप consider करेंगे हम लोग questions का भी revision करते हैं questions में सिर्फ unique points जिस question में आपको जो चीज देखना है बस सिर्फ उस-उस point पर हम discussion करेंगे questions की solution नहीं देखेंगे question रीड नहीं करेंगे, नहीं तो आपको पता है foreign accents कितने ज़्यादा लेंदी है, फिर वो होनी पाएगा, तो क्या है कि concrete question में किस बात का ध्यान रखना है examination से पहले, उस-उस बात पर हम लोग अभी discussion करने जा रहें तो आईएगा, यह जो question book है यह आपको PDF format में, आपको description box में मिल जाएंगे, आप वहां से download कर लेंगे, और एक और भी बात है कुछ लोग को थोड़ा confusion रहता है, इस reference को लेके याद रखिएगा, question के साथ जो सामने का reference है वो CA examination का है question के नीचे का जो reference है वो CM examination का है तो कुछ लोग को doubt रहते हैं, यहाँ CMA लिखा, यहाँ CMA नहीं लिखा, तो थोड़ा feeling नहीं आते अरे originally, जब हमने first time जब कोई book बनाया था, तो CA के point of view सही बढ़ाता, तो लिखने की ज़रूरत नहीं क्योंकि by default CA का है, बाद में हमने CMA का reference डाला, तो हमने थोड़ा से differentiate करने के लिए इस तरीके से लिख दिया है, वियाद रखिएगा question के सामने, जो CA का reference है, नीचे वाले CMA का reference है, इस question में बहुत आसान question है, कुछ भी आपको ध्यान रख, मतलब कुछ भी मुझे इसमें बताने लायक नहीं है, to a quote apply करना है, इसमें base currency आपका dollar है, से strength wise सही है बांकि आपको इसमें कहीं कुछ भी मुझे बताने लायक नहीं है again, second currency question में मुझे कुछ भी unique point नहीं है third question में थोड़ा से unique point यह है कि यह ध्यान रखना होता है, कि यह पता currency है, one जो लिखा गया है one unit में यह है against US dollar, यानि कि जो exchange rate है dollar यह है, और यह आपका pound के साथ one है इसमें देखोगे तो Canadian dollar में CAD, यानि कि Canadian dollar one है, और इसके साथ dollar है क्योंकि सारे के सारे exchange rate जो है against US dollar है, तो यह रहा यह against US dollar है तो यह ध्यान रखना है, अब एक और confusion आता है कि इस question में appreciation, depression निकालने है, तो दो rate चाहिए होता है forward rate और spot rate, तो कौन सी forward rate है कौन सी spot rate है, पहले जो लिखा गया rate है spot rate है, बाद में लिखा गया rate जो हो forward rate है, यह question फिलहाल exclusive CMA का है, लेकिन 2 minute लगाने से आपका काम बन जाता है क्योंकि आपको बताओ, recent past में हर attempt में एक question तो ऐसा होता है जो exclusive CMA का है, जो आज तक CMA के history में नहीं था तो इसलिए जब मुझे लगता है कि जिस question को थोड़ा सा language interpret करना पड़ता है वो सारे questions यहां है, एक और भी बात यह जो आपको question दिख रहा होगा इसमें हमने 2 series रखा है, यह AB series जो होता है, यह हम class में solve करते हैं इसका आपको solution भी मिल जाएगा आपको description box में यह रहा आपका इस तरीके से आपको solution सारे मिलेंगे हाथ से लिखा हुआ, सारे question का solution मिलेगा लेकिन वो मिलेगा आपको AB series का, क्योंकि यह जो है test or knowledge series, यह हम class में solve नहीं करते हैं, यह हमारा home work होता है, इसकी solution हम solution book में provide कर देते हैं आप लोगों को, तो इसमें ऐसा जो ज़्यादातर question जिसमें कुछ हमें discussion करने लाइक नहीं होता है, वो सारे test or knowledge में होता है, तो यह पर हम लोग जो अभी discussion करने जारे हो सारे AB series का है, test or knowledge series का नहीं है, question number 2A की बात करें तो इसमें जो unique point है, वो कुछ नहीं है, इसमें बस आपको बता दू, यह study mat, पुराना study mat का question है आज यह question आपको कहीं नजर नहीं आएगा इसमें सिर्फ एक सी ध्यान रखना है कि friends frank extended हो रहा है 5% से, मतलब यह जो spot rate दिया गया है, presently the sense rate is something friends frank per dollar यानि कि जो spot rate है आपका dollar 1 का, friends frank है आपका 5.70 question में बोला गया है कि friends frank stronger हो रहा है, तो याद रखिएगा, जब friends frank stronger होते हैं तो friends frank के price महेंगा होता है और इसकी price जो होगा dollar तो आप याद रखिएगा, extend by 5% तो आपको 1.05 से dollar में multiply करके, जो आपको है नया rate निकालना है यह नहीं सोचना है, क्योंकि इस पे अगर कोई भी चीज बढ़ा होगे, घटा होगे तो वो dollar महेंगा सस्ता हो जाएगा question में क्या बोला गया आपको friends frank महेंगा सस्ता होगा, तो यह बात आपको ध्यान रखना इस पार्ट पे अगर हम चले अगले पार्ट पे, तो इसमें एक unique point है, कि concerned एक्सपोर्ट, कंसाइनमेंट, हाईजबिन, प्राइश्ट एन एक्सेंज रेट अप इतना, और जबकि इन्होंने क्या करा हुआ है, आपको spot rate जो दे रखा है इसमें, इसमें confusion यह होता है, कि ये भी spot, ये तो spot rate है, ये spot rate है, तो फिर concern, इस पार्ट rate का क्या मतलब है, ये खास करके custom department का rate है, ये एकलौता question है, जिसके अंदर custom department का rate दिया गया है, तो याद रखिएगा अगर question में, custom department का rate दिया गया हो, तो आपका जो payable receivable, जो book होगा, वो इस rate पे spot rate पे book होगा, loss gain निकालने के लिए, इस बात को आपको ध्यान रखना है इस question के अंदर invoice amount इतना है, हाँ, इसमें जो आपका unique point है, ये question number question number 2C में, इसमें आपको ये बोला गया, exchange rate will decline by 10% over the 3 month period, याद रखिएगा exchange rate कभी decline नहीं करता है, currency decline करता है, तो आपको ढूनना पड़ेगा इसमें से, कि कौन सी currency decline कर रहा है अगर इसमें exchange rate ढूनने जाओगे तो देखिएगा, कहते कि presently quoted as something in per rupees यानि कि हम अगर ये बोले कि per rupees, rupee 1 का in 3.3 का आपका exchange rate है, इतना तो clear हो गया कि question के अंदर 2 currency का involvement है, अब हमें ये ढूंडना पड़ेगा, कि आपने जो बोले हो कि exchange rate decline करेगा, तो मुझे बताओ, कौन सी currency decline करेगा वो ऐसे, apparently बिना दिमाग लगाए, अगर सोचना चाहते हो, तो देखो exchange rate किसका है, जो base currency में है, तो जिसका base currency उसका exchange rate है, तो exchange rate will decline by 10%, मतलब ये आपका 10% से decline करेगा simple सी बात है, तो ये अगर 10% से अगर आपका decline करता है तो इसको आपको 10% से down करना पड़ेगा, simple, इस तरीके से सोचो या ऐसा भी एक दूस चूस सोच सकते हो कि आपको इसका situation देखना है question का, और उस question के situation में आप ये देखिए कि कौनसी currency के depreciate होने से loss होगा उस तरीके से भी आप find out कर सकते हो तो ये main चीज़ आपको इस question में ध्यान दखना है अगर question number 2 के डी पे हम लोग पहुँचे, तो इसमें जो आपका unique point है, वो है आपका upfront premium of 2% on the forward amount purchase ये जो है ना, ये थोड़ा सा unique point is question का है, इसका adjustment थोड़ा ध्यान देखिएगा, कि normally कभी भी forward contract करते हैं तो हम लोग starting में premium नहीं देते यानि कि कोई commission पे नहीं करते हैं upfront मतलब आमने सामने जब forward contract करने जा रहे हैं, उस time जो आपको premium देना है, 2% देना है लेकिन 2% किसका देना है, याद रखिएगा ये one time expenditure आजाएगा आपका forward contract के अंदर forward amount purchase, तो याद रखिएगा forward amount आप पहले निकालोगे forward rate पे, यानि कि आपको क्या ना करना है, बता दू मैं equivalent amount निकालना है equivalent amount निकालना है आपको, किस rate पे, at forward rate पे क्योंकि forward amount का 2% आपको commission की तरह जाएगा अब क्या होगा देखिए, 2% का आपने premium यहाँ pay कर दिया यानि कि वो commission था, ठेक है और फिर क्या होगा, इसमें जो आपको time period दिया गया है, सायद इसमें कितने दिन का time frame होगा जो भी होगा, September और यह है आपका January 1st January से 30th September I think 9 month की time period होगा अगर मैं कहीं गलत ना कर रहा हूँ, अगर होगा तो आप लोग उसको correct कर लीजिएगा, 9 month time पे forward amount आपका जाएगा, तो अब देखो forward contract जब करते हो आप तो अगर यह amount payable होगा या receiveable होगा, जो भी होगा, एक amount यहाँ का है और premium यहाँ का है तो time value match कराना पड़ेगा, इस amount को यहाँ लेके जाना है, देखना cost of fund आपको question में दे रखा है, तो इस season का adjustment इस question में ध्यान रखना है आपको question number two के, यह पे हम लोग जाए, तो यहाँ जो mistake करते हो आप लोग, क्योंकि question में दे रखा है six month का live order दे रखा है तो six month का live order दे रखा है कि current six month live order is two percent, तो लोग क्या जूम करके चलते हैं कि यह six month का rate है और question में हमने loan लिया है six month का तो six month का rate यह और यह rate होता है हमारा, वो annual rate होता है यह six month बताता है कि London के money market में जो जिस जहां से rate derive किया गया है, उस security का live कितना था six month वाले तो इसलिए six month का मतलब period of security होता है, ना कि rate होता है rate आपका annual होगा, यह जिए ध्यान दखिएगा, नहीं तो आपका इसमें mistake हो जाएगा अगर हम चले इसमें तो इस question के अंदर, what will be the opinion देतना, advise the company on the forward rate मुझे again इस question में कोई भी unique point नजर नहीं आ रहा है, लेकिन हाँ यहाँ ध्यान से देखिएगा, यहाँ ISO code में exchange rate दिया गया है यह recent past में आया हुआ question है आपको क्या दिखता है लिवोर six month इनर इतना calculate the rupee requirement of forward coverage taken, advise the company of forward coverage, हाँ यह जो question है न, यह जो question है और यह question है, almost same है, आपको ध्यान रखिएगा advise देने की बात करता है कि हमें forward contract करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, हम जब forward contract करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, जब इसकी बात आती है, तो हम लोग कैसे decision देते हैं, देखिए हम इस तरीके से सोचते है, advise देते है, टाइम की देखो यह forward rate है, हम क्या कहते है कि देखे, अब आपको पूछा जाता है कि forward contract करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, तो आप decision कैसे देते हो हम यह सोचते हैं, कि हम क्या expect करते हैं, expected rate से forward rate को compare करते हैं, और then decision देते हैं, इस question के अंदर कहीं पे भी आपको forward rate expect करने का कोई information नहीं दिया गया है, लेकिन जब इस question में जा रहे हो, तो आपको यह जो दो country का जो interest rate दे दिया है न, और फिर कहता है कि advice दीजिए forward contract करो गया नहीं करोगे तो उस case में जब हमारे पास दो country का interest rate दिया गया हो तो आपको मैंने बताया था, कि आप forward rate को expect कर सकते हो तो आपको क्या करना है, इस rate को use करना है, interest rate parity theory use करना है, एक forward rate आप निकालोगे उचित, और उस उचित forward rate से, यह जो दिया गया forward rate है, इसको compare करोगे, और then advice दोगे, यह question number two का ही है, हाँ, मैं यह कह रहा था कि देखे, मैंने बताया था कि ISO code हो तो आपको first currency base currency normally दिया जाता है तो यह देखो, इसमें होगा rupee one equal to dollar 68, फिर मैंने बोला था, कि अगर यह dollar और rupee का rate हो, तो हमेशा strength को base बनाईएगा, तो क्या यह exchange rate चलेगा, नहीं, तो यहाँ पे क्या मतलब है, dollar one equal to rupee 68, तो आप बोलोगे कि strength wise ध्यान रखना है, हाँ और यह बता दू, यह exceptional exchange rate है, जो कि अभी January 20 में पूछा है, अगर past में जाओगे, तो इस तरीके से exchange rate कहीं नहीं दिखेगा, अब जाओगे तो वहाँ दिखेगा आपको, INR और फिर देखेगा आपको 68 point something, तो मिलेगा आगे, मिलेगा तो हम लोग बहस करेंगे, चले, question number 2, KF में चलते हैं, इस question के अंदर भी कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है क्योंकि इन्होंने क्या करा है, तीन जगों पे, अलग-अलग country में export किया है, और आपको बोला है कि average contribution to sell ratio को use करके, आपको decision लेना है कि हम hedge करें या ना करें, अगर hedge करेंगे, forward it apply होगा, hedge नहीं करेंगे, उस दिन के spot it apply होगा इस question में यह जो information है यह क्या है, आपका irrelevant है अब उसके बाद यहाँ देखें, यह जो exchange rate दिया गया है, इसमें देखो, एक rate तो मिल गया न, इससे आप interpret कर लोगे, कि मैं base currency रूपी को बनाओ, या dollar को अगर मैं base currency, other than ISO code हो, तो आप second currency को base बनाओ रूपी one quarter to dollar something हाँ ठीक, exchange rate सही है इसका मतलब, base currency आपका second बनता है, और अब जब क्या question को solve करोगे, average contribution to sale ratio निकालना है, तो आपको करना क्या देखे, तीनों का आप contribution निकालना, तीनों का sale निकालना, combined में, और combined contribution और sale लेके ratio निकालना, hedge करोगे, ये rate apply होगा, hedge नहीं करोगे, ये rate apply होगा जहाँ पे ज़्यादा होगा, उसको आप opt करोगे इस question के अंदर again कुछ भी नहीं है ये आपको average करके expected value निकालना है, आपको decision देना है, अब अगर next question पे आए question number 2 के hedge पे, तो इसके जो question का unique point है, इसमें क्या किया गया है, external commercial borrowing लिया गया है, 10 million का, ठीक है, और इसमें जो ये line है नहीं, ये थोड़ा सा आपको परिसान करता है, कुछ लोग को समझ नहीं आता है, कि देखे, average life, average maturity life will be 3.4 year, उतन annual tenure of 5 years, मतलब क्या हुआ देखे, कि आप ये कहना चाहरे हो, कि हमारा life है 5 साल का, मतलब मैंने 3, 4, 5 5 year के लिए जो मैंने loan ले रखा है, वो loan मैंने कितना भी, तो आप installment कैसे निकाल सकते हो, आप बोलते कि अगर interest नहीं होगा, तो 10 million divided by 5, हर साल आप 2 million, 2 million का आप loan repayment कर देते, लेकिन याद रखिएगा अगर ये जो 2 million का loan repayment करता मैं, तो क्या मैं इसमें interest pay कर पा रहा हूं, नहीं pay कर पा रहा हूं तो आप मुझे बता, ये कितना installment payment होती, तो आपको पता है 10 million divided by PVEFA होता है, ठीक है PVEFA, मान लिजी अगर आपका interest rate है, suppose कि ये 14.5% का, बोले कहां से लाया, मैंने से जूम कर लिया, कि मैंने loan लिया 14.5% पे, तो पता है आपको installment कैसे निकालोगे आप बोलोगे कि 14.5% पे, आप PVEFA निकाले 1 divided by 1.145 1, 2, 3, 4, 5 जी टी लिया मैंने, ये दिखर आपको 3.392, मैं मोटा मोटा 3.4 बोल देता हूँ, ठीक है, ये मेरा 3.4 हो जाता है, अगर ऐसा है, तो आपको पता है कि loan का installment कितना आएगा, 10 divided by 3.4 अगर देखा जाए, तो ये बन रहा होगा आपका, 2.94 something है, इसका मतलब क्या हो पता है, आपको installment pay करना है, 2.945 year तक, अगर आप 5 year तक pay करते हो, तो कितना installment pay करोगे 2.94 multiply by 5, ये आपका 14.7 का payment हो जाता अब ध्यान से देखे, अगर 5 year का life है 5 year का life है, तो आप क्या कह रहे हो, कि ये हमारा 14.7 का payment होगा आपको पता है, अगर time value ignore करके 3.4 year life लेते न, जैसे अभी हमने क्या किया था time value ignore करते हैं, तो हर साल 2 million payment करना आपका loan का repayment हो जाता आप बोलते हैं, अब मैं कहता हूँ, चलो time value zero कर देता हूँ time value zero कर देता हूँ, लेकिन amount यही लाना है, कब possible होगा, बताइएगा क्या amount यही आना चाहिए, मैं यही payment कर रहा हूँ ध्यान से रखिए, मैंने loan यही लिया है 10 million का, loan का repayment यहीं भी कर रहा हूँ हूँ, 2.94, 2.94, 2.94, इसी तरीके से repayment कर रहा हूँ है, मुझे बताइए, कितने साल में 10 billion का repayment हो जाएगे, 2.94 multiply by 3.4, देखो आप 10 का payment हो गया, यानि कि 2.94, 2.94, 2.94, 3 year हो गए, और अब आपका 3.4 year, 0.4 year में तो थुरा सा कम payment होगी, इसका मतलब क्या होँ, देखे, without time value consider किये हुए, 3.4 year में जितना repayment होगा, वो आपका 10 million होगा, तो इसका मतलब क्या होँ, देखे, ये जो 5 year का life है, आवरेज में कहते 3.4 year बनता है, यानि कि 2.94 का average में, आप देखो न, 10 month divided by 3.4 करिए, 10 million divided by 3.4, कितना है बताए, 2.94, मतलब 2.94, 2.94, 2.94, और 0.4 year का जितना बन जाएगा, उतना amount ले लोगे, तो देखो, बीना time value का इतने के साथ equal हो गया, इसका मतलब क्या होँ, देखे, आप जैसे question में क्या कर रखा है, आपको यहाँ पे कहते हैं कि upfront premium आपने कितना पे किया हो, 1.2%, है ना, और आपको calculate करना है overall cost in percentage term in annual basis, अब जैसे, आपने जो loan ले रखा था, उसमें 1.2% का आपने processing fee दिया, सुनिएगा ध्यान से, आपने यहाँ पे 1.2% का processing fee दिया, one time payment है for whole 5 year के लिए, one time payment है for whole 5 year के लिए, अब आप मुझे बताइए, इस payment को अगर आप यह देखना चाहते हो, कि एक साल का कितना payment है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, सोच के बता सकते हो, आपको 5 year में बांटना है अगर, तो PV IFA चाहिए और उसके लिए आपको discount rate चाहिए, है ना, अब question में क्या बोला है, कि रे time value इगनोर करोगे न, तो यह 5 year जो बनता है, 3.4 year बनते, 3.4 year is nothing but PV IFA, यही बाल है, PV IFA आपका 3.4 year दिया है, यहीं कि इसका मतलब कि आपको बता दो simple, कि 5 year compounded life जो होता है, simple में 3.4 बनता है, तो आप इस 1.4 को simple तरीके से सीधा 3.4 से divide करके, और आपको क्या कर देना है, यह एक साल का processing fee calculate कर लेना है, तो यही बस इसका क्या है, unique point है, कि जब आप calculate करने जाओगे, upfront free, तो आप 5 साल में नहीं बांटोगे, 3.4 से divide कर दो, आप क्या बोलोगे, सर, 3.4 से divide कर तो 5 साल में कहां बटा, बट गिया, यह PV, IFA है, और आपको पता है, PV, IFA से जब कुसी चीज़ को divide करते, तो वो कितने साल में बढ़ जाएगा, 5 साल में बढ़ जाएगा, तो यह जो आपका 5 येर का जो life था, इतने साल में यह automatically बढ़ चुका है, तो यह आपका एक unique point था, कि जहाँ जहाँ भी आपको convert करना है, present value को future में डालना है, तो सीधा 3.4 से divide करके काम चलो, 5 साल से नहीं divide करोगे, क्योंकि 5 येर से divide करोगे, तो time value ignore हो जाएगा, ओके, ये question था, और इस question के अंदर थोड़ा solution में problem भी है, तो ये problem कहीं हमने disclaimer लिखा होगा, कि देखिये, ICI solution सही नहीं है, क्यों दो mistake कर रखा है, आप उसको read कर लीजिएगा, और मैंने अपना भी solution यहाँ पे दे रखा, इससे आपको clear हो जाएगा, ठीक है, फिर again यहाँ पे ICI के solution है, यह मेरा solution है, ICI जो को read कर लीजिएगा, अब read करेंगे तो फिर यह revision नहीं बचेगा, आपको बस हो याद रखना था, ठीक है, इस question के अंदर मुझे कोई भी नया point इसमें नहीं दिख रहा है, इसको आप आराम से solve कर सकते हो, तो सिर्फ आपको ध्यान क्या रखना है, कि index में एकने fund लगाया है, और एक treasury bill में लगाया है, पैसे, एक index fund में पैसे लगाया है, एकने treasury bill में लगाया है, तो जो treasury bill में लगाया है, उसको इंटरेस्ट मिलेगा, और जो index में पैसे लगाया है, उसको dividend मिलेगा, और जो आपक लोगे base currencies के साथ यानि कि n1 का rupee लेंगे हम लोग 1.58 और देखिए interpretation सही है क्योंकि rupee नहीं यहाँ पर आपका गलत हो जाएगा क्योंकि n1 का rupee इतना नहीं है यहाँ पर आपको rupee weaker दिख रहा है जब कि n क्या यहाँ पर weaker है तो आपको इस case में क्या करना है यह rate लेना है आपको rupee 1 equal to n 1.58 यह आपको interpretation जाएगा इस तरीके से interpret करना है फिर बोलोगे कि sir ISO code है लेकि second currency आगया ISO code होने के बाद यह आपको second currency है मैं बताओ आपको recent past में 2 साल के अंदर जो तीन question पूछाए ना उसी में इस तरीके का डाला है पुराने जितने भी question है उस सब में जाओगे तो इसका मतलब आपको दिखेगा base currency first currency ठीक है तो strength wide चलेगा क्योंकि rupee और Japanese gen में हमेशा Japanese gen weaker currency है question number 2 के जे पे हम लोग जाएं तो इस question में कुछ आपको unique point है क्या मुझे तो कुछ भी solution देखने से याद आ जाता है क्या है इस question में कुछ भी unique point नहीं है export भी किया गया है, import भी किया गया है तीन currency दे रखा है आपको बोला जाता है कि बताओ किस currency में invoice बनाओगे तो हम क्या करेंगे, जो आपका export किया गया है, उसका receipt कौनसी कौनसी currency में invoice बनाने से ज़्यादा आएगा, उस सीजो को comparison करना है, inflow ज़्यादा आना चाहिए, outflow कम होना चाहिए, और again यहाँ देखे, यहाँ के जो exchange rate होगा इसमें आपको कैसे interpret करना है symbol है तो second currency, dollar one equal to rupee, और वैसे भी यह currency ऐसा है, जिसमें हमेशा strong की strength की कोई दिक्कत नहीं है, जिसमें तो आप strength YG interpret कर लोगे, तो भी चल जाएगा, और जो interpretation आपने यहाँ पे लिया है, वही interpretation आपको आगे भी लेना पड़ेगा, चलो तो यह question में भी कुछ नहीं था, अगर हम लोग third के series में चले, तो third के series में swap point, कुछ नहीं है इसमें unique point, ठीक है question number 3 का B, इसके अंदर अगर हम लोग चले तो यह broken period का swap point है, हमने एक question जो solve कराया था, कि इसमें बोला गया है कि देखो आपको 2.5 month का rate चाहिए 2 month 15 days का swap point चाहिए लेकिन इसने 2 month और 3 month दे दिया तो हम लोग क्या करेंगे, 2 और 3 month के बीच वाले value जो बनेगा वो इसमें आएगा तो इस तरीके से question solve करेंगे इसमें again को नया point आपको नहीं है question number 4 का A again इसमें कुछ भी नया point नहीं है ठीक है, बहस करने लायक नहीं है question number 4 के B में ये C point पे आपको थोड़ा ध्यान दखना है क्योंकि question number C में क्या करा है कि देखो, इसमें क्या है आप question जब देखोगे तो आपको याद आ जाएगा कि इसमें एक आज payment कर रहे हैं cost of paying amount within 10 days बोलता है लेकिन ये जो discount एक तो ये चीज आपको interpret करना है इस question के अंदर ये एक नया point दे रखा है जो कि आपको intermediate में पढ़ा हुआ है इसका मतलब होता है 2% का discount लो 10 days में pay करके otherwise 90 days में आप payment करो और यहां बोला है within 10 days तो within 10 days में हम payment आज करेंगे यह आज का outflow आजाता है first point में आपका outflow आगया कौनसी rate का आज के rate का और यह है आपका 90 days में अगर payment करते क्योंकि आपको पता है आज pay करेंगे तो discount के साथ pay करेंगे 90 days में pay करेंगे तो normal pay करेंगे तो अब यह बोलता है कि इसमें आपका जो outflow आएगा कौनसी rate का 90 days का question में बोलता है A और B पार्ट में जो difference है वो difference आपका है दो चीजों की वज़े से एक आपका time value है एक आपका currency का fluctuation है तो यह point आपको याद पढ़के जाना है नहीं तो इसमें आपको mistake हो सकता है आप याद रखिएगा जो time value है जो difference है जो discount दियागे इस question के अंदर इस तरीके का साथ situation बनता है आपका 1 lakh mark का time हो है क्या के 3 wise आपको 98,000 पे करना पड़ेगा आज पे करोगे इसका मतलब आज और कल के बीच में जो difference है 2000, this 2000 represents the time value और आपको मैंने बताया था time value को conversion किस rate पे किया जाता है forward rate पे तो बस यही ध्यान रखना है कि 2000 forward rate पे convert होगा क्यों convert होगा तो यह सारा logic जो है यहाँ पे already आपको लिखा गया मिलेगा आपको हम लोग अभी जो देख रहे थे वो question था हमारा 4 का यह यह जो आप question देख रहे हो इसमें हमने 4 का B इसमें सारे यह logic दे रखा है कि क्यों हम लोग time value के साथ forward rate यूज करते हैं यह देखो यह आप देखना है कि 1 यह है time value इसके साथ forward rate अपलाई करना है यह बस अगर revise कर के जाओगे तो यह point आपका clear हो जाएगा question number 5 यह money market का रटर रटर है question कि आपका यह receivable है receivable है तो क्या करते हैं बताए money market से जाके आज हम loan ले देते हैं इस पॉर्टरेट पे convert करते हैं और अपने country में deposit कर देते हैं जो बाद के वो travel amount होता है वो हमारे लिए money market का inflow हो जाता है कुछ unique point नहीं इसमें हाँ इसमें थोड़ा सा बच्चों को confusion होता है एक line लिख के दिया है कि exporter क्या करेगा और question के अंदर money market का information दे दिया जाता है और बागी कुछ भी नहीं दिया गया है तो यहाँ पर थोड़ा सा student को confusion आता है कि sir हम क्या करेंगे तो सबसे पहले जो information दिया है उसके इसाफ से money market हेज कर लोगे और institute ने क्या किया है यहाँ पर loss gain निकाल के दे दिया है अब बच्चे कहते कि sir यह loss gain हम कहां से निकालेंगे question में ऐसा information है जिसमें सिर्फ money market यूज हो सकता है तो हमने money market यूज कर दिया और बांकी कुछ है नहीं आप एक line लिख देना कि इसको forward rate से compare करके हम decision ले लेंगे खतम आप अगर देखोगे तो मैंने आपको इसी तरीके का answer दिया है इसमें कुछ भी अलग नहीं किया है अगर एक question number 5 के B पे जाओगे तो देखो यही मैंने बोला है कि आप निकाल दीजे यह हमने निकाला बस यहीं पर answer छोड़ दीजे अब institute ने क्या किया कहते अच्छा बताओ हमारा spot rate पे कितना receivable record किया था हम कहते देखो 28 लाग का हमने 280 लाग का receivable record किया कि receive करने वाला होगा हमारा और जो actual receipt होता है money market के अंदर वो हो जाता है 284 लाग का तो कहते है 284 लाग माइनस इतना जो होगा न यह हमारा क्या बन गया gain बन जाएगा आप कर सकते हो मैंने क्या बोला है third alternative आप चाहो तो ऐसे भी दे सकते हो कैसे पता है question के अंदर आपको यह 2 rate दिया गया है आपको पता है जब question में 2 exchange rate दिया जाता है दोनों country का तो हम लोग forward rate निकाल सकते हैं अगर question में दोनों country का अगर interest rate दे दिया जाए तो हम forward rate निकाल सकते हैं तो यह काम करते हैं आप forward rate निकाल लो ठीक है और फिर उससे भी comparison करके दे दो कि देखो forward अगर यही forward rate अगर prevail करता तो forward में इतना आता और money market में इतना आ रहा है तो यही चीज़ आप comparison करके दे सकते हो चाहो तो यह भी आप prefer कर सकते हैं इस question के अंदर okay question number 5C में कुछ नहीं है याद रखिएगा one month के time पे आपको क्या करना है देखो receipt भी और payment भी और same currency है मैंने आपको बोला था same time पे अगर आपको receipt भी और payment भी हो तो ऐसा मत करना कि इसको भी convert करा और इसको भी convert करा ओ क्योंकि आप बेचते सस्ता हो खरीदते महंगा हो आपको नुकसान हो जाएगा तो क्या करना चाहिए लाना receive करना और इसी से इसको pay कर देना तो जो balance बचेगा उस balance के लिए आप यहाँ पे जो भी action है वो लेना एक तो यह आपका unique point था कि इसको आप क्या करोगे बताएए knit करोगे और दूसरा यह exchange rate आज तक exam में इस तरीके से नहीं पूछा गिया है तो याद रखिएगा bid में minus करोगे और ask में आप क्या करोगे plus करोगे question number 5D में as such कोई भी unique point नहीं है question number 5E में आपका है revise करके जाने पड़ेंगे इस question का unique point आपका tax rate है यह एक लौता question है जिसके अंदर tax का आपको treatment देखना पड़ेगा तो tax का treatment हम लोग कैसे करते हैं आपको पता ही है यह देखे कैसे आपको क्या करना है जैसे देखे आपको क्या कहते है exchange loss निकालना है और उसमें tax saving आपको consider करके आपको जो net outflow बनाना है आपको 96 मतलब क्या होता है हम forward contract करते हैं forward contract करते हैं और forward contract में हमें क्या दिखता है कि हमें 90,000 सब्सक्राइब पे payable record किया हमने 90,000 का कि हम कह रहें कि payment करना इतना है और जब हम जाते actual payment करने तो actual payment हो रखा है यहाँ पे 1,000,000 का payment करना था 90,000 payment किया 1,000,000 मतलब आपका 10,000 का exchange loss हुआ तो उस loss को P&L में debit करेंगे तो 4,000 बचाएंगे तो आपने forward contract के अंदर कितना pay किया तो 1,000,000 पे किया और आपने 4,000 बचाया तो net outflow forward contract के अंदर कितना हुआ 96,000 इसी तरीके से आप money market hedge यूज करते हो उस पे भी tax rate का implication डालना है तो money market hedge में tax का implication कैसे डालना है वो जो आप बाहर से loan लेते हो या बाहर जो deposit नहीं करते हो foreign में उसमें वो जो interest rate होता है वो interest को net of tax करके और तब आपको calculation करना है ये चीज आपको read करके जाना है ये पूरा question ही आपका unique है question number 5 के e पे हम लोग अगर पहुँचे question number 5 के e पे अगर हम लोग देखे तो इसमें again as such हमें कुछ भी नजर नहीं आता है नहीं इसमें भी कुछ नहीं है अगर हम लोग चले 6 के इसमें तो कुछ हाई नहीं 6AA में हाँ इसमें एक थोड़ा सा आपको unique point होगा 100N वाले वो कौनसी वाले question है 100N का लेना है आपको rate जो दे रखा है ये भी नहीं है ये भी नहीं है ठीक है इसमें कुछ नहीं है ये question है जिसमें exclusive CMA का question है लेकिन एक question है जिसमें cross rate का question है cross rate का question है लेकिन ये जो exchange rate दिया गया है आपको ये दिया गया है 100N का dollar per hundred रूपी pound sterling यानि कि ये पर pound का है pound 1 का रूपी इतना हो गया तो इन भी जाएगा 100N का dollar इतना rate है समझ में आगए आपको बात ये ये वस इस question का unique point है इस तरीके से दिया गया है और आपसे rate पूछ रहा है कि बताए determine the rate at which N can be purchased with रूपी N को purchased किया जाए ऐसा कौन सा rate होगा जिसको N को which N can be purchased with रूपी तो अब आपको यतना तो clear हो गया कि N and रूपी का rate निकालना है अब यहाँ पर कितने का rate दे रखा है 100 N का तो आपको क्या करना है जब equation बनाना है तो आप ले रूपी का rate निकाल रहे N 100 के लिए ये निकालोगे आप तो बाद में क्या होगा जब आप cross कर रहे होंगे कितना number question है question number 6BA अगर question number 6BA पर हम लोग पहुँचे 6BA यह देखे यहाँ पर पहुँचते तो इस तरीके से आपको क्या करना है equation बनाना है कि यह आपको 100 N का निकालना है तो यहाँ भी देखो 100 N का है और यह rate आपको दिया गया है तो आपको कुछ भी नहीं करना है 100 N का rate दिया है क्योंकि होता है यह और यह eliminate हो गया यह और यह eliminate हो गया तो रूपी पर 100 N आगया तो रूपी पर 100 N का rate निकाल दे और जो last में आएगा यह rate आएगा इसके basis पे आप करनभरजन कर दोगे कोई mistake नहीं होगा question number 6C यह तो कितने बार आया हुआ है कोई unique point नहीं है question number 6D के अंदर आपको starting में जो question पूछा गया था वहाँ पे mistake था London डाला गया था लेकिन अब आपको revise हो चुका है May 2015 के नहीं नहीं अभी अभी RTP May 2020 में जो question डाला है ना institute ने उसमें यह correct करके दिया है यह Mumbai है तो अब इसमें क्या हो जाता है दो-दो exchange rate दिया गिया है एक ही currency का एक ही currency का दो-दो exchange rate मिलेगा आपको तो उसको cross करके निकाल सकते हो इसमें भी आपको कोई मुसीवत नहीं है इस question के अंदर आपको जो ध्यान रखने वाली बात है ओध्यान रखने वाली बात यह है कि कुछ भी इसमें भी नया नहीं है तो बहुत सारे question आप लोगों ने solve किया हुआ अगेम इसमें मुझे बताने लाइक कुछ निहें हाँ इस question में एक ध्यान रखने वाली बात जो है वो आपका ये रखने वाली बात है कि ये जो लाइन दिया है इसको आपको थोड़ा सा इंटरप्रेट करके चलना पड़ेगा है ना इन इस्पाइट अफ दी फैक्ट डाट एन कोटेशन अफ एन वाज अवलेवल थ्रू क्रॉस करिंसी रेट मिस्टर एक्स तर ट्रेजरी मैनेजर परचेज स्पाइट डॉलर याद रखिये परचेज किया है स्पाइट में और डॉलर को एन में कनवर्ट किया है six month बाद के forward rate से तो हमने आपको यही चीज यहाँ पर बताया था कि देखिये इस तरीके से possible कभी भी नहीं होगा है न यहाँ पर क्या possible नहीं होगा देखियेगा कि आप इसको spot में खरीदोगे क्योंकि वहाँ दो rate दिया गया है आपको रूपी दे के in खरीदना है लेकिन वो rate आपको available नहीं है तो आपको cross करना पड़ेगा तो question में क्या बोला है आपको कि यह spot पर खरीदोगे और इसको forward में convert करोगे तो क्या होगा देखिये यह आज आ जाएगा और यह 6 महीने बाद जाएगा तो holding period आ जाएगे 6 मंद का आज डॉलर खरीद के रख लो और 6 मंद बाद पे करूँगा यह allowed नहीं है government allowed नहीं करता तो आपको बोला था कि इसके जो interpretation बनती है correct कि spot rate 31st December का जो है उस पे इसने खरीदा है और forward पे बेचा है तो उस case में क्या हो जाएगा यह आपका partial hedging का concept बन जाता है इस lake को हमने बिनाओं hedging का open रख दिया और इसको हमने hedge कर दिया तो यह आपको ध्यान दखने वाली point थी अ आगे अगर हम लोग बढ़े तो यह question number 6 का जी है इसमें again वही बात है कि exchange rate को interpretate करना है अब देखो 2 exchange rate दे रखा है और यहाँ पे दोनों ऐसा currency है जिसके strength time to time up down होते रहते हैं अब मैं क्या interpretation लूँ पहले तो मैं वो interpretation लेता हूँ जो मैंने आपको बताया था ISO code है तो बिना दिमाग लगाए आप first currency को base currency लीजे तो dollar one का हमने लिया CHF 1.4 something आपको लग रहा होगा कि इसका quantity कम है इसका quantity जादा है मतलब Swiss franc क्या हो गया weaker लेकिन आज के rate पे तो Swiss franc हो गया stronger तो strength wise तो गलत आ गया ठीक है देखते हैं इसको क्या interpret करेंगे यह बोलता है ISO code में है base currency first currency dollar one equal to CHF 1.4 something something अरे वही same चीज तो था हमने इधर क्यों लेने लगए इस rate को interpret करो ना इसमें क्या होगा pound one का dollar 1.7 something something अब यहाँ पे मैं check करूँ तो यहाँ strength wise वैसे current strength के हिसाफ से तो नहीं लेकिन फिर भी यह दिख रहा है stronger यह weaker तो चलो यह तो अभी भी logical दिख रहा है और मैंने पहले भी बोला था कि अगर आपको exchange rate CHF dollar या dollar pound के बीच में आए तो अरे भूल जाओ क्या strength क्या नहीं है कभी जादा कभी कम होते रहते हैं आप क्या करो strength को भूल के जो official quote किया जाता जैसे google तो भी चेक कराया था first currency is based currency इसी को लेके चलिए यानि किसका मतलब हमारा interpretation यही आएगा इस question को आपको ध्यान रखना है ओके और आगे इस question में एक और ची याद रखना है कि minimum CHF ये जो निकालना है ना आपको ये minimum CHF कैसे निकालना है उसके लिए आपको थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे आप लोग mistake कर सकते हो आपको इसके ल ना क्योंकि minimum पुछा गिया है फिर दो जो pound का rate है इन दोनों में compare करना और जो आपके लिए beneficial होगा उसको select करना तो एक minimum CHF निकालते टाइम भी आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा अब अगर मैं question number 6 के H में आ जाओं तो यह आपका post shipment credit वाले question है जिसमें आपको गया है यही question जो था भी recent past में आता है January 21 में जो की बिल्कुल out of this syllabus question था लेकिन उस time out of syllabus था अब आपके syllabus में आ चुका है अब आपको पढ़के जाना है तो यह देखिए इसमें बोला गया है 60 days का bill है और आपका जो transit period है 20 days का इसका मतलब आपका जो receipt होने वाला है वो कितने हमारा कितना date है यह तो कहीं दिखी निदा है मुझे ठीक है drawdown risk available तो desired currency the rate अब वो तो नहीं दिख रहा है लेकिन ठीक है आज से 1 month 2 month 3 month वोला गया है तो हमें पता है 80 days जो होता है इस बीच में fall करता है और यह पता है transit period average period होने की वज़े से यह भी हमारा average period है तो आपको पत है exactly इस date का तो forward contract नहीं किया जाएगा तो अब हमें क्या देखना है कि या तो lower rounding up होगी यानि कि 2 month में rounding up होगा 60 days पे या higher rounding up होगा तो यह 3 month पे जाएगा 90 days के लिए तो हमें किस में rounding up करना है तो उसके लिए आपको क्या करना है देखना है कि premium पे quote किया गया है discount पे आपको दिख रहा होगा कि exchange rate जो है premium पे quote किया गया है जब आपको premium पे quote किया गया हो तो क्या होगा सोच के बताएगा premium पे अगर जाता है तो उस case में आप lower rounding up करते हो तो इसमें जो rounding up होके जाएगा 2 month में तो यही इस question को आपको देखना है इस question को अगर आप check करने जाओगे तो य देखे देखे premium पे हैं तो period should be rounded to lower month यानि कि two month के exchange rate को use करके यहाँ पे क्या करना है आपको calculation करना है question number six के आई पे हम लोग अगर पहुँचे तो यह सायद हमारा इसमें करा भी नहीं होगा क्योंकि यह आपका future contract से link हो जाता है हाँ तो यह जब आप derivative पढ़ोगे यह खास कर के गलती से हमने इदा डाल दिया है क्योंकि non deliverable forward contract है non deliverable forward contract का मतलब समझते हो कि forward contract तो है लेकिन इसमें Delivery नहीं होगा तो याद रखिये का यह रहा non deliverable forward contract है यह ठीक है कहीं पे और भी उपर लिखा होगा यह रहा non deliverable forward contract तो non-deliverable forward contract is just equal to किसके जैसे हो जाता है future contract क्योंकि आपको पता है NSE में delivery नहीं होता तो future contract के equivalent हो जाता है तो आप जैसे future contract का treatment करते हैं exactly वैसे ही treatment आपको इसको करना है तो ये आप contract ये पढ़िएगा आपका derivative में जब currency option, sorry currency future पढ़ रहे होंगे नवहाँ प्याप एक question को solve कर सकते हो unit 3 में इसके बाद अगर हम लोग बढ़े तो ये है question number 7 का IRPT से related कुछ भी question में नहीं है ठीक है बहुत ही आसान question number 6 के 7 के B में भी वैसे कुछ नहीं है लकिन इसमें ध्यान रखने वाली बात जो है annual compounded वाले है तो इस annual compounded की treatment क्या करते है हम लोग जब यहाँ पे premium discount निकालते है तो periodic rate ना use करके सीधा annual rate को use कर लेना ये साथदानी रखने वाली बात है ये है question number 7 का B ये देखे जब आप calculation करने जा रहा होगे ना premium discount तो आप कोसिस करिएगा premium discount निकालते हैं सीधा annual rate ले ना कि periodic rate ना ले हम ठीक है आपको बताया था 1 plus 1 plus dollar rate divided by 1 plus frank का rate जो होता है ये आपको premium discount बताता है frank currency का देखे रहे हो frank currency का जो base में होता है उसका premium discount minus 1 कर दीजे तो इस तरीके से calculation हो जाएगा तो इसमें जो आपको रखने वाली बात थी ये एक ध्यान रखना question number 7 again nothing unique in this question question number 8 ये तो बहुत आसान है कुछ है ही नहीं question number 8 भी start होने से पहले ही खतम हो जाता है question number 9 इसमें बस एक ची ध्यान रखना है सीधा बोला है calculate the rate of return और बांकी कुछ भी नहीं बोला गया है और इस question के अंदर आपको dollar के return निकालने का information दे रखा है और एक premium दे रखा है अगर possible हो तो use all information given in question तो यहाँ पे आपको यहाँ mistake हो सकता है क्योंकि हो सकता है आप dollar का return निकालने का और सीधा आ जाओगे dollar का सिर्फ return निकालके नहीं देना है क्योंकि अगर premium discount दे रखा है तो उस dollar के return को दूसरे currency में convert करके आना है यह इस question का आपको ध्यान रखने वाली बात है अगर मैं question number 9 के B पे जाओ तो again यह question थोड़ा सा तो है unique क्योंकि आपको क्या करता है foreign के index में पैसे लगाता है जो की S&P 500 होगी कहीं पे S&P 500 में आपको invest कराता है कहाँ पे US में इस question को यह आप revise कर लिजेगा वैसे unique point कुछ ध्यान रखने वाली बात नहीं है पूरे solution ही ध्यान रखने वाली बात है इसको आप देख लेंगे तो हो जाएगा question number 9 का C को भी आप revise कर सकते हो लेकिन इसमें क्या है institute की जो suggested है उसमें mistake कर रखा है ठीक है तो अब इसमें again unique point तो कुछ नहीं है लेकिन पूरा question ही revise करने लायक है तो एक question number 9 का C और 9 का भी आप ये दोनों को revise कर लीजेगा और एक और भी बात इसको calculation करते time इसमें आपका जो है न withholding taxes के unique point होंगे कहीं पे ये रहा withholding taxes question का unique point है एकलोता question है जिसमें withholding tax को adjustment आपको करना पड़ेगा तो यहाँ पर कैसे हम लोग करते देखे कि अगर मैं मान लिजे बाहर से लोन लेता हूँ बाहर से मैं अगर लोन लेता हूँ किसी rate पे तो पता है जब हम सामने वाले को pay करते है न तो कुछ tax cut करके pay करेंगे तो क्या होगा सामने वाले मान लिजे मुझे 4% पे लोन देता है या 3% पे लोन देता है या 5% पे लोन देता है मैं जब उस सामने वाले को अगर payment करने जाओंगा interest तो उसमें से कुछ कट करना पड़ेगा तो net में तो सामने वाले को कम मिलेगा तो क्या होता है कि आपको जी effective cost आते है न वो withholding tax काटने से पहले वो आपको net effective cost आएगा आपका तो gross up करके हम लोग क्या करते हैं यहाँ पे calculation करते हैं तो मैं अगर इसका question का solution अगर आपको दिखाऊं question number 9 का C पे अगर हम लोग पहुँचें यह देखेगा तो यहाँ पियाई चीज मैंने बताने की कोसिस किया है आपको कि देखें यह रहाँ आपका cost जो आता है न gross up करते हैं इस तरीके से हम लोग gross up करके यह value निकाल के दिया हुआ है इसमें कुछ mistake भी करा है institute ने अब वो क्या mistake है वो आपको यहाँ पर पढ़ोगे तो आपको clear हो जाएगा मैं बता दू क्या mistake है जैसे आपको याद होगा हम जब dollar के return को रूपी में convert कर रहे थे एक example था आपके पास dollar के return को जब convert कर रहे थे discount कैसे apply होता है तो आपको याद होगा one plus foreign currency का अगर आपको return है तो इस पे apply करना होता है one plus premium अबलिक discount of foreign currency और वो होता है one plus home currency का return याद आ रहे कुछ इसका मतलब इस तरीके से आपका cost निकल के आता है लेकिन institute में क्या कर रहा है आपको याद होगा इस तरीके से बढ़ाते है लेकिन institute नहीं यहाँ पे क्या किया है सीधा बोलता है कि देखो वहाँ कमाते थे 15 दो percent premium पे आ गया मतलब इंडिया का return cost है वो 17 percent है यह calculation institute ने किया है इस question के अंदर जो की appropriate solution नहीं है तो आप मैंने दे रखा है देखो आपको जब भी मैं बताता हूँ तो disclaimer देके चलता हूँ कि देखो यह institute ICI का यह solution है और इसमें क्या गरबढ़िया है सीधा premium add करते वैसे नहीं होता है इस तरीके से adjustment किया जाता है तो आपको सही solution यह होना चाहिए था adjustment करने का यह मैंने अपने तरीके से बताया है कि हमारा answer correct होता 5.348 लेकिन institute ने 5.31 लिया है हमारा आता 3.48 और यह है 3.1 तो difference है आसान है institute का solution याद करके चले जाएगा आपको कुछ अलग करने की ज़रत नहीं है यहाँ पर यह आप देखे इसमें भी कोई unique point नहीं है बट interpretation देखिएगा मैं तो बार बार कहता हूँ पुराने question में तो हमेसा वही interpretation मिलेगा कि ISO code के साथ है तो base currency first currency तो यहाँ dollar one equal to rupee 48.30 चलो यहाँ पर जाके आपका interpretation match हो गया तो उसी तरीके से हर एक question को interpret करोगे question में कुछ नया point नहीं है यह 2A code है हाँ इसमें एक यह नया point आता है कि exchange margin दे रखा है याद रखिएगा अगर यह exchange margin दे रखा है तो यह जो exchange rate होगी न यह सारे exchange rate आपका interbank rate होगा यह ध्यान रखना आप यह सारे आपका क्या होगा बताएं interbank और याद रखिए हम लोग calculation क्या कर रहे हैं हम लोग calculation कर रहें arbitrage gain तो जब आप अगर arbitrage निकालते हो तो आपको क्या करना होता है पता है हम एक market में जाते हैं एक currency खरीते हैं दूसरा बेचते हैं फिर वहाँ से second market में जाते हैं फिर third market में जाते हैं तो आपको पता है कि अगर किसी question में exchange margin दिया है arbitrage के पहला question है जिसके अंदर उन्होंने exchange margin दे रखा है तो अब इस पे आपको क्या ध्यान रखना है कि देखो मैं इस market में भी जाओंगा इसमें भी जाओंगा इसमें भी जाओंगा तो मेरे लिए ये rate apply नहीं होगा बोलोगे sir कहीं लिखा कहा है कि ये interbank है interbank होगा तभी ये use होगा तो आपको ये assume करना है interbank और आपको जो profitable route ढूणना है उसमें आपको क्या करना है cross rate निकाल लेना दो के basis पे और फिर profitable route ढूण के सीधा जाना तो एक बार आपको solve करना चाहिए ये question तभी जाके आपको confidence आ सकता है cover interest arbitrage again nothing मतलब कुछे ध्यान रखने वाले बात ही नहीं अगर आपको arbitrage आता है तो कुछ नहीं करना है एक country में borrow करना है दूसरे country में आपको deposit करना है फिर उस deposit को withdraw करके पहले वाले country में लेके जाना है पुराने loan को repayment करना है अगर surplus बच गई तो arbitrage है तो यह मैं कर सकता हूँ देखे कैसे हमने क्या बोला था देखो per dm है per dm यानि की per unit dm currency का है तो जो per unit है उसको हम लोग अभी 2 minute के लिए foreign currency मान लेते क्योंकि ऐसे ही मानते जब हम dollar 1 equal to rupee something लिखते तो हम यह मान के चलते यह foreign currency है और उसी हिसाब से home currency के return को हम लोग use करते है उस parity को manage करने के लिए वो जो return को match करते है यहां पर क्या हो देखे 1 plus Canadian dollar आएगी न Canadian dollar में price है तो 1 plus Canadian dollar का जो आपका rate होगा वो is equal to 1 plus dm का rate 1 plus dm currency का rate और अब आपको क्या करना है forward rate divided by spot rate ले लेना है base currency वाले का और इसको आपको comparison कर देना है बस simple और क्या है question number 11 का यह अगर आप यहां पर check करोगे question number 11 A यहां पर अगर हम लोग जाते तो देखे वही क्या हम लोगों ने क्या बताए Canadian dollar और फिर dm fr divided by spot rate हमने जब इस calculation को check किया यह देखो यह और यह mass तो नहीं करता है बिल्कुल नहीं करेगा अब यह छोटा है यह हमारा बड़ा है नहीं हाँ वो 022 024 तो बताए कौन सी बड़ा है यह आपका बड़ा है तो यहां आपको deposit जाना चाहिए dm में आपको deposit जाना चाहिए तो बस यही मैंने बोला होगा देखे यहां पे deposit in dm and borrow in cad क्योंकि यह छोटा है और छोटा कहां था Canada में तो आपको Canada में borrowing करना चाहिए यही आपका क्या था arbitrage का question था इसमें भी कुछ unique नहीं है इसमें तो भी कुछ unique नहीं है इस question में आप एक बार पढ़के जाईएगा दिखने में आपको length वड़ा दिखता है लेकिन question के अंदर कुछ नहीं है इसमें होता क्या है आप जाते हो bank में मतलब unique point तो कुछ नहीं revise कर लेना चाहिए फिर भी एक बहुत आसान है एक account manager है वो bank में जाके एक contract करके आजाता है फिर एक जाता है पहले export manager bank में जाके contract कर लेता है फिर बाद में account manager आप के पास पहुंचता है पूछते कि बताओ जी वो जो forward contract किया है तो फिर वही बात आपने जो forward contract किया है bank के साथ वो इसके लिए हमें क्या करना होगा comparison करना होगा fair rate से compare करेंगे और दिन हम लोग क्या करेंगे वहाँ पर decision देंगे तो वही काम करना है कि देखो जी एक तो सबसे पहले बोला है कि क्या जो action लिया है export manager ने वो सही है कि या नहीं है अगर bank negotiate करने के तयार होता तो कौन सी forward rate negotiate करते जो आपका fair forward rate होता इस question के अंदर एक unique point है वैसे exclusive CMA का question है arbitrage में एक पहला question है जिसमें आपको transaction cost को adjustment करना है transaction cost कैसे adjustment करोगे जब-जब convert करोगे उसमें से 0.25% minus कर दोगे ये एक unique point था question number 11 के nothing unique इसमें भी कुछ unique नहीं है इसमें भी कुछ unique नहीं है यह already आप लोग calculation करते हो ठीक है आपको different डिफरेंट डिफरेंट नॉस्ट्रो वस्ट्रो का जो exchange position और आपका जो था ठीक है मतलब याद करके रखने लायक कुछ नहीं है आपने अगर नॉस्ट्रो वस्ट्रो का question solve किया तो आराम से solve हो सकता है LC arrangement में अगेन वही बात है दो तरह का charges आता है एक आता है आपका कौनसी एक आजाता है आपका opening charges एक है आपका commission तो यह देखिए यहाँ पर बोला गया है कि 2% against opening of irrevocable credit तो यह 2% ले लिए आपको किसके लिए 2% है opening charges याद रखना किस पर calculate करोगे जो spot rate से equivalent आएगा उस पर calculate करोगे और आपको यहाँ पर दिया गया है कि 2% का commission भी ले रहा है आपसे double double ले रहा है तो यह जाएगा आपका 12 month पर payable होगा तो यह निकालना जो सिम्पल से आपको time value अगर आता होगा तो future value आप निकाल सकते हो इसमें कुछ unique point इसमें भी नहीं था question number 15 यह यह cancellation related है cancellation में क्या करते है बताइए पहले अगर आपने dollar buy किया था तो dollar sell करके opposite contract करके क्या करोगे इसको cancel करोगे बहुत आसान सा simple सा question इसमें भी कुछ आपको घ्यान रखने वाली चीज नहीं था ठीक है इस question में अगर हम बात करें तो इसमें भी वही चीज है पहले आपने जो contract किया होगा cancellation में opposite करोगे इसमें 100 रुपिय का साइद आपको cancellation charges अलग से दिया है तो ये बाद में जाके आपको क्या कर देना है add कर देना है ठीक है और एक और भी चीज है इसमें margin है तो margin दे रखा है अगर आपको तो आपको adjustment करना पड़ेगा या जूम करके कि वो जो चीज है वो आपका interbank करे था question number 15 C वैसे अभी तक के exclusive CMA की question है ये लेकिन ये question बढ़िया है इसमें आपको जो ध्यान रखने बाली बात है वो ये line board ध्यान रखना है कि देखिए कि दो दोधी contract was for 96,000 एक्स limited purchase only 50,000 इस question के मैं अगर background आपको बताओ तो क्या होता है question number 15 C की अगर background पे हम लोग पहुँचे question number 15 C के background पे चल ले तो ये इसका background देखिएगा इसने import किया था 96,000 के value पे बाद में सामान खराब मिलता है तो वो कहते हम सिर्फ 50,000 ही pay करेंगे यही line लिखा था कि X limited ने सिर्फ 50,000 खरीदा है even though contract 96 का था आपके information के लिए bank के साथ जब आप contract कर चुके हो 96,000 का तो आपको पता है bank भी अपना contract extend कर चुका होगा 96,000 खरीदने का कहां से interbank से तो इतना आसान तो नहीं है कि आप अपने वादे से मुकर जाओगे तो फिर क्या करोगे बताएए आपको पता ही था cancellation में भी knit off हो रहा था कोई contract cancel नहीं हो रहा था exactly वैसे यहां भी होगा कि देखो भाई 96 तो तुमें खरीदना ही पड़ेगा यानि कि contract तो आपको execute करना ही पड़ेगा 96 खरीदो 50,000 उदर दे दो आपका जो बच गिया 46,000 वो मुझे वापस कर दो तो आपका सिर्फ 46,000 क्या हो जाएगा बताएए 46,000 का ही knit off होगा तो यह इस question में आपको ध्यान रखना है और एक और भी बात इसमें एक और ध्यान रखने वाली बात है कि यह देखिए forward rate जो है न इसमें देखो decreasing order में दिया है और यहां cent लिखा है decreasing order में दिया है और यह cent लिखा है यह dollar का fractional unit है decreasing order को आप reduce करोगे यानि कि इसमें से आप deduct करोगे क्या चीज़ बताइएगा यह चीज़ deduct करोगे लेकिन आपको ध्यान क्या रखना है कि ये cent में है और ये dollar में है तो आपको क्या करना है इसको dollar निकालना पड़ेगा तो 100 cent जो होता है 100 cent जो होगा वो कितने dollar होंगे 1 तो आपके पास 0.95 cent है तो 0.95 cent अगर रखोगे तो 1 divided by 100 multiply by 0.95 जाएगा यहनकि 0.0095 इतने का आपको minus करना पड़ेगा इस पॉर्टेट से तो यह आपका फॉर्वरेट निकल के आ जाएगा cancellation square phone exchange इसमें बस एक ध्यान क्या रखना है यह cross currency deal का आपको याद रखिएगा cross currency deal का मतलब आपको यह unique point इस question का है ध्यान रखना है cross currency deal क्या होता है दोनों currency हमारे लिए foreign currency है दोनों currency हमारे लिए foreign currency है और जो deal हुआ है वो किसमे dollar में euro के साथ यानि कि आपने dollar को बेचा है euro खरीदा है आपने यानि कि dollar बेचा है euro के against और बाद में क्या बोलता है square up कर देना है आपको यह square up word हो सकता है first time सुनने को मिलेगा बट यह net off है exchange का जो cancellation कर रहे थे न वही cancellation जब exchange में किया जाता है खास कर के वो cancellation था ही नहीं वो तो net off करना था एक currency खरीद बेच के net off करते हैं तो आपको पता है stock market में जितने भी लोग intraday करते हैं सब यहीं करते हैं net off करते हैं पहले खरीदे बाद में बेच देते हैं और exchange क्या कहता है आपको share देना भी आपको share लेना भी आड़े चरो छोरो अटाओ निटफ कर देते हैं ना share देते हैं ना लेते को delivery होता ही नहीं है exactly वही चीज होता है यहाँ पे तो क्या होगा ध्यान से देखेगा इस question के अंदर जो ध्यान रखना है कि यह dollar भी foreign currency है euro भी foreign currency है इस question के अंदर home currency कौन सी है INR जब इस deal को आप square up करोगे इस deal को जब आप square up करोगे तो क्या होगा देखिएगा आप जब square up करने जाओगे तो यहाँ पे आपको पहले dollar क्या किया था बताईए पहले dollar बेचा था तो आपको dollar क्या करना पड़ेगा buy करना पड़ेगा यही होता है net off करना cancellation करना पहले बेचा था खरीद लिजे net off हो गया अब क्या होगा आपने euro में पहले trade किया था तो अभी भी यूरो में ही है स्कुआर अप करना पड़ेगा ये वाले rate पे देख रहे हो dollar को euro वाले rate पे इस पे आपको क्या करना होगा buy करना पड़ेगा अब क्या होगा इसके अंदर जो loss gain आएगा loss gain आएगा आपका dollar currency sorry dollar में नहीं loss gain आएगा आपका euro currency में क्योंकि आपका जो trade था न dollar against euro था तो dollar जो sell किया था dollar buy करोगे तो euro के अगेंस्ट ही तो करोगे तो आपका loss gain आएगा euro currency में और वो loss gain euro currency जो है आपके लिए क्या है बताइगा foreign currency है ये आपको थोड़ा ध्यान रखना है और ये जो forex dealer होगा उनके लिए foreign currency है तो इनको market से दुबारा buy करके और तब loss gain निकालना पड़ेगा buy करिये और loss gain जो निकालोगे in rupee ये आपका ultimate answer होगा यहाँ पे जाके तो ये आपको ध्यान रखना था extension कुछ नहीं करना होता है पुराना contract cancel कीजिए नए contract enter कीजिए simple तो इसमें भी again कुछ नहीं करना है मुझे margin है margin है तो ये सारा आपका क्या होगा interbank rate होगा मुझे कुछ नजर नहीं आ रहा है question number 17 B में एकलौता question है जिसमें इस तरीके का exchange rate quote किया है पुराना जर डालिएगा ध्यान से पहला rate होता है bid दूसरा होता है ask लेकिन यहाँ पर क्या दिख रहा होगा आपका देखिएगा ये है आपका bid rate ध्यान से देखिए तो bid rate कभी छोटा बड़ा होता है क्या ये देखो ये बड़ा है 72 और 68 तो इसी लिए इंटिट्यूट ने बोला कि हमसे गलती हो गया ठीक है ये देखो आप याद रखिएगा जब कोई mistake होगा तो logic को आपको एहमियत देना है logic को कैसे एहमियत देखो सोच के बताईएगा logic ये कहता है आपका logic ये कहता है कि जो बड़ा rate है वो हमेशा आपको ask rate होगा क्योंकि businessman हमेशा सस्ता खरीता है और महंगा बेचता है तो आप मुझे बताईए ये जो है न ये ask rate है ये आप ध्यान से रखिएगा इसलिए मैं कहता हूँ कि जब भी question पढ़ना exam में तो एक बार देख लेना bid rate और ask rate को compare करके किस तरीके का situation ये बनता है ठीक है तो यही मैंने बोला है कि first rate is ask rate ये ध्यान रखिएगा question number 17C question number 17C again बिल्कुर repetitive question है कुछ भी इसमे revision करने लायक नहीं अगर आपको extension आता है तो बस cancellation आना चाहिए early delivery वही बिना diagram का कभी question solve नहीं करना है नया तो कुछ नहीं है इसमें लेकिन आपको revise करके जाना पड़ेगा लेकिन एक सी जौर में बताता हूं कि early delivery वही है जिसमें आपको outflow पे interest निकालना पड़ेगा swap difference निकालना पड़ेगा और जो rate commit किया गया था starting में वो forward rate पे due date से पहले ही आपको delivery लेना पड़ेगा ये आपका question है early delivery वाले जब question पड़ोगे तो आपको पता चलेगा क्योंकि आपको पता ये question अगर हम यहाँ पे solve करने लगेंगे तो time लग जाए क्योंकि आपको पता ये लेन दिया है एक बार revise करके खुद से solve करके जाना है लेकिन हम आपको हमेशा suggest करते हैं कि जब भी question solve करते हो तो diagram बना के solve करना है आपको तो ये question अगर 18 A पे अगर जाते हो question number अगर 18 A पे अगर जाते हो तो ये होगा question ये देखे इस तरीके से diagram बना के ही question पढ़ना है ठीक है तो diagram बनाईएगा और आपको लगता है कि सर अच्छा diagram नहीं बन बाता है देखो हमारे को diagram अच्छा और बुरा से मतलब नहीं में जो है rate पकड़ में आना चाहिए क्योंकि किस-किस के बीच का interest लेते हैं किस-किस के rate के बीच के swap difference लेते हैं वो आपको diagram पर याद हो जाता है और अभी जब late cancellation में जाओगे न वहाँ पर इतने इतनी सारे exchange rate मिलेगा वहाँ पर आपको दिक्कत आ जाएंगे तो क्या करोगे अब चलो diagram जब बना लोगे तो देखो मैंने क्या बताया था याद करिएगा कि इसको जब बेच रहे हो तो यहाँ पी जो amount की difference जो आ रही है इस पे आपको interest निकालना है पहले आपको यह check करना है कि यह inflow है या outflow है कैसे निकालोगे देखो बैंक के पास आता है 65.22 बैंक के जेब से जाता है 65.4 मतलब यह बैंक के लिए outflow है तो outflow है तो interest इससे charge करेगा और अगर यह inflow हो जाता तो deposit करता तो deposit करता तो interest उसको pass on कर देता बलतो कि नहीं करेगा तो choice है मर्जी है तो कर ले ना मर्जी है तो ना करे ठीक है तो इसके और इसके बीच में interest निकालोगे आप फिर हमने क्या बोला था आपको जो delivery लेना पड़ेगा यह ना पहले इस rate पे चलो दूसरा point पे हो गया तीसरा क्या बोला था कि यह rate जो cancel करोगे ना जो original forward contract को जो cancel करोगे यह वाले इसके और इसके बीच में जो होगा ना यह आपका swap difference आ जाएगा खताम यह याद रह जाएगा तो काम हो गया question number 18 का भी वैसे number 18 का है इसमें एक inflow बन जाता है early delivery के अंदर जैसे यह वाले case में देखो यहाँ पे आया है कम जा रहा है जादा तो starting में outflow बना है तो interest आपने interest आपको pay करना पड़ रहा था जो की exporter से charge करोगे वो जो question आपका बनता है ना question number 18 का भी अगर इसको 18 के B पे अगर आप जाते हो यहाँ देखे तो इस diagram में चेक करिएगा देखे क्या हो रहा है हमारे को case में यहाँ पे dollar यह देखो यह जा रहा है 46.58 और इनके पास आ रहा है देखे 46.67 जादा आ रहा है कम amount जा रहा है तो bank के लिए inflow हो जाता है जब bank के लिए inflow होता है तो उस पे जो interest बनता है वो कहते हैं देखो twice है आप चाहो तो customer को interest दे दो ना तो ना दो paper पे हमेशा हमें इमानदार रहना है अगर inflow हुआ है तो वो inflow आप जाके कहीं deposit करोगे तो interest कमा के लाओगे तो वो कमाई आप सामने वाले को transfer कर दो खतम और आपको एक दूसरा transaction क्या हुआ यह लेना पड़ेगा इसी पे second transaction और third क्या करना है swap difference यह जो आप cancellation के लिए जो original को जो cancel कर रहे होना जिस rate पे ठीक है उस rate से इसको compare करोगे और यह दोनों आपका swap difference आ जाएगा that is the question number 18 का B 19 के series का question आपको बता दू 19 यह जो question है यह series में आपको सारे के सारे question modify किया गया है वैसे एक question तो institute नहीं modify कर रखा है एक question बांकि जो 19 का B, 19, C यतने भी दिखेंगे वो सारे मैंने modify करके दिया है आपको क्योंकि आपको पता है पहले automatic cancellation 15 days पे होता था जो अभी फड़े ने बदल के उसको 3 days कर दिया है तो अब अगर exam में question आएगा तो 15 days के साथ नहीं आएगा 3 days करके देगा तो इसलिए हम देख रहे हो कि मैंने आपको modify करकर के जो date था वो date बदल के दे रखा है और आपकी requirement को भी उसी इसाफ से modify किया हुआ है यहाँ पे भी जाओगे तो देख रहे हो हमने modify किया है question को और उस तरीके से आपको जो 20th होना चाहिए था 13th करके मैंने दिया हुआ आपको institute ने भी तक एक ही question को modify किया है ठीक है चलिए तो बढ़ते आगे हम लोग इस question में अगर जाओगे तो मैं आपको बता दू जब exam में originally यह question आया था तो यहाँ लिखा था March सुनिएगा ध्यान से आपको question देखके पता चल जाएगा कि question में कुछ mistake था क्योंकि बताईएगा 4th April में कभी March का rate दिख सकता है क्या हम 4th April को खड़े हैं आज हम 4th April को खड़े हैं हम कहते March का rate यह चल रहा है वो possible नहीं हो 4th April को पुराना rate कैसे देदेगा हमें तो वैसे ही दिख रहा था अपरेंटली गलत है लेकिन आपको गलतियों को नहीं डूड़ना था वैसे जब suggested आया तो इंस्टिटूट ने बोला कि अच्छा यह March नहीं होना चाहिए था April होना चाहिए था अपरेल ने होना चाहिए में होना चाहिए तो यह चीजों को आपको suggested में mention करके दिया गया है तो यह ध्यान रखेगा अगर एक्जाम में आता है और आपको जिस डेट पे खरे उससे पुराना अगर आपको rate दे दिया जाए तो एक चीज याद रखेगा आपको हम मोडिफा नहीं होगा यह आज तक कोई बोलता नहीं हमने क्लास में बहुत बहस किया हुआ है कि spot लिखके आएगा लेकिन आप इसको समझ के चाहिए चलना बताईएगा forward नहीं तो आपको यह समझ फिर नहीं आएगा ठीक है again वही बात इस question के अंदर आपको फिर से वही diagram बनाना है औ हमें late cancellation time पे नहीं आया तो time पे जब नहीं आएगा तुम time पे नहीं आये भाई साव तो मैंने जो original contract किया था वो तो मुझे execute करना पड़ेगा न तो यह देखो यह लाया और इसको हमने यहाँ पे बेज दिया आपको पता है किस दिन पे होता है due date पे होता है due date पे यह काम कर करेंगे और 4th April हमारा side due date होगा समझना आगे बाद okay तो 4th April करेंगे तो मैंने क्या बोला था आपको किस पे interest निकालना है तो यह जो outflow या inflow हुआ देखो इतना लाया और original contract के तहत इतना आपने दिया कौनसी वाले था याद रखना यह rate वाले का यह जो आपको rate दिख रहा इने इसका rate है यह जैनि कि original rate हमारा यह था तो देखो original rate आपका यह था मतलब यहां से जा रहा था इतना 73.75 जा रहा है और 73.25 आ रहा है again outflow है bank के लिए क्योंकि bank के पास आ रहा है कम जा रहा है कम ज्यादा इसका मतलब इसका और इसका बीच का difference this is the outlay of the fund इस पे interest होगे पहला पार्ट दूसरा आप एक नया contract कर रहे हो देखो यह original contract तो आपने execute कर दिया इधर देखे और आपके पास जो three days का जो रिसक है न उसके लिए एक नया contract करोगे ठीक है और वो exactly same होगा जो पहले था पहले अगर आपने buy करने का किया था तो नया करोगे यह जो नय contract जिस rate पे कर रहे हो उसका difference इसके साथ यह जाएगा आपका swap loss में और फिर जिस दिन वो आएगा उस दिन की opposite contract करेंगे देखो यह पहले डॉलर खरीदने का बात किया था तो डॉलर बेचेंगे और जिस दिन आया है उस दिन के spot rate पे करेंगे लेकिन यहाँ पे question के अंदर margin भी दिया है यहां margin adjust होगा क्योंकि जब retailer के साथ जब यह bank deal करते है तो margin का adjustment होती है इस 7th April का cancellation होगा देखिएगा question में जो approach करता है न वो due date extension के लिए approach करता है 14th June को जान सुनिएगा 14th June को approach करता है और हमारा जो due date था न देखिए due date तो 4th April था question पढ़ोगा तो याद आ जा करता है 14th June को just a minute sorry यह जो है यह आपको extension करने को बोला है 14th June को request जो किया है न request किया है 14th April को सोचिएगा ध्यान से आपने 4th April का आपका क्या बन रहा था 4th April था आपका due date approach कब करते हो आप 14th April को 10 दिन के बाद लेकिन फेड़ा ही क्या कहता है maximum 3 दिन wait करना उससे जादा wait नहीं करना है तो हमने क्या किया होगा 3 days बाद ही यानि कि 7th April को मैंने cancellation कर दिया होगा automatically उनके अनुपस्थिती में और जो demand बना होगा उनके जो account का control होगा उनके account से मैंने direct कर दिया होगा इसका मतलब आपका जो interest भी निकालना पड़ेगा यह amount आपने बोलाने कि outlob interest निकालेंगे यह interest भी 3 days के लिए ही आएगा और यह जो आप cancellation कर आओगे न देखो 7th April को cancellation कर आओगे आप ठीक है तो यह था आपका question number 19 का यह ऐसे question number 19 का भी है यह आपको solve करना पड़ेगा ध्यान से रखिएगा 19A 19B यह आपको solve करोगे तबी जाके clarity आएगी ठीक है उसके बाद हम लोग अगर आगे बढ़ें तो leading and lagging में बस एक चीज़ ध्यान डखना है इसमें कि इसकी यह language है न वो थोड़ा clear नहीं है बोला है कि cover को paywall करेंगे इस question के अंदर cover paywall कितना होता है मैं आपको बता दू यहाँ पे एक minute diagram दिखके बता देता हूँ मैं आपको यह देखे इस question के अंदर situation यह है कि 3 month पे इतना payment करना है और 2 month पे इतना receive होने वाला है और आपको कहता है कि देखे 2 month के लिए न आपने transaction already करके बैठ हुए हो for receivable amount forward contract is already taken मतलब क्या हो गया इसके लिए आप already enter कर चुके हो forward contract की देखो जब हमारे पास यह आएगा हम इसको देदेंगे इस तरीके से already forward contract क्या है इसमें enter already किया हुआ है अब क्या कहता है कि देखो दो transaction है एक receivable एक payable है आपको ध्यान क्या रखना है इसमें mistake कर ज पर दी payable only तो आप क्या करते हो payable का equivalent amount निकाल लेते हो यह गलतियां हो जाएगा क्योंकि जो next point है इसमें बोलता है lack the receivable यह जो receivable है इसको आप lack कर देना delay कर देना by one month तो आप मुझे बताए इसको one month से delay कर दो अगर यह one month delay हो जाएगा तो three month में आ जाएगा तो सोचो क्या होगा थ così month पे पैसे आएगा 3 month पे जाएगा मैंने क्या बताया same day पे अगर पैसे आता है same day पे जाता है दोनों को conversion मत कराना तो क्या करना बताए उसी amount को उसमें pay कर देना तो आप मुझे बताए 450 LA पका तो इसमें pay कर दिया तो net payment कितना बचा क्योंकि 450 तो उसमें चला गया से डिले कर दो and cover the risk only for net amount अब सोचना थोड़ा ध्यान से आप इस option में कह रहे हो option 2 में कह रहे हो option 2 में कह रहे हो कि 2,50,000 पेवल को cover करना है ना और इसमें कह रहे हो 7,00,000 को cover करना मतलब 7,00,000 को आप equivalent amount निकालना आप मुझे बताए दोनों कभी comparable होगा क्या नहीं होगा तो ये सीजो का ध्यान रखना है कि question silent हो गया बोलता है payable को cover करो बांकी कुछ बोला ही नहीं इसका मतलब क्यों नहीं बोला कहते देखो भाई receivable तो already cover कर चुके होंगे ना तो आप ऐसा तो है नहीं कि 7,00,000 के payable को पेवल को compare करके आप decision दोगे इतना तो समझदार होगे ही तो क्या करें देखो 7,00,000 का ये payable और वो receivable का जो already contact कर चुके थे दोनों को net करना अब दिक्कत क्या आ जाएगी अब calculation तो आपको पता ही कैसे करना है बस ये ध्यान रखना है कि हमें दोनों को अलग-अलग transaction को net करना है यहाँ पे हमारा delay वाले का net करना है और एक और भी बात ये जो आपका contract किया गया था पहले से इसको भी highlight कर लिजिएगा और बाद में जाके इसको क्या करना पड़ेगा cancel भी करना पड़ेगा क्योंकि जब आप lag करोगे न जब आप lag करोगे तो वो contract execute नहीं होगा तो cancel भी करना पड़ेगा तो ये चीजों को आपको इस question के अंदर ध्यान रखके जाना है knitting of currency में कुछ नहीं है आपको बस ये line अगर interpret कर लिया आपने तो इस question के अंदर कुछ भी नहीं है याद रखिएगा या RTP का question है लेकिन एक वार read कर लेने में कोई बुराई नहीं है यहाँ पर देखिएगा odd by the Malaysian subsidiary क्योंकि यहाँ पर क्या है एक company दूसरे company के बीच में क्या है transaction कर रखा है और question में आपको क्या कहता है कि बताइए कि net में कौन सी subsidiary किसको payment करेगा question का मैं आपको एक background देता हूँ ताकि थोड़ा सा पढ़ते वए time आपको थोड़ा सा ध्यान आ जाएगा यह question number 21 का A बस थोड़ा सा रह गया थोड़ा सा रह गया हम लोगों ने cover करी लिया ultimately ओ सौरी सौरी क्या हो गई 21 का A 21 A question number 21 का A यह है देखे question की background कि यह जो है न UK की company उसके पास 3 subsidiary है एक ने आपस में लेना देना है और question में कहता है कि आप बस यह बता दीजिए कि net payment कितना होगा इन लोगों के बीच में जो एक आपस में transaction है तो आपको यह बस पढ़ना है कि देखे odd मतलब loan लेना renew हुआ है odd by Malaysian subsidiary Malaysian subsidiary renew हुआ था यानि कि वो loan लिया था इसका मतलब repay किसको करना पड़ेगा Malaysian को तो यह बस ध्यान रखना है कि देखे पहला transaction के अंदर Malaysian को repay करना है repayment transaction अगर यह mistake नहीं करोगे क्योंकि इसमें मैंने देखा है हमेशा 50-50 transaction हो जाता है कि by Malaysian subsidiary लिकाए नहीं नहीं सर इंडियान subsidiary को pay करना है नहीं इंडियान subsidiary will be odd by Malaysian subsidiary तो इसको ऐसे पढ़ना है odd by Malaysian subsidiary loan Malaysian ने लिया है तो वो repay करेगा इस line को बस ध्यान रखके पढ़ोगे तो यह question के अंदर कुछ भी नहीं है यह तो बच्चो वाली question है इसमें centralized और decentralized cash management है तो बस एक line पढ़के चले जाएगा वैसे आज तक यह CMA ने नहीं पूछा है exclusive CMA का question है लेकिन 2 minute का question है तो 2 minute के चीज़ों को हमें skip करके भी क्या कर ले centralized cash management का मतलब हर subsidiary का cash जो होता है एक ही जगसे manage होगा तो इसमें क्या होता है कि जो surplus होता है इसमें क्या कर रखा है दो subsidiary के पास deficit है और एक के पास cash surplus है अगर centralized cash management होगी centralized तो यह जो surplus है ना यह इस दोनों में use हो जाएगा और decentralized है तो कहते हैं देखो हमने use करने देंगे इसमें question का requirement ही कि cash requirement क्या होगी cash के requirement क्या होगी cash के requirement क्या होता है बताए जितना deficit है तो अगर decentralized है तो यह कहते हैं अपना-पना manage करेंगे तो पूरा cash इंतराम करना पड़ेगा और अगर centralized होगी अगर centralized होगी तो सारे cash एक जगे से manage होगी तो यह जो surplus है ना यह इसमें minus हो जाएगा तो deficit का आपको कम कर देगा तो deficit कम होके जितना बचेगा वो आपको क्या करेगा cash requirement होगी इस question के अंदर भी कुछ नहीं है बस याद रखना advantage of swapping euro बोला गया है swap करने का मतलब होता है convert करना ठीक है तो इसमें थोड़ा lengthy question है लेकिन नया कुछ नहीं है revision करने लाएक तो इसको एक बार solve कर रहेगा तो हो जाएगा यह जो exposure matrix है न यह exposure matrix एक बार RTP में institute ने डाल दिया है और बांके इसमें कुछ नहीं है तो एक बार पढ़के चले जाओ अगर आपको लगता है कि पढ़रा जाए तो क्योंकि institute का ही RTP का question है इसमें क्या होता है चार तरह के सोच होते है चार तरह के strategy होता है तो वो strategy आपको नहीं यहाँ पे हमने दे दिया होगा यह देखे इस तरीके का कुछ strategy होता है यहाँ पे देखे exposure management hello exposure management strategic matrix किस तरह का होता है देखे risk और return को compare किया जाता है high risk, low risk, low reward, high reward मतलब क्या होता है देखे चार तरह के strategy होते है एक no hedging, एक partial hedging, एक full hedging, एक active trading मतलब no hedging, full hedging, active trading, selective hedging यह चार तरह का strategy होता है market में मतलब कोई hedge नहीं कर रहे हो आप मतलब जितने भी transaction है सारे open है बताईएगा risk और reward को compare किजे किस तरीके का होगा एक भी transaction नहीं आप hedge कर रहे हो बिलकुल नहीं इसका मतलब बहुत ज़्यादा, देखो no hedging कहते हैं हम उपर है, मतलब उपर high risk है और नीचे low risk है, तो आप उपर के cell में हो ना no hedging मतलब बहुत ज़्यादा risk ले रहे हो आप क्या कर रहे बताएए, बहुत ज़्यादा risk ले रहे हो जो full hedging करता है, हर एक transaction को hedging करता है, मतलब जितने भी export import करता हो ना, एक को भी हम open नहीं रखते हैं, सब के लिए forward contract कर लेते हो तो आपका क्या होगा बताए, risk तो अब कम हो गया, रिस्क देखो कम हो गया लेकिन reward अभी भी ज़्यादा नहीं है आपका, बोलोगे क्यों, जब जरूरत नहीं था मान लिजे एक आपको लग रहा था कि अगर मैं hedging ना करूँ, तो ही मेरे लिए ज़्यादा फाइदा है तब भी hedging क्यों किया, आपका reward कम हो गया न, सब को अगर hedging करोगे तो जो फाइदा होने वाले भी था, वो भी आपका नहीं हो पाएगा इसका मतलब हर एक transaction को hedging नहीं करना चाहिए था आपको selective hedging रखना चाहिए था, selective hedging का मतलब क्या हो गया कि जरूरत लगे तो hedging करो, जरूरत ना लगे तो ना hedging करो मतलब क्या होता है hedging कब करते हमें लगता है expectation है कि ज्यादा loss होने वाली है क्या बताइएगा हमारा expectation है कि ज्यादा loss होने वाला है तो hedge करो आपका expectation है कि मैं कुछ ना करो तो फाइदा होगा क्योंकि ऐसा नहीं है हर बार exchange rate जो होते है आपके unfavor में remove करेगा तो कहते है देखो selective hedge करो आपको risk लगता है तो hedge करो तो देखो risk तो आपने reduce कर दिया क्योंकि नीचे के column में तो risk to reduce हो गया लेकिन आपने reward भी बढ़ा लिया क्योंकि जिसकी जुर्रत नहीं था उसको hedge नहीं किया तो हमारा reward जागा है और अब आता है active trading मतलब क्या पता है active trading का मतलब हम हर एक transaction क क्या करते हैं अभी मुझे लगा कि मुझे इस transaction को hedge करना चाहिए hedge किया और दो मिनिट बाद हमारे market में रेट हमारे favor में चला गया हम उसको फिर हटा दिये cancel कर दिये फिर हमने contact कर लिए फिर cancel कर दिये यानि कि बहुत जादा हम जल्दी जल्दी action ले रहे है जैसे हमारे favor में तरहर चाहिए या गेंस्ट करना चाहिए इस तरिके से एक्टीवली करते हैं ऊसको एक्टीवली अगर पार्टिसिपेट करती हो तो यह एक्टीव टेडिघिंग हो गया इस तरह के केस में कहते हैं आपका रिस्क तो हाई होता ही है ठीक है लेकिन आपका reward भी जयादा है क्य की reward ज़्यादा maintain करने के लिए आप इस तरीके से करते हो तो ये चार तरह का आपका क्या होता है strategy होता है इसी को इस question में आपको लिखके दिया है कि देखो जी कुलजीत जहने एक wholesale लोग question हम क्यों पढ़ा रहे तो बस इसी तरीके का strategy है इसमें लिखके दे रखा है कि बताए कौन से strategy by different person in exposure management matrix में इसमें डालना है आपको place करना है इस matrix के अंदर तो हम कैसे place करेंगे चोल एक बार read कर देता हूं कुलजीत the wholesaler of import items imported toys from China to sell them in the domestic market खरीता है being the sole trader वो अकेले है sole trader है he is always so much learn the promotion वो ज्यादा तर promotion में involved रहता है ठीक है and negotiation for the foreign supplier से बात्चित करने में involved रहते हैं he never pays the attention to his यह आपका काम का है he never pays attention to hedge यह कभी hedge करने के लिए सोचता ही नहीं है his payable in foreign currency and leaves his position unhaged वो अपने position को unhaged रखता है एक तो risk बढ़ाया reward कम कर लिया risk बढ़ाया reward कम कर लिया कुलजीत यहाँ पर होगा कुलजीत का strategy कौन से बताइए strategy one जो की आपका यह वाले है कुलजीत यह देखो यहाँ पैठा हुआ है no hedging करने से क्या होगा reward भी कम risk भी हाई दूसरे में अगर आप चेक करोगे na strategy two में यह क्या बोलता है देखे enters into a forward contract to sell the foreign exchange only if he expects some profit out of it otherwise he leaves the position मतलब selective hedging करता है अगर उनको लगता है hedge करना beneficial है तो करते हैं नहीं तो छोड़ देते हैं मतलब इसका मतलब वो क्या करता है जब लगता है कि risk है तो hedge करते हैं मतलब risk तो कम कर लिया return भी बढ़ा लिया risk कम return बढ़ाना यह कौन सी कॉलम में जाएगा पता है यहां पर जाएगा strategy two मूनी यहां पर होगा यह रहा मूनी होगा इसमें देख रहे हो मूनी जो है यहां पर स्टांड करता है तीस तरीकिया question है आपको लगता है read पढ़ सकते हो तो पढ़ लिजे नहीं तो क्या कर सकते हो इग्नोर कर सकते हो इसी के साथ हमारा अगर आपको लगता है कि यह वीडियो आपके लिए beneficial है तो जिरूर आपके दोस्तों तक भी पहुंचाए ताकि वो भी इससे benefit ले पाए क्योंकि maximum जो मेरे कम वीडियो के नीचे जो comment होता है restaurant कहते सर कास आप पहले मिल जाते तो कास आप दो चार restaurant आप अपने दोस्तों को अगर share कर दोगे तो उनको भी मैं पहले मिल जाओंगा और वो भी जो यह revision का benefit जो है वो ले सकते है टेक क्यार ववाई जल्दी मिलते हैं दूसरे chapter के revision के लिए